तो लास्ट क्लास हम लोगों ने कुछ बेसिक्स जानने की कोशिश किया था, जिसमें सबसे पहले हमने ये देखा कि स्ट्रॉन्गर से वीकर करेंसी की लिस्ट को हम लोगों ने देखा था। एक बार अगर फिर से बोलेंगे आप लोग, देखिए कितना तब की, ताकि बार बार रिवीजन करेंगे तो माइंड में जाके क्या हो जाएगा, वो सेट हो जाएगा। तो वैसे तो वर्ल्ड की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट करेंसी कुवैत का दिनार है, लेकिन क्वेश्चन में आज तक नहीं आया है, वो सिर्फ जनरल नॉलेज के लिए पढ़ा था, लेकिन बाकी जो करेंसीज है वो आपके एग्जाम में आते रहते हैं। उसके बाद के स्ट्रॉन्गर करेंसी है पाउंड जीबीपी, उसके बाद के stronger currency Swiss franc CHF, उसके बाद यूरो ईयूआर, उसके बाद डॉलर यूएसडी, उसके बाद Canadian dollar, Australian dollar, Malaysian ringgit MYR, ये आ गया हमारा मलेशियन रिंगिट। फिर उसके बाद चाइनीज युआन CNY, इसके बाद है हमारा Indian NINR, Nepalese rupees NPR, JPY Japanese yen. इतने सारे करेंसी की लिस्ट है। अब हम लोगों ने एक चीज़ क्या देखा कि जो स्ट्रॉन्गर करेंसी है, हाँ मैंने बोला था कि फ्रैक्शनल यूनिट एटलीस्ट तीन करेंसी का याद रखना। यूरो की जो फ्रैक्शनल यूनिट है वो है आपका सेंट, यूएसडी की फ्रैक्शनल यूनिट जो है वो क्या है, सेंट। तो आपके बता दो जितने भी डॉलर है सबकी फ्रैक्शनल यूनिट सेंट ही है, यानी कि कैनेडियन डॉलर का भी फ्रैक्शनल यूनिट सेंट है। फ्रैक्शनल यूनिट का मतलब जैसे रूपी के लिए पैसा है वैसे ही यूरो के लिए सेंट है, यानी कि हंड्रेड सेंट मिलके क्या बना है, एक यूरो। हंड्रेड सेंट मिलके क्या बना है, एक डॉलर। वैसे ही अगर आप पाउंड की बात करोगे तो पाउंड की जो फ्रैक्शनल यूनिट क्या है आपका, पेनी, ठीक है। और सी एच एफ वगैरह की नहीं भी याद रखोगे तो चलोगे, अगर याद है तो ठीक है, कोई बात नहीं, जनरल नॉलेज के लिए आपके लिए काम का है। ये बाकी जो हमारे सिलेबस के लिए काम का है, इस पे आपको क्वेश्चंस डेरिवेटिव में मिलेंगे खास करके, क्योंकि डेरिवेटिव में जो प्रीमियम वगैरह होते हैं ना कॉल पुट की, वो बहुत छोटे छोटे होते हैं, पैसे में होता है, तो वहाँ पे सेंट वगैरह वर्ड आपको बहुत सारे मिलेंगे, इसमें भी मिलेंगे एक दो क्वेश्चंस के अंदर। फिर हमने एक चीज़ क्या देखा कि जो स्ट्रॉन्गर करेंसी होता है उनकी जो क्वांटिटी होते हैं वो कम होता है। स्ट्रॉन्गर करेंसी की क्वांटिटी क्या होता है, कम। जैसे 2000 की नोट स्ट्रॉन्गर है, उसकी क्वांटिटी क्या मिलेगा आपको, कम। और जो आपका वीकर करेंसी है, वीकर करेंसी की क्वांटिटी आपको क्या मिलेगा, आपको ज्यादा मिलेगा आपको। तो इसमें क्या होगा देखना, जब भी कभी इन करेंसियों के बीच में अगर एक्सचेंज रेट बनाने की कोशिश करना तो हमेशा नीचे वाले की क्वांटिटी ज्यादा होगा इन कंपैरिजन टू ऊपर वाले से, ये चीज हमेशा याद रखना। तो हमने एक चीज और देखा था, करेंसी रेट बनाना। तो जैसे अगर मान लीजिए मैं बोलूँ कि एम वाई आर अगर वन रख दिया, क्योंकि जब भी कभी किसी रेट को कोट किया जाता है तो किसी न किसी एक करेंसी को पर यूनिट में डाला जाता है। पर यूनिट डालने का मतलब जैसे आप जाते हो सब्जी खरीदने, पर केजी का रेट देते हैं, वैसे जिसको भी कमोडिटी बनाओगे उसको पर यूनिट रखना होता है। तो मलेशियन रिंगिट वन रखा तो अब बाकी कोई भी करेंसी लीजिए, अगर मैं इससे नीचे वाले करेंसी लूंगा इसके सामने तो क्वांटिटी वन से ज्यादा जाएगा, अगर इसके ऊपर वाले कोई भी करेंसी लूंगा इस तरफ राइट हैंड साइड में तो क्वांटिटी लेस देन वन जाएगा। मान लीजिए मैंने यहाँ पे यूरो रखा, ठीक है, यूरो कितना होगा ये आपसे मैं पूछूं तो यूरो क्या है, इन दोनों के कंपैरिजन में स्ट्रॉन्गर है, तो यूरो की क्वांटिटी हमेशा आपका कम आएगा इसके कंपैरिजन में। तो मैंने इसके साथ तो वन क्वांटिटी डाल दिया है, वन के जी तो ऑलरेडी बना दिया है इसको, तो इसकी क्वांटिटी क्या जाएगा बताइए, लेस देन वन। अब लेस देन वन कितना होगा, जितना भी होगा उससे क्या करना है। फिर भी अगर आप अगर एक मोटा मोटा एस्टिमेट लगाना चाहो तो लगा सकते हो, क्योंकि मलेशियन रिंगिट हमारा चल रहा है ट्वेंटी के अराउंड है ना, और यूरो चल रहा है हमारा नाइन्टी के अराउंड, तो इन दोनों के कंपेयर सॉरी प्रोपोर्शन बना के आप यूरो का क्वांटिटी यहाँ पे पुट कर सकते हो। यहाँ पे या तो 90 डिवाइडेड बाई 20 होता, लेकिन 90 डिवाइडेड बाई 20 तब होता जब यहाँ की क्वांटिटी ज्यादा रखना होता, लेकिन हमने तो बोला ये तो ये स्ट्रॉन्गर है, इसकी क्वांटिटी तो कम करनी है, तो कम कैसे होगा बताइए, 20 डिवाइडेड बाई 90 से हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे 20 डिवाइडेड बाई 90 कितना आ गया, 0.2222। तो इस तरीके से कोई भी करेंसी के बीच में हम लोग एक्सचेंज रेट जो है डिराइव कर सकते हैं। वैसे ये सिर्फ जनरल नॉलेज के लिए था रेट डिराइव करना, क्योंकि रेट हमारे को क्वेश्चन के अंदर गिवन होता है, लेकिन फिर भी अगर आपको रेट पता होता है ना, तो बहुत बार जब हम लोग कुछ मिस्टेक कर रहे होते हैं ना क्वेश्चन के अंदर, तो फटाक से इमीडिएट पकड़ में आ जाते हैं कि हम कुछ मिस्टेक कर रहे हैं। क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि क्वांटिटी हमें निकालना होता है, वो क्वांटिटी आना चाहिए था ज़्यादा, और गलती से क्या हो जाता है क्वांटिटी कम हो जाता है, क्योंकि कभी-कभी एक्सचेंज रेट मल्टीप्लाई करके क्वांटिटी आते हैं, कभी-कभी डिवाइड करके आते हैं। तो मल्टीप्लाई करके निकालना या डिवाइड करके निकालना है, वो सब चीज़ आपको आराम से पकड़ में आ जाएंगे अगर ये चीज़ आपको ध्यान से ये चीज़ क्लियर है तो, ठीक है। और ये ऐसी कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है कि इसमें हमारे को बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाने की ज़रूरत है। और फिर हम लोग बात कर रहे थे प्रीमियम डिस्काउंट की, तो प्रीमियम और डिस्काउंट की अगर बात करें तो प्रीमियम कोई भी करेंसी महंगा होना, अप्रिसिएट होना प्रीमियम को बताते हैं, और डिस्काउंट का मतलब क्या बताइए, डिप्रिसिएट होना। महंगा होते हैं ना कोई भी सामान तो याद रखना उसकी प्राइस बढ़ता है, खुद की क्वांटिटी नहीं बढ़ते हैं। खुद की क्वांटिटी नहीं बढ़ते का मतलब क्या हुआ कि अगर एप्पल महंगा होता है तो एप्पल की क्वांटिटी में कोई चेंज नहीं आते, एप्पल की प्राइस बढ़ती है। तो मैं यहाँ पे बोलता हूँ कि अगर यूरो मेरा महंगा हो रहा है, अप्रिसिएट कर रहा है, तो याद रखना उस केस में इसकी जो प्राइस होगा ना वो अदर करेंसी होगा। अब कौन सी करेंसी के रिस्पेक्ट में दिया हमें कैसे पता, तो अदर करेंसी की क्वांटिटी क्या होगा बताइए, अदर करेंसी की क्वांटिटी बढ़ाना पड़ेगा आपको। अगर मैं बोलूं कि कोई भी किसी की, जैसे अगर मान लीजिए यहाँ पे मैं कहता हूँ डॉलर डेप्रिसिएट हो रहा है, तो डॉलर की क्वांटिटी को अनटच रखना और आपको क्या करना पड़ेगा, दूसरे जो करेंसी है ना उसकी प्राइस, उसको क्या करना है आपको घटा देना है। एक चीज हमेशा याद रखना, कभी भी प्रीमियम डिस्काउंट कोई भी करेंसी होती है तो अपने क्वांटिटी पे कोई भी इंपैक्ट नहीं आते, अगर परसेंटेज टर्म में कभी बात करेंगे तो। ओके, और फिर हम लोग कहाँ तक पहुँच गए थे, फिर उसके बाद हम लोग कुछ एक्सचेंज रेट डिटर्मिनेशन की बात कर रहे थे। बहुत सारे रीजन है कि एक्सचेंज रेट फ्लक्चुएट होते रहते हैं, जिसमें से मेन रीजन आपका एक इंटरेस्ट रेट आता है और एक आपका इन्फ्लेशन आता है। उन सब चीज़ों को डिटेल में डिस्कशन करेंगे, लेकिन हम लोग अब आगे बढ़ जाते हैं। हाँ, एक्सचेंज रेट डिसाइड कैसे होता है ये जब हमने बात किया तो हमने बोला परचेजिंग पावर को मेन आपको बताना है कि किसी भी सा-, क-, सामान की जो प्राइस होते हो दो करेंसी में, दो कंट्री में क्या होता है बताइएगा, इक्विवेलेंट टर्म में सेम होता है। तो किसी भी सामान को परचेज करने की जो आपकी कैपेबिलिटी है उससे किसी भी एक्सचेंज रेट को डिराइव किया जाता है। तो वहाँ की प्राइस और यहाँ की प्राइस सेम कमोडिटी के लिए इक्वल कर देना, जिसको परचेजिंग पावर पैरिटी बोला जाता है, उससे आपका एक्सचेंज रेट आ जाएगा। ओके, अप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन भी हम लोगों ने देख लिया था और हम लोग अब पहुँच रहे थे कहाँ पे, आ, बात कर रहे थे कुछ एक्सपोजर की, ठीक है, कि फॉरेन करेंसी का यानी कि फॉरेन एक्सचेंज का क्या एक्सपोजर है। तो देखिए exposure, exposure can be defined as a contracted oblique projected और contingent cash flow whose magnitude is not certain at the moment. यानी कि फ्यूचर में जब भी जाओगे ना तो कुछ भी सर्टेन नहीं होता है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। तो वो जो आपका कंटीजेंसी है उसी चीजों को हम लोग यहाँ पे क्या मानते हैं, एक्सपोजर, यानी कि सिंपली रिस्क, ठीक है। एक्सपोजर जब भी कहीं पे मिले तो आप समझ के चलना कि फ्यूचर की जो कैश फ्लो की जो अनसर्टनिटी है उसी चीजों को हम लोग किससे जानते हैं, एक्सपोजर से। तो हम सिंपली कह सकते हैं ये किस चीजों को बताता है, रिस्क को, क्योंकि जैसे ही कोई अनसर्टनिटी है तो रिस्क है, क्योंकि वो हमारे फेवर में भी हो सकता है, अगेंस्ट भी हो सकता है। The foreign exchange exposure may be classified under three broad category, transaction exposure, translation exposure, operating exposure या इकोनॉमिक एक्सपोजर, यानी कि तीन तरह के एक्सपोजर जो होते हैं हमारे रिस्क में आता है। तो जो ट्रांजैक्शन एक्सपोजर होता है वो आपको करेंसी के फ्लक्चुएशन से जनरेट होता है, ठीक है। ये जो ट्रांसलेशन एक्सपोजर होता है ये किसी एक पर्टिकुलर टाइम पे, जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा पहले अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में, अभी इंडेक्स में भी पढ़ते हो कि जब हमारा बैलेंस शीट डेट पे, बिल्कुल जिस बैलेंस शीट में जिस दिन बन रहा है, यानी कि जिस दिन आपकी अकाउंटिंग ईयर क्लोज हो रही है, उस दिन हमें जितने भी फॉरेन करेंसी वाले असेट्स हो या लाइबिलिटी हो, पेएबल हो या रिसीवेबल हो, उन दोनों को थर्टी फर्स्ट मार्च के रेट से रीस्टेट करना होता है। जैसे मान लीजिए आपने कोई रिसीवेबल दिखाया था, आपके पास आने वाला था मान लो डॉलर वन थाउजेंड आपको रिसीव होने वाला था, ठीक है, तो ये आपने बैलेंस शीट में क्या दिखा रखा है, रिसीवेबल तो एसेट्स है आपके लिए, आपने बैलेंस शीट में इसका इक्विवेलेंट दिखाया होगा, क्योंकि हम तो जो भी, अ, बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करेंगे वो बुक्स, बुक्स ऑफ अकाउंट किस करेंसी में मेंटेन करते हैं, इंडियन करेंसी में। लेकिन आपकी तो अमाउंट आने वाला कौन सी करेंसी है, डॉलर। तो क्या करते हैं उस केस में, इक्विवेलेंट निकालते हैं। अब इक्विवेलेंट किस रेट पे निकालोगे? नहीं, अभी बैलेंस शीट बनने की डेट नहीं आई है, अभी तो मैं फर्स्ट मार्च के फर्स्ट वीक में हूँ। तो जो हमारा ट्रांजैक्शन हो रखा होगा, मान लीजिए जिस दिन हमने इंपोर्ट किया होगा या एक्सपोर्ट किया होगा, ये रिसीवेबल है तो ऑब्वियस सी बात एक्सपोर्ट किए होंगे या कुछ और भी हो सकता है किसी को दिया होगा। तो जिस दिन आपके ट्रांजैक्शन हुए होंगे उस दिन के रेट से किया होगा। अब रेट कौन सी लिया वो तो अब हमारे प्रैक्टिस बताएगा। कुछ लोग आरबीआई का रेट उठाते हैं, कुछ लोग अपने बैंक के ट्रांजैक्शन होते हैं वो रेट उठाते हैं, कुछ लोग जो कस्टम वाले ने रेट डिफाइन जो डिसाइड किया हो, दे, दिए रहा होता है वो कस्टम वाले रेट लेते हैं। अब कौन सी रेट लेंगे वो हम बाद में देखेंगे। यानी कि जिस दिन ट्रांजैक्शन हुई थी उस दिन के रेट पे आपने बोला कि इतना रिसीवेबल है। मान लीजिए उस दिन रेट चल रहा था सेवेंटी का, आप क्या कह रहे होगे ये हमारा कितना रिसीवेबल है बताइए, सेवेंटी थाउजेंड हमारा रिसीवेबल है। लेकिन जब थर्टी फर्स्ट मार्च को बैलेंस शीट बन रहे होंगे तो उस टाइम पे एक्सचेंज रेट ये नहीं होगा। यानी कि अब मान लीजिए एक थर्टी फर्स्ट मार्च को एक्सचेंज रेट एटी का चल रहा है, अस्सी रुपये का रेट चल रहा है डॉलर का, तो उस दिन पे तो आप क्या सोच रहे हो, आएगा तो आपके पास डॉलर, और वो सामान कितने का चल रहा है, एटी रुपीज का, तो अब तो हमारे पास एटी थाउजेंड आने वाला है। तो accounting standard, Indian accounting standard आपको क्या कहता है कि देखो जी आपके बैलेंस शीट में एटी थाउजेंड का रिसीवेबल दिखनी चाहिए। तो हम कहते फिर तो दस हजार का एंट्री कैसे डालूं, बैलेंस शीट में जो असेट्स हमारा सेवेंटी थाउजेंड का था उस असेट्स को कितना करना है बताइए, एटी थाउजेंड। तो ये जो आपका इनकम है यहाँ पे, अगर यही चीज उल्टा हो गया होता तो लॉस होता, ये भी तो एक रिस्क है ना आपका, गेन हो सकता है लॉस हो सकता है। तो ये क्या है हमारे लिए, ट्रांसलेशन एक्सपोजर। तो एक छोटा सा कहानी है, ये लास्ट में लिखा होगा यहाँ पे कि ट्रांसलेशन एक्सपोजर क्या है। तो translation exposure is also called accounting exposure और बैलेंस शीट एक्सपोजर। ये आपको किसी यहाँ पे पहुंचे होंगे वन पॉइंट वन नाइन पे, तो छोटे चीजों को पहले निपटा लेते फिर हम बड़े चीजों को पढ़ते रहेंगे ना। हाँ जी, तो ये जो है इसको बोलते हैं ट्रांसलेट करना। ट्रांसलेट समझते हो ना, बदलना, ट्रांसलेट करना। देखते हो ना, कहते हैं कि अच्छा हिंदी को इंग्लिश में ट्रांसलेट करो, तो ट्रांसलेट करने का मतलब एक चीजों को दूसरे में बदलना। तो यहाँ पे बैलेंस शीट के वैल्यू जो है वो हम लोग करंट रिसीवेबल या पेएबल पे जो हम लोग रीस्टेट करते हैं, that is the translation exposure. Clear है? ये सब आपको हो सकता है थियरी में आपको दिख जाए, ठीक है, बाकी अदरवाइज क्वेश्चन इस पे नहीं है अभी तक।
It is basically the exposure on the assets and liability shown in the balance sheet. Very simple, इससे ज्यादा कुछ जानने की जरूरत ही नहीं। इकोनॉमिक एक्सपोजर या ऑपरेटिंग एक्सपोजर जो होते हैं वो कहते हैं it is an overall impact of exchange rate change. ये बहुत बड़े टर्म्स है, ये ये जो इकोनॉमिक एक्सपोजर और ऑपरेटिंग एक्सपोजर है ना, बहुत बड़ा टर्म है, वाइडर टर्म है। It is an overall impact है ये एक्सचेंज रेट का on the value of the firm, value of the firm पे, किसी एक अकाउंटिंग ट्रांजेक्शन पे नहीं। और वैल्यू ऑफ फर्म जो होते हैं बहुत बड़े टर्म है। कंपनी की वैल्यू पे क्या फर्क पड़ेगा फॉरेन करेंसी के फ्लक्चुएशन से, लेकिन वो भी तब होगा जिनकी जिनके आ, क्या कहते हैं बैलेंस शीट जो होता है किससे लिंक होता है, मतलब आपकी बिजनेस अगर फॉरेन करेंसी से लिंक है तभी उसके फ्लक्चुएशन से आपके वैल्यू ऑफ द फर्म पे कोई फर्क पड़ेगा। समझ में आ गया? तो ये छोटा बात, छोटा चीज नहीं है, बहुत बड़े टर्म्स में बोला गया है और इस पे कभी क्वेश्चन पूछ ही नहीं सकता आपको। समझ में आ गया? क्योंकि कंपनी की वैल्यू की बात हो रही है, कंपनी की वैल्यू में एक चीज नहीं आते है, हजार तरह के एसेट्स है, हजार चीजों उससे लिंक है, उन सारे चीजों पे अगर हम एक्सचेंज रेट का इंपैक्ट डाल दे तब जो इम्पोज आपके जो इफेक्ट आएंगे उस रिस्क को क्या बोलते हैं हम लोग, इकोनॉमिक एक्सपोजर या फिर operating exposure. Operating exposure is a more complex than transaction और translation exposure at it deals with broader strategic implications. बहुत सारे चीजों में इसमें इंपैक्ट आते हैं, तो वैल्यू ऑफ फर्म को आप थोड़ा सा क्या कर सकते हो, इसमें लिख सकते, लिंक कर सकते हो। एक एक ट्रांजेक्शन का लिंक जो होगा, आप जैसे करेंसी फ्लक्चुएट होने से जो लिंक होना वो आपका आएगा ट्रांस ट्रांजेक्शन एक्सपोजर से। जो आपकी ट्रांजेक्शन हुई है ना उसका क्या रिस्क है, उसमें क्या अनसर्टनिटी है। तो जैसे इंपोर्ट हो गई, एक्सपोर्ट हो गया, या आपने लोन लिया, या आपने किसी को पैसे दी या डिपॉजिट किया फॉरेन करेंसी, सारे ट्रांजेक्शन किस करेंसी में, फॉरेन करेंसी। अगर होम करेंसी का ट्रांजेक्शन है तो कोई लिंक ही नहीं है, कुछ भी नहीं करना है। बात समझ में आ गई कुछ? ओके। तो transaction exposure relates to the potential impact of exchange rate fluctuations on individual transactions involving foreign currencies. It is most common one amongst all exposure. सबसे ज्यादा कॉमन कौन सी है आपका ट्रांजेक्शन का, हर एक एक ट्रांजेक्शन का। तो हमारे पास बहुत सारे ट्रांजेक्शन्स हो सकते हैं, जैसे कि आपका क्या कहते हैं एक्सपोर्ट, इंपोर्ट, लोन, डिपॉजिट, ये चार चीज जो है आपको कॉमन मिलेंगे। एक्सपोर्ट, इंपोर्ट, डिपॉजिट, बोरोविंग, ये चार चीज आपको क्या मिलेगा, कॉमन मिलेंगे ट्रांजेक्शन के अंदर। चलिए तो हम एक काम करते हैं, एक एग्जाम्पल फ्रेम करते हैं जिसमें हम लोग ले लेते हैं। पहला यहाँ पे जो दे रखा है आपको इंपोर्ट वाले बात हो रही है ना, तो हम भी इंपोर्ट ले लेते हैं। रेट लिया गया है इस पे कितने का, जो भी होगा हम लोग देख लेंगे आगे।
पाउंड में है नहीं, डॉलर में। हंड्रेड डॉलर का क्या हो रखा है इंपोर्ट। अब ध्यान से सुनिएगा, ये जानना बहुत जरूरी है क्योंकि यहीं से आपके सारे के सारे क्वेश्चंस वगैरह जो होते हैं यहाँ से लिंक होते हैं। अभी क्या पढ़ रहे हैं, देखो हमारे इस पूरे चैप्टर के अंदर पढ़ना है रिस्क को मैनेज करना। तो अभी मैनेज करने वाले काम तो हम अब नेक्स्ट स्टेप में करेंगे। पहला स्टेप में क्या करें, रिस्क को आइडेंटिफाई करें। लेकिन अब तक हमने रिस्क देखा नहीं था। लास्ट क्लास में सिर्फ करेंसी पे डिस्कशन किए कि अप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन, कैसे करेंसी स्ट्रॉन्गर, वीकर, लिस्ट, ये सब सिर्फ करेंसी पे बात किया। आज सिर्फ रिस्क पे बात करेंगे और फिर अगला टॉपिक हमारा क्या होगा, उसको मैनेज करने की। अच्छा, तो सबसे पहले हमने ट्रांजैक्शन ले लिया कौन सी, इंपोर्ट की। अब इंपोर्ट कर रहे हो तो दो पार्टी है, मान लीजिए एक है कौन सी आपके पास, मिस्टर इंडिया, ठीक है, एक है मिस्टर इंडिया और एक हम लोग ले लेते कौन बताइए, मिस्टर यूएसए। ओके, तो जब दोनों पार्टी के बीच में ट्रांजैक्शन होते हैं तो आप मुझे बताइए इनवॉइस तो बनेंगे ना। और याद रखना जब पेबल या रिसीवेबल होगा वो किसी एक करेंसी में होता है, समझ में आ गया, किसी भी एक करेंसी में हो सकता है, ये म्यूचुअली डिसाइड करेगा। कब डिसाइड करेगा बताइए? बिल्कुल जिस टाइम आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो उसी टाइम पे ये डिसाइड करोगे। क्या डिसाइड करोगे कि मुझे पेमेंट या रिसिप्ट किस करेंसी में करनी है। तो अब मान लीजिए ये है मिस्टर यूएसए, ठीक है। अगर कोई अपने नोट्स को अगर देख रहे होंगे, अगर नजर डालते हो तो, वैसे तो मैं कहता हूँ नजर डालो मत, घर पे जाके नजर डालो, यहाँ पे क्या करो स्क्रीन पे नजर डालते रहो। इसलिए देखो मैं चाहूँ तो इसको भी सीधा लिंक करके यहाँ टिक टिक कर दूं, लेकिन यहाँ जब एक साथ बहुत सारे चीज दिखते हैं ना तो कंसंट्रेशन थोड़ा कम हो जाता है कि मैं किस पे फोकस करूँ। मैं उधर एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो आपका ध्यान किसी और टॉप उस पर होता है। तो इसीलिए जब भी इस तरीके का कोई एग्जाम्पल्स वगैरह है लॉजिक समझाने के टाइम पे, तो मैं कोशिश करता हूँ उसी चीज़ों को दोबारा क्या करूँ यहाँ पे फिर से लिखूंगा मैं, ताकि आपका नज़र वहीं पे हो जितना मैं क्या कर रहा हूँ लिख रहा हूँ। तो दोनों के बीच में ट्रांजेक्शन हुई। अब यहाँ पे क्या होता है देखिए, जब हमने इंपोर्ट किया तो कोई सामान खरीदा होगा। वैसे रियल लाइफ में जितने भी चीज पढ़ रहे हो ना वो सब वर्थलेस है, ठीक है। बोलोगे क्यों वर्थलेस है? क्योंकि जब इंपोर्ट होते हैं ना तो एक में भी रिस्क आता ही नहीं है। क्यों नहीं रिस्क आता है सोच के बताओ। हाँ, रिस्क आपके उस केस में होंगे जो सामने वाले पार्टी आपने मान लीजिए इंपोर्ट किया और इस पार्टी को रिस्क एक ही केस में आ सकता है, आपकी वजूद खत्म हो जाए, ठीक है, आपके कुछ भी ना बचे, बस इस बात का रिस्क है। आप पेमेंट नहीं करोगे इस बात का रिस्क इसके पास है ही नहीं।
बोले क्यों नहीं है? क्योंकि बिना आप बैंक से जब तक इसको गारंटी दे ना दो ना, तब तक वो आपको भेजेगा ही नहीं, सामान ही नहीं भेजेगा। कौन? ये पार्टी जो है, जब तक आप अपने बैंकर से इसको गारंटी ना दिला दो, इस गारंटी को बोला जाता है एलसी, लेटर ऑफ क्रेडिट। कि आप जाते हो अपने बैंकर के पास, वो बैंकर क्या करते, एक डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करते, वो डॉक्यूमेंट इसको भेज देते। वो डॉक्यूमेंट इस बात का अश्योरेंस होता है कि टाइम पे पेमेंट मिलेंगे तुम्हें और पूरे अमाउंट मिलेंगे। अगर ये नहीं भी देता है तो मैं तुम्हें दूंगा, इस बात की गारंटी होता है। तो मुझे बताइए रिस्क किस बात का, फिर सोच के देखो। बट फिर भी कोई बात नहीं। अब करेंसी फ्लक्चुएशन की रिस्क, हाँ वो करेंसी फ्लक्चुएशन वाला रिस्क जरूर होगा, बाकी डिफॉल्ट रिस्क नहीं होता है। समझ में आ गया? डिफॉल्ट रिस्क नहीं होगा, लेकिन करेंसी फ्लक्चुएशन का रिस्क जरूर होगा। वो क्यों होगा? अब देखो, अब जब ये बैंकर तो गारंटी दिया है ना पेमेंट की, लेकिन जब पेमेंट हो रहे होंगे बाद में, तो ये आपसे बैंकर जो है ना उतने पैसे रिसीव करता है जो उस दिन का एक्सचेंज रेट होगा। ठीक है, तो एक्सचेंज रेट फ्लक्चुएशन रिस्क रहता है, क्लियर है। लेकिन जो डिफॉल्ट रिस्क वगैरह होता है वो कभी भी आपका रियल लाइफ में नहीं रहता है। चलो, तो ये इंपोर्ट किया, क्या इसमें अगर अभी की अभी पेमेंट करना हो तो करेंसी फ्लक्चुएशन रिस्क भी नहीं है, यानी कि ट्रांजैक्शन एक्सपोजर भी नहीं है, अभी पेमेंट करना पड़े तो। अब बोलो कैसे? अभी तो एक रेट चल रहा होगा, उस रेट पे पेमेंट करो सामने वाले पार्टी को, किस बात का रिस्क नहीं है। अब जब इनवॉइस बनेंगे तो इनवॉइस बनाते टाइम ये दोनों म्यूचुअली डिसाइड करते हैं, ठीक है, ये म्यूचुअली डिसाइड करते हैं कि इनवॉइस में क्या करेंसी लिखा जाए, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे रुपी भी लिखा जा सकता है, यहाँ पे डॉलर भी लिखा सकता है और कोई अदर करेंसी भी लिखा जा सकता है। जैसे बहुत बार क्या होता है, ऐसे पार्टियों के बीच में ट्रांजैक्शन होता है जो एक पार्टी कहते हैं मैं तुम्हारे करेंसी हमारे कंट्री में नहीं चलता, और एक पार्टी कहते हैं हमारे करेंसी तुम्हारे कंट्री में नहीं चलता। तो उस केस में क्या होता है पता है, एक थर्ड करेंसी को ले लिया जाता है जो पॉपुलर है, खास करके डॉलर ही आ जाता है वहाँ पे। आज आप श्रीलंका जाइए, श्रीलंकन करेंसी यहाँ से नहीं मिलेगा आपको, तो हम क्या करते हैं पता है, डॉलर लेके वहाँ जाते हैं, फिर वहाँ डॉलर एक्सचेंज कराएंगे। दूसरे कंट्री में भी कहीं चले जाओ, आज कहीं भी जाइए, उस कंट्री के करेंसी हम यहाँ लेके कम जाते हैं और डॉलर लेके ज़्यादा जाते हैं, क्योंकि डॉलर क्या हो गया, एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज हो चुका है, बीच का एक इंटरमीडिएरी करेंसी बन चुका है, इतना ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है वो। यानी कि सिंपली हम ये कह सकते हैं कि अगर मान लीजिए कोई ये ऐसे कंट्री से हो ये दोनों, जो इन दोनों का बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं है करेंसीज, तो क्या करेगा पता है ना, उसका करेंसी ये एक्सेप्ट करेगा ना इसका करेंसी वो एक्सेप्ट करेगा। उस करेंसी में क्या हो जाएगा, थर्ड करेंसी में इनवॉइस बन जाएगा, तो वो भी कंडीशन बनता है। तभी तो पहले हम एक एक करके देख ले। ओके, तो मान लीजिए यहाँ पे पहले एक काम करते हैं, इसमें हम लोग इनवॉइस बना लेते हैं डॉलर करेंसी में, ठीक है। तो अब डॉलर में जब इनवॉइस बनेंगे तो जो सामान आए थे, जो गुड्स आए थे आपके पास, आप मुझे बताइए उसका डॉलर के में जो प्राइस होगा उतना ही लिखा जाएगा। तो मान लीजिए डॉलर में यहाँ पे कितना आ गए, हंड्रेड डॉलर का मान लीजिए सामान था।
अब पेमेंट कब होगा बताइए? फ्यूचर में, क्योंकि आज पेमेंट करना हो तो कोई रिस्क ही नहीं है, हाँ या ना। तो अब आपको पेमेंट करना है कब बताइए? सिक्स मंथ टाइम पे। मान लीजिए डॉलर हंड्रेड का क्या होना है, यहाँ पे पेमेंट होना है, ओके। तो अब जब पेमेंट करने जाओगे तो याद रखना किसी भी कंट्री की गवर्नमेंट आपको इस बात के लिए अलाउ नहीं करता है कि आप फॉरेन करेंसी होल्ड करो। हाँ, बैंक अकाउंट अगर ओपन करके रखे हो तो बैंक में होल्ड कर सकते हो। अगर इस मिस्टर इंडिया के पास डॉलर करेंसी का अकाउंट अगर हो तो उनके पास पहले से कोई भी डॉलर आया होगा तो बैंक में वो होल्ड कर सकता है। अगर बैंक में इनके पास डॉलर हंड्रेड होता तो बैंक में से दे देता। मुझे बताइए रिस्क किस बात का? कोई रिस्क नहीं है। अगर इनवॉइस करेंसी फॉरेन करेंसी है तब भी रिस्क खत्म हो जाता है अगर आपके पास बैंक में डॉलर करेंसी पड़ा हो तो। मान लो मुझे आपको छह महीने बाद कैलकुलेटर देनी है, मुझे इस बात का रिस्क है कि कैलकुलेटर महंगा ना हो जाए, क्योंकि जब मैं कैलकुलेटर दे रहा होऊंगा उस टाइम अगर कैलकुलेटर महंगा हो गया तो मुझे महंगा कैलकुलेटर खरीदने पड़ेंगे और आपको देने पड़ेंगे, तो मुझे ज़्यादा पेमेंट करना पड़ेगा। अब मान लीजिए मेरे पास स्टॉक में पहले से कैलकुलेटर पड़ा हुआ है, तो मुझे किस बात का रिस्क है बताओ? अगर कैलकुलेटर महंगा हो रहा है तो कोई बात नहीं, मेरे स्टॉक में जो कैलकुलेटर है वो भी महंगा हो रहा है, हम महंगे कैलकुलेटर आपको दे देंगे, हमारे को क्या नुकसान हुई, पेमेंट तो जेब से नहीं ज़्यादा करना पड़ा। तो यहाँ पे अगर मान लीजिए डॉलर आपके पास पहले से होता बैंक अकाउंट में तो रिस्क है या नहीं है? तो फिर तो डॉलर दे देंगे ना। तो हम लोग जितने भी ट्रांजेक्शन्स पढ़ते हैं उसमें ये अजम्पशन होता है कि हमारे पास बैंक में अकाउंट में पैसे नहीं है। और अब उसके बाद बोलो घर में डॉलर हो तो घर में नहीं रख सकते, फेमा आपको कहते नहीं अलाउड नहीं है। वैसे टू थाउजेंड डॉलर के इक्विवेलेंट रख सकते हैं, हमारे टाइम पे लिखा होता था। फिर एक्सेप्शन में कुछ रूल के मुताबिक टू लाख डॉलर तक भी था कि इतना तक आप फ्रीली मूव कर सकते हो। अभी आपका फेमा में क्या ट्रांजेक्शन है मुझे वो याद नहीं, आप लोग पढ़ते होगे, अब तो वो भी नहीं पढ़ोगे आप लोग, है ना। सेल्फ पेस्ट पे पढ़ेंगे, उसमें कौन पढ़ेगा, पढ़ेगा क्योंकि ऑनलाइन तो जाके देना ही पड़ेगा। हाँ जी, घर पे बस ना हो टेस्ट, घर पे तो नहीं है ना, हाँ फिर तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। हाँ लेकिन एक फायदा ये हो गई कि एक पढ़ के देना है और चार को साथ में पढ़ना, ये डिफरेंस था। पढ़ना तो है ही अभी भी, लेकिन अब एक पढ़ेंगे तो थोड़ा सा एक की बर्डन रहेगा, एक में बस पास करनी है। अब यहाँ पहले क्या होते थे, चार में एक साथ करनी है, तो वो बर्डन तो कम होंगे, उसमें तो कोई इशू नहीं। अब मल्टीपल टाइम भी दे सकते, बिल्कुल सही, उसको अलग, मतलब इससे कोई लिंक नहीं हुई, तो ये चीज़ तो ठीक किया इंस्टीट्यूट ने। यानी कि ये होना चाहिए कि पढ़ो भाई, बट मतलब थोड़ा सा कम भी टाइम है उनको भी दो डिग्री है ना, तो वो चीज़ है, नहीं तो उसमें क्या हो जाता है बहुत ज़्यादा बन जाती है। ये तो अच्छा स्टेप किया इंस्टीट्यूट ने। चलो आइए वापस, तो ये हम कह रहे हैं कि डॉलर हंड्रेड देनी है, लेकिन कब देनी है, सिक्स मंथ टाइम पे, क्योंकि हमने उधार लिया हुआ है। तो अब देखना, इनके पास सिर्फ रूपी करेंसी होता है, इनके पास सिर्फ डॉलर करेंसी होते है, कोई भी पर्सन फॉरेन करेंसी होल्ड नहीं कर सकता, इसको दिमाग में कभी हटाना मत। इसका मतलब अब ये कहाँ जाएगा बताए, इनके पास तो डॉलर है ही नहीं, डॉलर पेमेंट कैसे करेगा बताओ, जल्दी बताओ।
अब ये कन्वर्ट करने जाएगा मतलब डॉलर खरीदने जाएगा। अब ध्यान से देखिए, ये जाता है बैंक में। अब ये बैंक में जब जाएगा तो डॉलर खरीदेगा, है ना। इसको पेमेंट क्या करेंगे, रुपीज। अब क्या रुपी पेमेंट करेंगे वो तो उस दिन का रेट बताएगा, रेट तो हर दिन फ्लक्चुएट होते रहते हैं। अब मान लीजिए उस दिन जब मैं डॉलर खरीदने जाऊंगा तो वन डॉलर खरीदने के लिए कितना मुझे रुपी देना पड़ेगा, ये हो गया आपके लिए कमोडिटी। एप्पल है, एप्पल पेमेंट करना है किसी को, सौ के जी एप्पल देना है तो सौ के जी एप्पल खरीदना है। भाई एप्पल उस दिन क्या होगा उस दिन का रेट बताएगा। अब आप मुझे बताइए, जो चीज खरीद रहे हो वो महंगा जब होते हैं तो उसकी प्राइस बढ़ता है, अभी बताया था ना मैंने। डॉलर जब खरीदोगे तो डॉलर की प्राइस बढ़ेगा, यानी कि इसकी क्वांटिटी बढ़ेगी। और देखो इसकी क्वांटिटी बढ़ गई और ये क्या हो रहा है आपके जेब से जाता है, यानी कि जो सामान खरीद रहे हो वो अगर महंगा हो जाए तो जेब से ज्यादा रुपी जाता है। तो अल्टीमेटली जो लॉस गेन होता है ना, हर एक पार्टी का होम करेंसी में होता है। भूलना मत, क्या बोला मैंने, हर एक पार्टी की लॉस गेन होम करेंसी में ही होता है, फॉरेन करेंसी में कभी भी लॉस गेन नहीं होगा आपका। ये भी एक मोटा मोटा चीज है जो हम भूल जाते हैं और क्वेश्चन में कंफ्यूज होते रहते हैं। एक क्वेश्चन को ये चीज आप फाइंड आउट कर सकते हो वहां पे, जिसका भी जो डाउट होगा आप लोग ग्रुप में ही पूछ लेंगे, क्योंकि लाइव चैट में <clears throat> जो लाइव चैट है उसको इनेबल नहीं करता हूँ। एक पॉइंट टू टू क्या कह रहा है, अच्छा बहुत देर पहले की बात है। ओके, ये देखिए यहाँ पे, तो ये जो रुपी है ये ज्यादा ना हो जाए, इसकी क्वांटिटी अनसर्टन है, यही रिस्क है, इसकी क्वांटिटी अनसर्टन है, ये रिस्क है। लेकिन अब देखना इस पे जो है ना क्वांटिटी ज्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है। अगर ये लो हो जाए तब तो मजे हैं, सोच के देखो। अगर ये क्वांटिटी कम हो जाए मतलब डॉलर सस्ता हो जाए, लो कब होगा सर जल्दी बताओ, जब डॉलर डिप्रिसिएट कर जाए तो ये क्वांटिटी कम हो जाएगा। क्योंकि याद रखना मैं बार बार कहता हूं डॉलर सस्ता होता है तो डॉलर का प्राइस कम होता है, प्राइस इज रुपी, ये है कमोडिटी, कमोडिटी का प्राइस रुपी होता है, तो रुपी की क्वांटिटी क्या हो जाएगा कम। तो देखो पेमेंट, ये रहा पेमेंट, एरो पे ध्यान रखिएगा आप, पेमेंट कम हो जाएगा, फायदा या नुकसान? फायदा, यानी कि इस केस में आपको गेन हो जाएगा। ओके, अगर इसकी क्वांटिटी हाई हो जाए, जो कौन सी केस में होगा बताइए, जब डॉलर अप्रिसिएट करेगा तो मुझे बताइए उस केस में क्या होगा, लॉस। आप सोचो इसका मतलब क्या हुआ, देखो इसका मतलब मिस्टर इंडिया को यानी कि इंपोर्टर को नुकसान कब होता है, जब डॉलर अप्रिसिएट करता है। समझ में आ गया? यानी कि इंडियन करेंसी अगर डिप्रिसिएट कर रहा है मतलब डॉलर करेंसी अप्रिसिएट कर रहा है, यही है ना।
डॉलर अप्रिसिएट होगा तो रुपी की क्वांटिटी 100 तक जाएगा। रुपी की क्वांटिटी अगर 200 चला गया मान लो, डॉलर वन इक्वल टू rupee 200, इसका मतलब डॉलर क्या हो रहा है बताइए, अप्रिसिएट कर रहा है। जितने जितने रेट 80 से 90 गया डॉलर अप्रिसिएट कर रहा है, 90 से 100 गया डॉलर अप्रिसिएट कर रहा है, रुपी डिप्रिसिएट कर रहा है, है ना। तो अपने कंट्री की करेंसी डिप्रिसिएट करना इंपोर्टर के नुकसान का होता है। अपने कंट्री की करेंसी यानी कि डॉलर अगर अप्रिसिएट कर रहा है इसका मतलब रुपी डिप्रिसिएट कर रहा है। तो अपने कंट्री की करेंसी डिप्रिसिएट करना किसके लिए फायदा नुकसानदायक होता है, इंपोर्टर के लिए। यानी कि इंडिया में अगर रेट 80 जा रहा है, 90 जा रहा है, कौन रोता है? इंपोर्टर, जिसमें से ज्यादातर इंपोर्टर इंडिया का कौन है? ऑयल मार्केटिंग कंपनी, ओएमसी बोलते हो, oil marketing company OMC, oil marketing company OMC के कैटेगरी में आपका सारा कौन आ जाता है? IOC, Indian Oil Corporation, BPCL, HPCL, जितने भी जो ये आपका पेट्रोल पंप वगैरह जितने भी जिस जो कंट्री से चल, कंपनी से चलते वो सबसे बड़े इंपोर्टर है इंडिया का। समझ में आ गया बात? तो वो सब कब दुखी होते हैं हमेशा? रुपी जब डेप्रिसिएट हो रहा था, यानी कि डॉलर जब अप्रिसिएट हो रहा होता है। अब आप मुझे बताइए, हमारे हम ट्रेड डेफिसिट में है, मतलब हम इंपोर्ट ज्यादा करते हैं और एक्सपोर्ट क्या करते हैं बताइए, कम। तो ज्यादा लोग दुखी होगा कब? जब डॉलर अप्रिसिएट करेगा। इसका मतलब अपने कंट्री की करेंसी क्या होगा बताइए, डेप्रिसिएट करेगा तो ज्यादा। लेकिन जब अब अगर मान लीजिए कम लोग हो, चलो ठीक है, अभी इंपोर्ट को हमने डील कर लिया, ओके। अब मुझे बताइए इसका दूसरा सिचुएशन भी बन सकता था, इसी में मैं दूसरा केस डील कर रहा हूं। यही एक्सपोर्टर होता, ठीक है, और इधर कौन है बताइए, मिस्टर यूएसए। तो जब आपने अगर इनको एक्सपोर्ट किए होते तो अब भी हमारा क्या बना होता बताइए, इनवॉइस। जैसे आपका आईटी कंपनी जो है, आईटी और फार्मा ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्टर है हमारे कंट्री के, ठीक है, आईटी एंड फार्मा दोनों ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्टर है। अब देखिए एक्सपोर्ट किया, मान लीजिए इसमें इनवॉइस बना डॉलर हंड्रेड का, बस दो ही चीज याद रखना, इंपोर्टर सबसे बड़ा आई ऑयल मार्केटिंग कंपनी ओएमसी, और सबसे बड़ा जो आपका एक्सपोर्टर है वो आईटी एंड फार्मा। अब ये इनके पास क्या आता है बताइए, डॉलर ही आएगा अगर इनवॉइस किसमें बनाए, डॉलर में। अगर इनवॉइस डॉलर में बनाए तो डॉलर में ही आएगा। उस केस में डॉलर हंड्रेड जब आएंगे तो अगेन ये जो एक्सपोर्टर है ना वो अपने जेब में नहीं रख पाएगा, क्योंकि फेमा अलाउ नहीं करता है। ये कहाँ जाएगा बताइए, बैंक में जाएंगे, और उस केस में ये क्या करेगा बताइए, इनको पेमेंट करेंगे। क्या पेमेंट करेगा, मतलब पेमेंट नहीं करेंगे, देंगे एक्सचेंज के लिए। ये क्या लेके आएगा बताइए, रूपी। ये जो क्वांटिटी है ना रूपी का, अब ये फ्लक्चुएट होने वाला है, क्योंकि सिक्स मंथ बाद क्या रेट होगा हमें कैसे पता। तो अब मुझे बताइए, अगर ये करेंसी अप्रिसिएट कर जाए तो ये ज्यादा हो जाएगा, ये अप्रिसिएट करता है ये ज्यादा होता है, इसका मतलब ये क्वांटिटी हाई हो जाएगा। कब बताइए, जब डॉलर क्या होगा बताइए, अप्रिसिएट होगा। मुझे बताइए लॉस होगा या गेन होगा?
गेन होगा, क्योंकि देखो ये क्वांटिटी आपके जेब में आ रहा है, सामान मैं बेच रहा हूं, सामान मैं बेच रहा हूं, सामान बेचूं ये महंगा बेचूं, क्योंकि ये देखो ये सामान महंगा हो गया तो मेरे को फायदा होगा ना। यानी कि जो सामान आ रहा है, जो सामान आ रहा है वो सामान महंगा हो जाए, मुझे क्या होगा बताइए? फायदा होगा। यानी कि मैं क्या बोलूंगा यहाँ पे, गेन हो जाएगा। तो मुझे बताना, डॉलर अप्रिसिएट होने से अभी आप क्या कह रहे थे, नुकसान कर रहा है इंपोर्टर, आप मुझे बताइए एक्सपोर्टर यहाँ क्या कर रहा है? गेन कर रहा है। आपको मैं बता दूं, जब 2015 में जब चाइना स्लो डाउन में जाने की जब न्यूज आई थी, जब दो दो तीन तीन दिन सर्किट लगे थे उसके मार्केट के अंदर, लोअर सर्किट दो दो दिन लगने के बाद जो चाइना की जो गवर्नमेंट है, सेंट्रल बैंक है, उन्होंने क्या किया, क्योंकि करेंसी करेंसी जो कंट्रोल करते हैं वो सेंट्रल बैंक, इंडिया का सेंट्रल बैंक, अच्छा इस पर नजर नहीं डाला, इस पर लिखा होगा कहीं पे, हमने नजर नहीं डाला, वो स्किप हो गया। इसमें लिखा होगा आरबीआई है, मतलब नोट्स में लिखा होगा आपका कहीं पे, वहीं पे जहाँ पे करेंसी लिखा है ना, ये शायद हमने जल्दी जल्दी आगे स्किप किया ना, तो हाँ मैंने बोल लिया तो खुद पढ़ लेना है। हाँ जी, तो उसमें आप पढ़ लिया होगा, नहीं तो मैं ऐसे ही बता दूं, जो सेंट्रल बैंक, इंडिया का central bank RBI, Reserve Bank of India, US के फेडरल बैंक, सेंट्रल बैंक है फेडरल रिजर्व। जब भी कभी फेड बोले, फेड कौन है आपका, वहां का सेंट्रल बैंक। जैसे इंडिया के लिए कौन है, आरबीआई, वैसे यूएस के लिए कौन है, फेडरल रिजर्व। और वैसे अगर यूरोप के देखोगे तो ईसीबी उसको बोलते हैं, European Central Bank, European Central Bank ही सीधा बोलते हैं ईसीबी। और जापान के लिए जो है बैंक ऑफ जापान। ये दो तीन जो कंट्री है जिसके सेंट्रल बैंक की बार बार फ्रीक्वेंटली कुछ न्यूज आते रहते हैं, सबसे ज्यादा फेडरल फेडरल रिजर्व। आज फेड की कुछ मीटिंग होने वाले हैं, हमारे मार्केट जो होते हैं ना उसके वजह से फ्लक्चुएट होता है। फेड की मीटिंग होने वाले मतलब आरबीआई की मीटिंग होने वाले, यहाँ के टर्म्स में सोचोगे तो। तो ये सब जो सेंट्रल बैंक है वो डिसाइड करता है। तो जो आपका <clears throat> आ, क्या कहते हैं, चाइना की जो सेंट्रल बैंक है, नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, वो कुछ आपका समथिंग नेगारा करके है आपका, मेरे को भी याद नहीं है, क्या कहते हैं, पीपल्स बैंक ऑफ कुछ समथिंग होगा आपका, पीपल्स बैंक ऑफ समथिंग होगा ना इसका, कहाँ पे लिखा है आपका सेंट्रल बैंक का नाम, ये जस्ट उसके नीचे होगा आई थिंक, कितना नंबर पेज पे है, नहीं लिखा है क्या, पीपल्स बैंक ऑफ चाइना कहाँ पे लिखा है? अच्छा मेजर, अच्छा उसी के साथ ही था, टेबल में ही था हमारा, जो हमने मेजर फॉरेन करेंसी के दिया था ना, उस टेबल के अंदर ही डाल दिया था, पीपल्स बैंक ऑफ चाइना होगा, बिल्कुल पीपल्स बैंक ऑफ चाइना। तो वो क्या कर रहे थे पता है, स्लो डाउन के बाद, क्योंकि उनके ज्यादा एक्सपोर्ट थे, किनके, चाइना में, वो तो ज्यादा एक्सपोर्टर है ना, यानी कि सबसे ज्यादा ग्रो करने वाले कंट्री जीडीपी जरूर सेकंड नंबर पे थे, लेकिन ग्रोथ के मामला में, जीडीपी बढ़ने के मामला में सबसे नंबर वन पे चल रहे थे उस टाइम 2015 से पहले तक। तो जब उसको जैसे ही थोड़ा सा एक्सपोर्ट कम होना शुरू हुआ तो उसके बाद क्या हुआ, सेंट्रल बैंक जो है ना चाइना का, उसने क्या करा, अपने करेंसी को डिप्रिसिएट करना शुरू किया। अपने करेंसी को डिप्रिसिएट करने का दो तरीका होता है, यानी कि जो सेंट्रल बैंक के पास रिजर्व है ना, सेंट्रल बैंक के पास जो रिजर्व है, उस रिजर्व को, उस रिजर्व को अगर बेचेगा तो क्या रिजर्व में तो फॉरेन करेंसी है, तो फॉरेन करेंसी का क्या हो जाता है, सप्लाई बढ़ जाते हैं, तो फॉरेन करेंसी डिप्रिसिएट हो जाता है। जैसे इंडिया में किया गया था 2013 के आस, 2013 के आसपास आरबीआई ने जब 2013 में, आपने जब हिस्ट्री देखा होगा तो 2013 में एकदम से स्पाइक लिया था, किस रीजन से, डिस्कशन लिमिट, ठीक है, भूल जाते हैं, वापस आइए। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, कभी ऐसे जब इस जिस चीज़ों को छोड़ दिया उसको बोल दूंगा, लेकिन आगे नहीं बोलूंगा क्योंकि मैं भूल जाता हूँ। नहीं वो बोल दे रहा हूँ 2000, नहीं उसको बोल दे रहा हूँ टू थाउजेंड, जिस, जिस जो वर्ड आ गए मुँह से वो तो बोल दूंगा, लेकिन बाकी कोशिश करेंगे थोड़ा सा लिमिट करें। देखो 2013 में आपका क्या होगा देखना कि इस तरीके से एकदम से आ, ग्राफ आपकी ऊपर गई होगी, जो आपका उस टाइम बहुत ज़्यादा, मनमोहन सिंह जी उस टाइम वो थे प्राइम मिनिस्टर 2013, क्योंकि 2014 में चेंज हुए थे ना वो, तो उस टाइम पे बहुत, कहाँ गए भाई, अच्छा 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 हिस्ट्री होने यहाँ पे, वो उस टाइम पे ना वो यूएस के कुछ रेस्ट्रिक्शंस था, ये देखो, ये देखो, ये वाले था, ये अगस्त 2023 ये वाले पॉइंट, ये जो है ना, ये देखो कैसे एकदम से रेट गई थी। और फिर उसके बाद इसको कंट्रोल करने के लिए ये जो पोजीशन है ना, यहाँ पे आरबीआई ने अपना रिजर्व बहुत ज्यादा बेचा था, समझ में आ गया। इस ये जो पॉइंट है ना, इसको कंट्रोल करने के लिए ये जो है, एक तो सबसे पहले ये जो दिन था ना, ये दिन था एक अनाउंसमेंट का, ठीक है, वो न्यूज भी मैं दिखाता हूँ, बट आप लोगों के बैच में वो न्यूज नहीं दिखाऊँ क्योंकि आज 15-20 मिनट उसी में निकल जाएगा। वो न्यूज जो होते हैं ना, वो ये था कि ये न्यूज इसलिए, ये इसलिए भागा था क्योंकि सेंट्रल बैंक ऑफ यूएस वालों ने कुछ अपने इन्वेस्टर्स पे रेस्ट्रिक्शंस डाला कि भाई तू अपने पैसे अपने कंट्री में ला, क्योंकि आपको बताया ना 2008 में जब स्लो डाउन हुई थी तो सेंट्रल बैंक यानी कि फेडरल रिजर्व ने इंटरेस्ट रेट को 0% के आसपास पहुंचा दिया था, तो वहां के इन्वेस्टर बाहर के कंट्री में चले गए थे। अब क्या सोचा सेंट्रल बैंक वहां के कि भाई साहब मैंने रिड्यूस किया था, मतलब इंटरेस्ट रेट कम इसलिए किया था कि लोन ज़्यादा से ज़्यादा लोग ले और अपना काम करे, प्रोडक्शन करे, जीडीपी हमारा बढ़ाए, है ना, इसलिए हमने लोन रेट का सस्ता किया था, ना कि तुम्हारे को दूसरे कंट्री में पैसे लगाने के लिए, ठीक है। तो उसने कुछ क्वांटिटिव क्वांटिटेटिव ईजिंग करके कुछ एक इवेंट, मतलब वो एक्शन होता है गवर्नमेंट की, सेंट्रल बैंक की, उसने बोला देख भाई तुम्हें पैसे लेके आने पड़ेंगे, किसको, सारे इन्वेस्टर को, वो कुछ क्वांटिटी में उसमें, क्योंकि हमारे बॉन्ड खरीदने पड़ेंगे, इस तरीके कुछ होता है, तो मतलब पैसे लेके आने पड़ेंगे अपने कंट्री में। तो बाहर जो सब लोग लेके आए थे डॉलर, अब वो क्या करना पड़ेगा बताइए, उनको डॉलर लेके जाने पड़ेंगे, तो सबको डॉलर खरीदने पड़ेंगे। तो डॉलर जब खरीदेंगे तो क्या होगा बताइए, डॉलर की डिमांड बढ़ेगा ना, तो डॉलर महंगा हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है ना एकदम से भागे, हाहाकार मच गए मार्केट में उस दिन पे।
अगले ही दिन रात में आते सेंट्रल बैंक, ठीक है, आरबी उस टाइम थे शायद रघुराम राजन, रघु नहीं रघुराम राजन उसके जस्ट बाद अपॉइंट हुए थे वहां तक, सब सुब्बा राव, सुब्बा राव समथिंग थे उस टाइम, क्योंकि आप जो चीज इवेंट से लिंक होते हैं ना वो याद हो जाता है। I think Subba Rao थे शायद वो, उस वो लास्ट डे था उसका, वो एक्शन लेके और फिर वो उसका जो ड्यूरेशन होते वो खत्म हो गए, फिर उसके बाद कौन आए, रघुराम राजन, है ना। तो एकदम से क्या करे, रात में अनाउंसमेंट कर दिए कि जो भाई ऑयल मार्केटिंग कंपनी हो ना तुम तुम मत जाओ डॉलर खरीदने मार्केट में, तुम्हें मैं दे रहा हूँ डॉलर, क्योंकि ये सेंट्रल बैंक के पास तो रिजर्व है ना। वो कहता है मैं तुम्हें डॉलर दे रहा हूँ, तू मार्केट में मत लड़, तू एक प्लेयर को मार्केट से बाहर कर दिए, क्योंकि इंपोर्टर को पेमेंट करना है ना, क्या पेमेंट करना है, डॉलर। तो जब डॉलर पेमेंट करेगा तो क्या होगा बताइए, डॉलर खरीदेगा तो डिमांड बढ़ेगी, तो डिमांड बढ़ेगी तो क्या होगा बताइए, प्राइस तो बढ़ेगा ही, तो डॉलर तो अप्रिसिएट होगा ही होगा। ओके, तो उस केस में उसको बोला कि तू हट जा, अगले ही दिन करेंसी क्या होगा बताइए, सीधा डाउन। अच्छा, ये कुछ लोगों को ग्राफ ना समझ आए तो बता दूं, ग्रीन का मतलब होता है नीचे से ऊपर जाना, बढ़ना, ठीक है। और ये ग्राफ जो लिया गया है एक दिन के बेसिस पे लिया गया होगा, कहीं पे आपको दिख रहे हो, अच्छा ये मंथ के बेसिस पे, ये एक एक मंथ का ग्राफ है, ये ये जो आपको दिख रहा है ना, ये एक मंथ में यहाँ से इतना गया हुआ है, अगले मंथ में यहाँ से यहाँ हो गया है, ठीक है। एक एक दिन का भी देख सकते हो। ग्रीन का मतलब होता है उस उस टाइम फ्रेम का शुरुआत यहाँ से होना, उस टाइम फ्रेम का एंडिंग वहां होना, उस टाइम फ्रेम के हाईएस्ट पॉइंट ये होना, ठीक है, इस चीजों को बताता है। और रेड का मतलब होता है कि स्टार्ट यहां से होना और एंडिंग यहां होना, तो स्टार्ट से एंडिंग नीचे आए तो रेड बनते हैं आपका कैंडल। तो ये जो टाइम फ्रेम है ना, इसमें सेंट्रल बैंक ने अपना रिजर्व बेचा था। रिजर्व बेचने से क्या हो जाएगा कि सप्लाई बढ़ जाएगा, करेंसी क्या हो जाएगा, कंट्रोल में आ जाएगा। आपको बता दूं 2015 के अराउंड वो जो, जो सेंट्रल बैंक ऑफ चाइना है वो क्या कर रहे थे पता है, अपने फॉरेन करेंसी खरीद रहा था, वो रिजर्व एक्युमुलेट कर रहा था। क्या होगा बताइए, फॉरेन करेंसी को महंगा कर रहा था, वो जानबूझ के महंगा कर रहा था फॉरेन करेंसी। क्यों बताइए, क्योंकि वो डेप्रिसिएट करेगा, ठीक है। तो जो वो करेंसी रिपोर्ट वाले न्यूज वगैरह दिखाते हैं उसमें क्लियरली ऐसे बोल रहा है कि चाइना की जो सेंट्रल बैंक अपनी करेंसी जो डेप्रिसिएट कर रहा था शायद वो नहीं करेगा क्योंकि उनकी एक्सपोर्ट वैसे ही कॉम्पिटिटिव हो चुका है। इस तरीके कुछ न्यूज चैनल सब उस टाइम चलते थे, ठीक है। तो ऐसे समझ जाओ। तो वही चीज हम यहाँ पे लिंक कराने की कोशिश करें कि देखो अगर यहाँ पे एक्सपोर्ट ज्यादा होता ना तो ये खुश होता, कब पता है, जब दूसरे कंट्री के करेंसी क्या होता बताइए, अप्रिसिएट कर रहा होता। यानी कि अगर इंडिया में ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्ट है ना तो इंडिया चाहेगा कि कितने पे पहुंच जाए हमारा करेंसी, हंड्रेड पे चले जाए, बढ़िया है, कोई बात नहीं। क्यों बताइए, क्योंकि उस टाइम पे देखो डॉलर अप्रिशिएट होगा, यानी कि इनके जेब में सौ रुपये मिलेगा, देखो सौ रुपये मिलेगा एक डॉलर के लिए, तो बढ़िया है ना, इनको फायदा होगा। तो एक्सपोर्टर के लिए क्या होता है बताइए, फायदा होता है। इसलिए जो कंट्री ज्यादा एक्सपोर्ट करते हैं वो चाहते हैं कि हमारे करेंसी क्या होते रहे, डेप्रिसिएट होते रहे। लेकिन जो करेंसी इंपोर्ट कर, जो कंट्री ज्यादा इंपोर्टर है, जिस ट्रेड डेफिसिट वाले कंट्री है, उनको डेप्रिसिएट होना नुकसानदायक हो जाता है। होप यहाँ तक क्लियर है आपको। तो क्या ये जो करेंसी का फ्लक्चुएशन, इससे रिस्क जनरेट हो रहा है, समझ में आ गए? ओके। <clears throat> अब ये जो अभी आपने देखा, ये करेंसी किस करेंसी, सॉरी ये एक्सचेंज रेट, सॉरी इनवॉइस किस करेंसी में था, यहाँ पे डॉलर करेंसी में। तो डॉलर में जब इनवॉइस था तो रिस्क किसके पास आ रहा था, इंडियन के पास, ठीक है, इंडियन के पास। तो यही चीज हमने आपको वहां पे नोट्स में एक्सप्लेन करने की कोशिश किया होगा। चलो एक काम करते हैं, अब हम दूसरा केस लेते हैं, ठीक है। यही है मिस्टर इंडिया, एक है मिस्टर यूएसए। मैं इंपोर्ट का ही केस ले रहा हूं, ठीक है। अब मैं बस क्या कर रहा हूं, अच्छा इतना तो क्लियर हो गया ना कि चलो एक मिनट करता हूँ, क्योंकि उसमें बहुत कुछ और भी लिखा होगा, एंट्री एंट्री डाल के दिखा रखा होगा नोट्स में आपको, तो चलो थोड़ा सा उसको भी लिंक कर देता हूँ यहाँ पे कि जिस टाइम आपने इंपोर्ट किया होगा तो मिस्टर इंडिया ने अपने एंट्री बुक्स में उसी टाइम बुक करता है, ध्यान से देख लेना। इंपोर्ट बुक करोगे ना, मिस्टर इंडिया हो आप, बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करते हो, तो क्या बोलोगे बताइए, इंपोर्ट अकाउंट डेबिट, ठीक है, परचेज बोलो, ठीक है, एक ही बात है, इंपोर्ट अकाउंट डेबिट करोगे टू क्या करेंगे बताइए, अभी पेमेंट हुई नहीं है, मिस्टर यूएसए करेंगे हम लोग, बहुत अच्छा। अब मुझे बताइए, आप जब बुक करते हो ना तो उस टाइम पे आपको एक रेट जो हो चल रहा होगा उसके बेसिस पे आपको अपने करेंसी में इक्विवेलेंट अमाउंट बुक करना है। आपको बता दूं, पर्टिकुलर एक टाइम पे मार्केट में तीन रेट मिलेगा आपको। आज आरबीआई का रेट अलग होगा, आरबीआई का रेट मिड रेट होता है, मिड रेट बीच वाला रेट होता है। बैंक क्या करता है, उस रेट से अपना रेट डिराइव करता है, छोटा बना देते हैं खरीदने का, बड़ा बना देते हैं बेचने का। नहीं समझे बात? जैसे आज अगर आरबीआई का रेफरेंस रेट देखा जाए उसके रिगार्डिंग एनएससी पे मैं चला गया, एनएससी पे जाओगे होम पेज पे ही आपको कुछ रेफरेंस दिख रहा होगा, यहाँ पे डेरिवेटिव के बगल में दिख रहा है रेफरेंस रेट। इस रेफरेंस रेट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको चार करेंसी का रेफरेंस रेट मिल जाता है। ये मिड रेट है, मिड रेट का मतलब बीच वाले रेट है। अब क्या करेगा पता है, अब ये रेट जो होते हैं ना डेली वन वन थर्टी में आपका डिक्लेयर करते हैं बैंक, आरबीआई सेंट्रल बैंक। ये आपको कब आता है डेली, वन थर्टी में आता है। आईएसटी का मतलब इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, हर दिन डेली वन थर्टी पे आता है। जैसे आज का रेट जो होगा ना बैंक वाले के पास वन थर्टी के बाद रेट आपका बदल जाएगा, ठीक है। तो कभी किसी को अगर ऐसा लगे, ये भी एक आपका हेजिंग का टेक्निक हो जाता है डेली बेसिस पे, क्योंकि मार्केट में आज वन थर्टी पे क्या रेट आएगा, वो जब मार्केट नौ बजे करेंसी मार्केट ओपन हो जाता है, नौ बजे के बाद आपका मान लीजिए करेंसी बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट हो रहा है, बहुत ज़्यादा महंगा हो रहा है डॉलर, तो डेढ़ बजे के बाद अगर खरीदने जाओगे ना डॉलर आपको बैंक में, तो वहाँ पे क्या रेट मिल जाएगा आपको महंगा। तो ज़्यादा बेटर है आप क्या करो, अगर मार्केट में आज नौ बजे से ही मार्केट में डॉलर महंगा चल रहा है तो बैंक में जाओ और क्या करो, आप वन थर्टी से पहले खरीद लो, क्योंकि वन थर्टी तक कल के ही रेट चल रहा होता है। मेरे साथ एक बार हुआ था जब गोल्ड खरीदने गए थे तो, ठीक है, कि रिलायंस ज्वेल्स में गए थे, मैं पहुंच गया था आई थिंक ग्यारह थर्टी के अराउंड ही पहुंचे हुए थे। रिलायंस ज्वेल्स वाले की जो रेट होती है ना गोल्ड की, हर दिन बारह बजे अपडेट होती है, वहाँ सेंट्रल उसकी हेड ऑफिस से पोर्टल पे ही रेट अपडेट कर देता है गोल्ड का, और बारह बजे के बाद आपका रेट अलग मिलेंगे, बारह से पहले रेट अलग मिलेगा, ठीक है। मैंने उसको एस्टिमेट मांगा, उसने मुझे एस्टिमेट दिया, और उस दिन क्या हो गई थी, गोल्ड की प्राइस अप्रॉक्सीमेटली वन परसेंट के आसपास क्या हुई थी, इंक्रीज हो गई थी। मुझे एस्टिमेट दे दिया और उसने मुझे ये नहीं बताया, ठीक है, कि बारह ट्वेल्व ओ क्लॉक ट्वेल्व नून पे क्या हो जाएगा, हमारा रेट अपडेट हो जाएगा। सब कुछ फाइनल कर दिए, तो मुझे भी इतना जल्दी नहीं था, नहीं तो मैं बोलता कि प्राइस लॉक कर ले, ठीक है। और फिर उसके बाद मैंने बोला कि ठीक है बिलिंग करना है, तो बिलिंग में रेट बढ़ गए, जितना का मेरा कॉस्ट आना चाहिए था उसमें दो हज़ार बढ़ एक्स्ट्रा हो गई। तो फिर मैंने बोला ये कैसे हुई, तो कहते रेट अपडेट हो गई, ठीक है। उस दिन इतना सुनाया था उन लोगों को मैंने कि उनके एम्प्लॉइज है ना, आज आज भी जाता हूँ तो सबको मुझे उनका चेहरा, मेरा चेहरा क्या है उन लोगों को याद है। मैंने बोला कि अभी मैं कंप्लेन करूंगा, ये करूंगा, जब तुम्हें पता था तो मुझे इतना बोल देते ना, क्योंकि मुझे मालूम है ना, क्योंकि मैं मार्केट फटाफट से चेक कर लेता। जब आज अगर मार्केट में गोल्ड अगर महंगा चल रहा है, क्योंकि मार्केट तो ओपन हो चुका है, ग्यारह बजे तो ट्रेडिंग चल रही है ना, गोल्ड महंगा चल रहा है, ट्रेड चल रहा है, वो मैं एक सेकंड में देख लेता। और जब गोल्ड महंगा चल रहा है तो तुम्हारा बारह बजे क्या होगा बताइए, महंगा रेट अपडेट होगा तो मुझे पता चल जाता, तो मैं प्राइस लॉक करा देता आपको ट्वेल्व से पहले ही, ठीक है, क्योंकि उन लोगों के हाथ में कुछ होता नहीं है। प्राइस एक बार अपडेट हो गई तो बिलिंग ही नहीं होगा नीचे के रेट पे, ठीक है। फिर उसने बोला कि चलो हमारे पास एक बर्थडे का स्कीम है, चलो फाइव हंड्रेड रुपीज़ का गिफ्ट होता है, चलो वो मैं अपने तरफ से अप्लाई कर देता हूँ, बोल देंगे कि बर्थडे है आपका, उसमें फाइव हंड्रेड अप्लाई कर देंगे, तो चलो वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का ही वो हुई। तो ये सब चीज़ें तो ये चलते रहते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि ये वन थर्टी पे जब रेट अपडेट होते हैं ना, तो आपको वन थर्टी के बाद बैंक में अलग रेट मिलेगा। और बैंक वाले क्या करता है देखना, ये जो मिड रेट है इसको हम लोग बोलते हैं मिड रेट, बीच का रेट है। ये जो बाइंग रेट होते हैं ना, बैंक वाले दो रेट कोट करता है, खरीदता सस्ता है बेचता महंगा है, है ना। तो ये क्या करेगा, मान लीजिए 83 के अराउंड वो बिड रेट रख लेगा और 83.5 के अराउंड क्या कर लेगा वो आस्क रेट रख लेगा, यानी कि ये हो जाएगा, इसको बोलते हैं बिड मतलब खरीदने का रेट, आस्क मतलब बेचने का रेट। तो बैंक वाले दो रेट कोट करेगा आपको, खरीदने का 83, बेचने का 83.5। तो आप देखो आरबीआई का रेट अलग, बैंक का रेट अलग। बैंक हमेशा दो रेट कोट करता है, आरबीआई हमेशा एक रेट कोट करता है, आरबीआई का मिड रेट चलता है। क्वेश्चन के अंदर कभी कभी आपको ये मिड रेट भी मिलेगा, कभी आपको बिड अलग और आस्क अलग मिलता है। इसको बोलते हैं बिड रेट, खरीदने का रेट, बैंक खरीदता है सस्ता है और बैंक वाले क्या करता है बताइए, बेचता महंगा है। जैसे आज अगर कोई दुकानदार होगा, ये खरीदेगा सस्ता और बेचेगा क्या बताइए महंगा, वो आगे में लिखा हुआ मिलेगा आपको। तो ये बन गया एक अलग रेट, ये बैंक वाले रेट कोट करते हैं। हो सकता है कोई दूसरा बैंक आ गया, ये एसबीआई की बात थी मान लो, ये कोई आ गया एक्सिस बैंक, वो कहते हैं नहीं मुझे थोड़ा मार्जिन ज्यादा चाहिए, वो क्या करेगा पता है, 82 पॉइंट हो सकता है 5 पे रखेगा वो खरीदने के लिए। आप मुझे बताइए, लोन लेने जाते हो हर बैंक में रेट अलग मिलता है कि नहीं मिलता है? मिलता है ना। प्राइवेट रेट में हमेशा महंगा मिलेगा आपको, वो कहते हैं हम अच्छी फैसिलिटी देते हैं इसलिए रखते हैं। तो हो सकता है एक्सचेंज रेट भी आपको क्या मिलेगा, थोड़ा सा अलग मिलेगा आपको, है ना। तो मान लीजिए एसबीआई ने रेट कोट किया खरीदने का 83 और एक्सिस बैंक ने रेट कोट किया 82.5, मिल सकता है। इसका मतलब बैंक टू बैंक आपका रेट क्या हो सकता है, डिफर हो सकता है, लेकिन इतना बड़ा डिफरेंस नहीं होता है, बहुत माइनर सा डिफरेंस होता है, बहुत छोटा डिफरेंस होता है। तो मुझे बताइए बैंक का रेट अलग हो गया, अब ये बैंक का रेट और आरबीआई का रेट डेली फ्लक्चुएट होता है, हर दिन फ्लक्चुएट होगा, सैटरडे संडे फ्लक्चुएट नहीं होता है, क्योंकि सैटरडे मार्केट में ट्रेडिंग नहीं होता है, संडे मार्केट में ट्रेडिंग नहीं होता है। और ये जो रेट डिसाइड करते हैं ना 130 पे, ये कहाँ से उठा के लाता है, मार्केट से, नहीं मार्केट से वो जो ट्रेडिंग चल रहा होता है ना, जो ये बड़े बड़े प्लेयर जो बोली लगा रहे होते हैं, जो लड़ रहे होते हैं, वो लड़ाई में जो प्राइस डिसाइड होके आता है उसी को बेस बना के आरबीआई भी रेट देता है। क्लियर यहाँ तक? तो आप मुझे बताइए ये रेट तो डेली फ्लक्चुएट होगा, लेकिन सैटरडे संडे फ्लक्चुएट नहीं होगा, क्योंकि सैटरडे संडे मार्केट में ट्रेडिंग ही नहीं हो रही है, तो उसको रेट नहीं आएगा, तो ये रेट आपको सैटरडे संडे को नहीं मिलेगा। तो अब क्या हो गया, इसका मतलब जो फ्राइडे को डेढ़ बजे जो रेट आ गई आपके 130 पे, है ना, 130 पे जो फ्राइडे को रेट आ गई, वो रेट कंटिन्यू होगा कहाँ तक, सैटरडे भी वही रहेगा, संडे भी वही रहेगा, मंडे 130 तक भी वही रेट रहेगा। Okay, it means bank rate, RBI rate fluctuates daily except Saturday Sunday, but यही रेट कस्टम में वाले भी अपना रेट रखता है, ठीक है, बट कस्टम वाले का रेट मंथ में एक बार चेंज होता है। एक रेट पिक करेगा वो, हर दिन उसका वन मंथ तक सेम रेट चलता है। जैसे अभी बोला ना कि फ्राइडे के रेट सैटरडे भी यूज होगा, फ्राइडे 1:30 के बाद भी यूज होगा, सैटरडे भी यूज होगा, संडे भी यूज होगा, इवन मंडे का 1:30 तक भी यूज होगा, सेम रेट। वैसे ही कस्टम वाले क्या करता है, एक रेट लेगा वो, पिक करेगा और वो रेट पूरे महीने कंटिन्यू करेगा। क्लियर यहां तक? अब इसका मतलब आरबीआई ने डिफरेंट रेफरेंस रेट कोट किया, कस्टम वाले के पास डिफरेंट रेट है। अब जब यहां पे आप इंपोर्ट बुक कर रहे हो तो आप मुझे बताइए किस रेट पे इंपोर्ट बुक करोगे?
ये कहानी आता है यहाँ पे। तो क्वेश्चन में स्पेसिफाई करेगा, अगर कुछ नहीं बोला गया है। एक क्वेश्चन अभी तक ऐसा है जिसमें दो रेट दिया है, बैंक का भी रेट दिया है और कस्टम वाले का भी रेट दिया है, तो आप किसको प्रेफरेंस दोगे? कस्टम को प्रेफरेंस देना ज्यादा बेटर है, क्योंकि आप मुझे बताइए अल्टीमेटली इंपोर्ट को वैल्यूएशन करके कौन दिया है। फिर अगेन रिपीट कर रहा हूं, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, आपके पास एक चॉइस है। आप मर्जी हो तो आरबीआई के रेट पे इंपोर्ट बुक करो, ठीक है, आप मर्जी हो तो इंपोर्टर के जो कस्टम वाले ने जितना वैल्यूएशन करके दिया है, क्योंकि जब भी इंपोर्ट होती है एक्सपोर्ट होते हैं, ठीक है, तो उस केस में कस्टम वाले जो है ना आपकी उसकी इंपोर्ट की वैल्यू और एक्सपोर्ट की वैल्यू निकाल के कस्टम क्लियरेंस करके देता है। तो जो कस्टम क्लियरेंस की जो पेपर होगी ना, वहां पे आपको वो चीज मेंशन किया गया होगा। तो मेरे पास चॉइस है कि मैं यहाँ पे जो इंपोर्ट बुक करूंगा वो कस्टम वाले रेट से या आरबीआई के रेट से। बैंक वाले रेट नॉर्मली हम यूज नहीं करते, क्योंकि बैंक का बाइंग रेट अलग होते हैं, सेलिंग रेट अलग होते हैं, तो हम क्यों जाए बाइंग रेट पे करें सेलिंग रेट पे करें, हम आरबीआई का मिड रेट पे करने की कोशिश करते हैं। ओके, तो आपके पास चॉइस है, आप देख लेना, जो करना चाहो कर ले सकते हैं,
अकाउंटिंग हम आरबीआई के रेट से करते हैं और ये वो कस्टम ड्यूटी पे करने के लिए कस्टम के रेट से
कर सकते हैं, बिल्कुल सही है।
मतलब मार्केट में जो चल रहा है ये रेट।
प्रैक्टिस ना, हाँ बिल्कुल से कह सकते हो, लेकिन ये लिख के नहीं दिया है। इवन आप अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के अंदर जाओगे ना, इंडियन अकाउंटिंग में, तो ये क्लियरिफाई नहीं किया कि क्या करोगे। समझ में आ गया बात? हाँ, लेकिन उसमें जितने भी डिफरेंसेस होते हैं ना, कॉमनली जो प्रैक्टिस के अंदर वो लोग ना रिकॉन्सिलेशन बना के, जैसे हमें भी याद है क्योंकि जब मैं ऑडिट के टाइम पे थे तो उस टाइम पे जो डिफरेंसेस आते थे ना उसका बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट होते थे, तो वो हमें एक पेपर देते कि देखो कस्टम वाले ये हैं, वो भी बैंक वाले डील करता था। आप बिल्कुल सही बोल रहे हो, वो बैंक वाले डील करते थे आरबीआई के रेफरेंस रेट, और कहते थे कि देखो ये डिफरेंसेस हमारा जो है ना वो अलग से एक, एक रिकॉन्सिलेशन टाइप के बना लेते थे कि हमारे बुक्स में इतना दिख रहा है आरबीआई के रेट से, वो आरबीआई का रेट प्रिंट करके रखते थे। ठीक है, जब भी आपको रखा है ना तो थर्टी फर्स्ट मार्च के जो आरबीआई का रेफरेंस रेट है वो प्रिंट करके वो अपने एज ए सपोर्टिंग लगा देते कि देखो ये रेट पे हमने क्या करा हुआ है, इसको बुक किया। इवन ट्रांसलेशन एक्सपोजर जो बताया ना वो भी आरबीआई के रेफरेंस रेट से ही करते हैं वो लोग। बिल्कुल सही बोला, अकाउंटिंग करते हैं। लेकिन हम जो यहाँ पे अब जैसे क्वेश्चन एक बार आया हुआ है, इंस्टीट्यूट ने क्या बोला है कि अच्छा जी हम तो कस्टम वाले करेंगे, तो ठीक है इंस्टीट्यूट के ओपिनियन मान लेते हैं, हमारे हमारे घर से क्या जाएगा, है ना। तो अगर कस्टम का रेट हो तो प्रेफरेंस उसको दे दो, नहीं है तो फिर तो बैंक का रेट है ही। हमने मान लीजिए यहाँ पे क्या कर लिया, इंपोर्ट बुक कर लिया। सपोज कीजिए 80 का रेट चल रहा था, कितना इंपोर्ट करोगे बताइए, 8000। अब टू मिस्टर यूएसए कितना हो गया बताइए, 8000 ही बुक करोगे। और जब पेमेंट होगा छह महीने बाद, तो सिक्स मंथ बाद आप देखना मिस्टर यूएसए को खत्म करोगे आप, तो हो गया क्या मुझे बताइए, मिस्टर यूएसए अकाउंट डेबिट हो जाएगा, कितने का बताओ, 8000। टू क्या करोगे आप, बैंक करोगे, क्योंकि आपके जेब से तो पैसे जाएंगे ना। अब याद रखना पैसे कितना गए उस दिन का एक्सचेंज रेट बताएगा, लेकिन ये तो पूरा का पूरा 8000 ही करोगे क्योंकि इसका बुक्स खत्म करना है, नील करना है। तो जितना आपने क्रेडिट दिया था उतना आपने डेबिट करके इसके बुक्स को क्या कर दिया आपने, नील कर दिए। लेकिन जब पेमेंट होगी तो पेमेंट ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। मान लीजिए यहाँ पे रेट फ्लक्चुएट होके डेप्रिसिएट होके ये पहुंच गया 7000 पे, 70 पे, तो आपका जेब से कितना जाएगा बताइए, 7000, तो 2 आ जाएगा आपका प्रॉफिट। तो उस केस में एक्सचेंज गेन आ गया। अब याद रखना ये exchange gain profit and loss account में क्रेडिट होगी तो इस पर टैक्स भी जाएगी, अगर टैक्स होगा तो इस पे जाएगा। वैसे आज तक आपके बुक के अंदर एक क्वेश्चन सिर्फ टैक्स पे रखा गया है, बाकी किसी भी क्वेश्चन के अंदर टैक्स रेट नहीं दिया है। लेकिन एक क्वेश्चन टैक्स पे है, वो स्टडी मैट में नहीं है, वो आपके आरटीपी में था पहले, ठीक है, और एग्जाम में आज तक नहीं आए, तो आरटीपी वाले क्वेश्चन है हमारे पास। यानी कि इस एक्सचेंज गेन पे किस तरीके से टैक्स ट्रीटमेंट करेंगे हम बाद में बताएंगे जब क्वेश्चन आएंगे वहां पे, ठीक है। तो ये गेन हो गया। अब मान लीजिए रेट 70 पे ना होके 90 पे चला जाता तो, तो 90 पे चला जाता तो नाइन थाउजेंड, 9000 जाता हमारे जेब से, 90,000 होता, 8,000 नहीं होता, 80,000 होता क्योंकि 100 है ये। सही बोल रहा हूँ ना? नहीं सही बोल रहा हूँ, अच्छा 100 ही है, ओके ठीक है, फिर 100 है और मल्टीप्लाई बाई 80, ठीक है, 80,000 ही होगा, 8,000 ही होगा। अब मुझे बताइए पेमेंट कितना जाएगा जेब से, 9,000 ना। अब 9,000 अगर है तो डेबिट करना पड़ेगा, और वो क्या है बताइए, एक्सचेंज लॉस। ये जो लॉस है ना, इसी को बचाना हमारा इस चैप्टर के अंदर क्या है, ऑब्जेक्टिव है। चलो तो एक काम करते हैं, अब हम लोग बात दूसरा केस करते हैं। दूसरा, ये सब चीज लिखा हुआ है, आप रीड करते रहिएगा, मैं रीड नहीं करा रहा हूँ। ये जो भी अभी कुछ बोला हूँ ये सारे आपको, ये देखिए यही चीज यहाँ पे आपको देखो एंट्री डाल डाल के दिखा रखा है दोनों पार्टी के लिए। अब मिस्टर इंडिया एंट्री डालेगा किस करेंसी में बताइए, रुपी करेंसी में। हमने 85 का रखा है, तो देखो डेबिट कर लिया 8000, 8000 का क्रेडिट है, और जब पेमेंट करते गए तो हो सकता है 8500 चला जाए, तो ये जो 500 है यही लॉस है। Our objective is to minimise this loss. Clear यहाँ तक? ओके। अब ये जो है ना मिस्टर यूएसए की कहानी अगर देखोगे तो मिस्टर यूएसए को डॉलर रिसीव हो रही है ना, तो डॉलर ये अपने पॉकेट में रख सकता है। तो आप मुझे बताइए मिस्टर यूएसए जो एंट्री डालेगा वो तो डॉलर करेंसी में, तो क्या देखे दिखाएगा, एक्सपोर्ट दिखाएगा 1000 का, 100 डॉलर का, बोलो, और रिसीवेबल भी कितना दिखाएगा बताइए, 100 का। देखो मिस्टर इंडिया को डेबिट किया 100 से, और एक्सपोर्ट भी कितना से बुक किया 100 से, और जब पेमेंट आएगा तो किस करेंसी में, डॉलर में। तो देखो डॉलर आ गई बैंक में और इतना आ गया, तो कोई लॉस गेन होगा। इसका मतलब लॉस उनको होता है जिसको करेंसी एक्सचेंज कराना होता है, जिनको एक्सचेंज नहीं कराना उनको कभी भी लॉस नहीं होता है। क्लियर यहाँ तक? ओके। तो अब हमारे आगे बढ़े, यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे फिर से इंपोर्ट हुआ, सामान तो आए, लेकिन इस बार इनवॉइस जब बने ना तो मिस्टर इंडिया ने बोला कि देख भाई मैंने डॉलर में तुम्हारा इनवॉइस एक्सेप्ट नहीं करने जा रहा हूँ, तुम्हें इनवॉइस किस में बनाने पड़ेंगे, रुपी में। रुपी में मान लीजिए अभी फिलहाल तो रुपी। अब क्या डॉलर हंड्रेड, रुपी हंड्रेड का इनवॉइस बनेगा? जल्दी बताएंगे सब।
बनेगा? सेम सामान इंपोर्ट हुई है। हाँ जी महापुरुष आप बताओ आगे से। सेम सामान इंपोर्ट हुई है, सेम सामान, पहले जो सामान इंपोर्ट हुई थी अभी भी हम वही सामान इंपोर्ट कर रहे हैं। पहले सामान की प्राइस कितना था? वन हंड्रेड डॉलर। इसके लिए बताएंगे हंड्रेड डॉलर ही हंड्रेड रुपीज होगा। अब अभी आपने परचेजिंग पावर पैरिटी में पढ़ा कि सेम सामान की प्राइस इक्विवेलेंट टर्म में सेम होता है। अगर एक्सचेंज रेट 80 के अराउंड है, it means import value 8000 के अराउंड होना चाहिए। तो इट मीन्स ये जो है इट शुड बी 8000 के अप्रोक्सीमेट। हम ये नहीं करें कि 8000 ही होना चाहिए, अराउंड 8000। अब मुझे बताओ इनकी जो पेमेंट होनी है, this is import, payment should be made at some future date, suppose it is 6 month, payable dollar, sorry dollar not dollar, it is 8000 rupee. अब मुझे बताइए इनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, क्यों बताओ? बैंक में पड़ा हुआ है, रुपी दे दिया उनको, कन्वर्जन कराना पड़ेगा मिस्टर इंडिया को, मिस्टर इंडिया को कन्वर्जन कराना है नहीं। तो जब ये अपना एंट्री बुक कर रहा होगा तो 8000 दिखाएगा इंपोर्ट और 8000 का ही पेमेंट होगा, कोई लॉस गेन होगी क्या? कुछ भी नहीं होगा, क्लियर है? लेकिन अब मिस्टर इंडिया के लिए परेशानी है, क्यों बताइएगा? क्योंकि ये इंपोर्ट जो सॉरी एक्सपोर्ट जो बुक करेगा ना वो डॉलर 100 नहीं, रुपी में नहीं कर सकता वो, उसको डॉलर में ही बुक करना पड़ेगा, ठीक है। तो जब डॉलर में बुक करेंगे तो कैसे बुक करेंगे बताइए? वो बोलेगा कि मिस्टर इंडिया अकाउंट डेबिट, ठीक है, डॉलर 100। बोलो कैसे? क्योंकि रेट चल रहा होगा डॉलर 1 का रुपी कितना बताइए, 80 का रेट चल रहा होगा, तो इसकी इक्विवेलेंट में आएगा डॉलर, ये इतना बुक करेगा। और जब ये इसका पेमेंट हो गया, टू एक्सपोर्ट करेगा अपना वो, और जब रिसीव होगा ना उनके पास, तो अब जो ये अमाउंट रिसीव हो रही है वो तो अपने पास रख नहीं सकता, वो क्या करेगा बताइए? बैंक में जाके कन्वर्ट कराएगा। अब थोड़ा ध्यान से सुनिएगा इसको, मिस्टर इंडिया जब यूएस में जाएगा अपने बैंकर के पास, तो आपको बता दूं वहां पे डॉलर ट्रेड नहीं हो रही है, वहां प्राइस होंगे किस करेंसी में? डॉलर करेंसी में। यूएसए में कभी भी बैंक वाले डॉलर वन का रुपी 80 या रुपी 90 कोट नहीं करेगा। हमने जो ये लिखा था ये रेट भी गलत ही लिखा था, वहां पे ये रेट नहीं चल रहा होगा क्योंकि अभी यूएस में बैठना है। वो क्या लिख रहा होगा पता है? Rupee hundred is equal to dollar जो भी समथिंग होगा, 1 डिवाइडेड बाई 80 मल्टीप्लाई बाई 100, ये 1.25 का रेट कोट करके बैठा होगा वहां पे।
सोच के देख लो। आप कन्वर्ट करिए 8000 को, आपका वही अमाउंट आने वाला है, सही है? कैसे कन्वर्ट करोगे? Rupee hundred is equal to dollar one point two five. Rupee अगर वन होता तो डॉलर होते one point two five divided by hundred, unitary method. If rupee amount is eight thousand then dollar amount is one point two five divided by hundred multiply by eight thousand. Okay, hundred आ गए, डॉलर हंड्रेड। इस तरीके से कन्वर्जन करके इन्होंने अपना इंपोर्ट जो होगा ना वो सॉरी एक्सपोर्ट बुक किया होगा, ठीक है। ओके, तो अब मुझे बताइए वो बैंक में जा रहा है वो क्या देगा उनको बताइएगा? रूपी। यहाँ से क्या लेके आएंगे बताइएगा? डॉलर। तो जो रूपी लेके सॉरी रूपी लेके नहीं आएंगे, इनके पास आया है ये देंगे। अब ये बैंक जो होगा ना रूपी खरीद रहा होगा, रूपी बेच रहा होगा। ये क्या बोल रहा होगा पता है? मैं रूपी बेचूंगा, वर्ड यूज कर रहा होगा, रूपी बेचूंगा मैं ये बोलेगा। और रूपी का रेट होगा ना तो वहां रूपी महंगा सस्ता हो रहा होगा। ये अमाउंट नहीं बदलेगा, ये अमाउंट कितना रहेगा बताओ? 8000। ये अमाउंट ये फ्लक्चुएट होगा। अब कितना है एक्सचेंज रेट उसके बेसिस से फर्क पड़ेगा। अब मुझे बताइए ये अमाउंट लो हो जाता है तो फायदा या नुकसान मिस्टर यूएसए को? जल्दी बोलो,
होगा तो
लॉस या गेन?
लॉ
ये क्वांटिटी लो हो जाता है, this quantity is lower, मतलब lower in comparison to this जो बुक किया था। लॉस या गेन? लॉस। क्यों? क्योंकि this is receipt.
रुपया
देखो ध्यान से, एरो पे ध्यान रखो ना आप। डॉलर उनकी अपनी करेंसी डॉलर है, जेब में डॉलर कम आना नुकसानदायक है ना, तो लॉस हो जाएगा किसको बताइए? मिस्टर यूएसए को। ओके, तो मिस्टर यूएसए को लॉस होगा कब बता सकते हैं? जब रूपी अप्रिसिएट होगा। नो, लो क्वांटिटी होता है कब? याद ध्यान रखना, इसकी क्वांटिटी चेंज होता है जब ये सस्ता होता है, अप्रिसिएट नहीं डेप्रिसिएट। हम कहाँ बैठे हैं अभी? यूएस में। यूएस में क्या ट्रेड होता है? रूपी। तो रूपी जब सस्ता होगा तो डॉलर की क्वांटिटी कम होगी। अभी तो बोला वहां पे तो सामान कौन है? Commodity is rupee, apple is rupee. दिक्कत है ना। होता क्या है, स्टूडेंट्स जो होते हैं ना वो हमेशा सिर्फ डॉलर डॉलर सोचते सोचते ना तो माइंड में ना एक फ्रेमवर्क क्रिएट करके बैठ जाता है कि डॉलर महंगा डॉलर सस्ता, रूपी महंगा सस्ता ना उनको हजम ही नहीं हो रहा होता है। और यही सब दिक्कत कहाँ आता है, जब यही करेंसी का जब डेरिवेटिव पढ़ोगे ना, जो कि करेंसी ऑप्शन करेंसी फ्यूचर, हम क्या करते हैं फॉरेन एक्सचेंज को तीन पार्ट में पढ़ते हैं।
जो डेरिवेटिव से लिंक वाले जो क्वेश्चंस है उसको डेरिवेटिव में पढ़ते हैं, जो कैपिटल बजटिंग से लिंक वाले क्वेश्चंस होते हैं वो इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट में पढ़ते हैं। यानी कि फॉरेक्स का सिर्फ उतना ही पोर्शन अभी पढ़ते हैं जो हमारे डेरिवेटिव से लिंक नहीं है। डेरिवेटिव से जो लिंक होगा उसको हम फिर बाद में पढ़ेंगे। और वहाँ इतना परेशानी आती है ना, और वो क्वेश्चन बार बार पूछते रहते हैं इंस्टीट्यूट एग्जाम में, और स्टूडेंट कितना भी पढ़ के जाते हैं वो मिस्टेक ही हो जाता है, क्योंकि वो दोनों करेंसी पे कमांड नहीं रह पाता है। समझ में आ गया? इसलिए बार बार मैं बोल रहा हूँ, अभी मैं यूएस में बैठा हूँ तो रूपी खरीदो बेचोगे ना, यूएस वाले कभी डॉलर खरीदता बेचता नहीं है। समझ में आ गई बात? यूएस वाले हमेशा रूपी खरीदता बेचता है, क्योंकि उसके लिए कमोडिटी रूपी है, और डॉलर क्या होगा उसके लिए? प्राइस। कैसे देखो, आज जाइए आप यूएस में, यूएस में ये रेट मिलेगा आपको, उनके लिए डॉलर प्राइस होती है, हमारे लिए अभी डॉलर क्या लिख रहा है? क्वांटिटी, कमोडिटी। क्लियर यहाँ तक? तो मुझे बताओ, वहां तो रुपी महंगा सस्ता होता होगा, प्राइस बढ़ेगा घटेगा तो, तो रुपी अभी जो रेट कोड दे किया गया यहाँ देखो, रुपी जब सस्ता होगा तो ये क्वांटिटी जाएगा इसका कम, है ना। जब रुपी महंगा होगा तो ये जाएगा ऊपर, है ना। तो जब ये ऊपर गया तो डॉलर की क्वांटिटी बढ़ेगी ना, तो डॉलर की क्वांटिटी बढ़ेगा कब बताइए? जब रुपी महंगा होगा। तो जब रुपी अप्रिसिएट करेगा, सॉरी ये वाले केस तो गलत हो गया क्योंकि हम कम किए ना, तो ये क्या होगा बताइए? डिप्रिसिएट होगा। जब रुपी डिप्रिसिएट होता है तो जाके इनको नुकसान होता है। अभी आपने क्या बोला था बताइए? अभी आपने ये रुपी डेप्रिसिएट हो रहा है, तो रुपी डेप्रिसिएट होगा तो इसकी क्वांटिटी क्या होगा बताइए? कम होगा। तो कम होगा तो नुकसान नहीं, यहाँ पे यहाँ गेन हो रहा है, ध्यान से रखना, फायदा है, मजे कर रहा होगा, ये खुश हो रहा होगा, और होना भी चाहिए। कब बताइए? ये इंसान कौन है बताइए? एक्सपोर्टर है। एक्सपोर्टर को मजे में रहते हैं वो जब फॉरेन करेंसी महंगा हो रहा होता है। फॉरेन करेंसी है उनके लिए, फॉरेन करेंसी क्या हुआ है बताइए? मैंने उल्टा बोल दिया क्या? ये कौन है बताइए? एक्सपोर्टर, ठीक है। एक्सपोर्टर को कब फायदा हो रहा है? जब फॉरेन करेंसी, क्योंकि एक्सपोर्टर है ना तो हमारे पास आ रहा है फॉरेन करेंसी का। ये क्या हमने करा है, कुछ गड़बड़ तो नहीं करा है ना? नहीं करा है, क्योंकि
हम मिस्टर यूएसए।
सॉरी, अच्छा रिसीट है ना, हाँ इसीलिए गड़बड़ हो रही थी ना, मैं वही तो बोल रहा हूँ, रिसीट है, बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप लोग। लॉस हो गया यहाँ पे, तभी इसीलिए मैच नहीं कर रहा था ना, लॉस हो गया क्योंकि अमाउंट कम आ रही है ना, रिसीट है ना, ये पेमेंट नहीं है, रिसीट है, ठीक है, क्योंकि एक्सपोर्टर के जेब में आता है, आने वाले करेंसी डेप्रिसिएट हो रही है तो नुकसान ही होगा ना, लॉस होगा, ठीक है। तो कब फायदा होगा बताइए? अप्रिसिएशन में। डॉलर जब अप्रिसिएट हो जाए तब जाके देखो क्या होगा, ये क्वांटिटी क्या हो जाएगा आपके लिए, हाई होगा। तो ये सारा कुछ लिखा हुआ है। अब इसको हम लोग थोड़ा सा स्पीड बढ़ा के अब हम लोग कंटिन्यू कर सकते हैं। देखो यहाँ पे जब इनवॉइस बना है रूपी करेंसी में, मिस्टर इंडिया के लिए no currency conversion no risk, मजे कर रहा होगा, आराम से चैन की नींद ले रहे होंगे।
इनके लिए क्या है बताइए, परेशानी, बिकॉज जब रुपी देने जाएगा तो इसकी क्वांटिटी फ्लक्चुएट हो जाएगा। अब ये देखो लो हो जाएगा, इस बात का रिस्क है। और ये कब पॉसिबल होगा बताइए, जब रूपी करेंसी डेप्रिसिएट करेगा, ठीक है। तो अब मिस्टर यूएसए क्या सोचेगा कि मैं करेक्टिव एक्शन लूं, करेक्टिव एक्शन को हेज बोला जाता है to minimise the risk. Hope आपको ये ट्रांजैक्शन एक्सपोजर अब आपको समझ में आना शुरू हो गया, ठीक है। अब थर्ड केस ये बनता है कि दोनों के बीच में लड़ाई हो गया, जनरल एंट्री देखते रहिएगा बाबा, और कहीं पे मिस्टेक होगा तो आप लोग मुझे बता देना। थर्ड केस क्या बनता है, दोनों के बीच में लड़ाई हो गया। लड़ाई क्या हो गया देखो, मिस्टर इंडिया क्या चाहता होगा, थोड़ा जल्दी, मिस्टर इंडिया चाहता होगा कि इनवॉइस रुपी में बन जाए, मिस्टर यूएसए चाहता होगा invoice should be made in dollar, क्योंकि उनके लिए अगर जिसमें इनवॉइस होते हैं वो चाहते हैं कि इनवॉइस करेंसी होम करेंसी हो जाए। जैसे होम करेंसी हो गया तो वो तो जेब में है ही, कन्वर्जन होगा ही नहीं, तो कन्वर्जन नहीं होगा तो रिस्क कहां से आई, क्लियर यहाँ तक। तो हर एक पार्टी चाहता है कि हमारा इनवॉइस करेंसी जो हो कौन सी करेंसी हो, होम करेंसी, लेकिन दोनों की इच्छाएं पूरा हो नहीं सकता। यहाँ पे आपकी विश कैसे पूरा हो जाएगा, एक का दोनों का विश कैसे पूरा होगा, एक का विश पूरा होगा तो किसका विश पूरा होगा, जो स्ट्रांग है, जो स्ट्रांग है। हमेशा याद रखना, जब दो के बीच में कब थोड़ा सा जब डिफरेंसेस ओपिनियन की डिफरेंस जब अराइज होते हैं ना, तो हमेशा उनकी डिसीजन प्रिवेल करता है या उनके लिए फेवरेबल हो जाता है जो स्ट्रांग पार्टी है। अब मान लीजिए इस एक्सपोर्ट इंपोर्ट में एक मजबूर है, मान लो मिस्टर इंडिया, उनको लगता है कि मिस्टर इंडिया को मुझ मेरे को इन्हीं से ही इंपोर्ट करना पड़ेगा, तो क्या करोगे बताइए, जो कहोगे मानना ही पड़ेगा, हाँ या ना। जैसे बहुत बार होते हो कोई सामान खरीदने जाते हो, आपको पता है ये सामान मुझे कहीं और नहीं भी मिलेगा, तो उस दुकानदार की टोन ठीक नहीं भी है, कुछ भी कर रहा हो, तब भी आप क्या करते हो, खरीद लेते हो, करते हो कि नहीं करते हो। और मान लीजिए आपको लगता है कि आपके पास चॉइस है बहुत सारे, थोड़ा सा टेढ़ा बोले अरे हट कहीं और जाके ले लेंगे, ऐसे करते हो कि नहीं करते हो, करते हो। तो सबका एक नॉर्मल सी टेंडेंसी होता है, क्योंकि वहां पे आपको क्या लगता है कि भाई कुछ भी बोल ले तो हमें तो क्या करना है, इन्हीं से लेना है, तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा एडजस्ट करके भी काम कर लेते। तो वही चीज़ यहाँ पे हो रहा है। अगर मिस्टर यूएसए ही वो सिर्फ वो एक्सपोर्टर है जिनसे वो सामान मिलेंगे, कहीं और से नहीं मिलने वाला है, तो वो जो जो बोलेंगे ना वो क्या करना पड़ेगा आपको, मानना पड़ेगा। तो वो तो चाहेगा कि डॉलर, तो इसीलिए डॉलर आपका इनवॉइस बनते हैं। ज़्यादातर केस में यूएस की पार्टी स्ट्रॉन्गर पार्टी है, इसीलिए वो इनवॉइस आपका हमेशा किस में बनाएगा आपका डॉलर में, और इसीलिए डॉलर जो है इतना पॉपुलर हो रखा है, क्योंकि देखो यूएस की इकोनॉमी सबसे बड़ा 22 ट्रिलियन, या अभी तो कुछ कह रहे थे, कितना कह रहे थे जी, 33 पहुंच गए, चलो 30 के अराउंड मान लेते हैं, हो गया होगा। तो अब 33 नहीं, इनको कुछ डाउट है, 33 डिवाइडेड बाय 25 ना, कितने परसेंट की ग्रोथ हो गई? 32% की ग्रोथ 2022 में ऑफिशियल डेटा है जो मैंने लिख के दिया था, 25 ट्रिलियन था ना, अब आप कह रहे हो 33 ट्रिलियन पहुंच जाएगा। इसका मतलब वन ईयर के गैप में 25 से 33 पहुंचने का मतलब है 33 minus 25 divide by 25 multiply by 100, 32% की ग्रोथ हो गई। GDP growth rate is 32%, next to impossible. समझ में आ गया? तो कुछ डाउट हुआ होगा, कुछ गड़बड़ हुई है, ठीक है। ये आपका मुश्किल से जो अभी जीडीपी की ग्रोथ जो उसकी जो ग्रोथ है ना यूएस की, वो तो अप्रोक्सीमेटली हाँ बिल्कुल फोर परसेंट के अराउंड या उस फोर परसेंट के अराउंड है। इसका मतलब 25 प्लस फोर परसेंट करूँ ना तो मोटा मोटा 26-27 के आसपास पहुंचेगा, उससे ऊपर जाएगा भी नहीं आपका। समझ में आ गया? इंडिया की ग्रोथ रेट अप्रोक्सीमेटली सेवन के अराउंड था, तो जिसमें इन्फ्लेशन की वजह से भी है, क्योंकि यहाँ की जो जीडीपी निकालने की तरीका जो है मार्केट प्राइस के बेसिस पे है, तो जब इन्फ्लेशन ज़्यादा होगी ना तो उतना तो अपने आप ग्रोथ मिल जाएगा आपको। सामान की प्राइस, जितना सामान की प्राइस यहाँ पे डोमेस्टिक प्रोडक्शन की जितना सर्विस की वैल्यू या गुड्स की वैल्यू होगी, तो सिक्स परसेंट का अगर इन्फ्लेशन है तो सिक्स परसेंट तो सामान महंगा हुआ ही हुआ है। तो अगर उतना ही सब कुछ रहे आपका, अगर इंडिया की प्रोडक्शन उतना ही रहे, इंडिया की सर्विसेज उतना ही रहे, तब भी आपको सिक्स परसेंट का ग्रोथ तो दिख ही जाएगा आपको। थोड़ा सा आप लोग पढ़े हुए लिखे जैसे कैलकुलेशन करना, वो जैसे नहीं जैसे सोशल मीडिया पे दिखता है आपको। समझ में आ गई बात? जो दिखता है सिर्फ उसी को भरोसा करना ठीक नहीं है, याद रखना आप लोग, क्योंकि आप लोगों को कैलकुलेशन समझ आता है। मैं कहता हूं मान लीजिए मेरा इंडिया का प्रोडक्शन सब कुछ मिला के सपोज कीजिए कि 3.4 ट्रिलियन की है मेरा, ठीक है, 3.4 ट्रिलियन डॉलर के टर्म में, इंडियन रुपी के टर्म में आपका आ जाएगा 3.4 मल्टीप्लाई बाई 80, मोटा मोटा 272 के आसपास 272 लाख करोड़ होता है। इतना लाख करोड़ जो होता है ट्रिलियन होता है, वो आगे मैं हिसाब करा दूंगा आपको। वन लाख करोड़ को वन ट्रिलियन बोलते हैं, ठीक है। तो इतना लाख करोड़, जैसे आज रिलायंस की जो आपका मार्केट कैप होगी वो 16 लाख करोड़ है, मतलब 16 ट्रिलियन रुपी करेंसी में, ठीक है। तो उसको आप 80 से डिवाइड कर दो तो डॉलर करेंसी में आ जाएगा। डॉलर में हम क्यों मेजर करते हैं? ताकि हम अपने आप को ग्लोबली कहाँ स्टैंड करते वो हम चीजों को देख लेते हैं। समझ में आ गया बात? अब जैसे अभी आप देखो यूएस की इकोनॉमी है 25 ट्रिलियन की और हम 3.4 ट्रिलियन पे, तो एटलीस्ट हम कंपैरिजन कर पा रहे हैं। लेकिन अगर ये रुपी में बोलोगे कि 272 लाख करोड़ है तो आप कंपैरिजन नहीं कर पाते हो। तो ग्लोबली अपने आप को कंपैरिजन करने के लिए लोग डॉलर में अपनी इकोनॉमी को क्या करते हैं, कन्वर्ट करके कैलकुलेट करते हैं। तो अब आप मुझे बताइए, इंडिया की इकोनॉमी 3.4 ट्रिलियन है, मतलब क्या पता है इंडिया में जो गुड्स बनती है और जो सर्विसेज प्रोवाइड किया जाता है उसकी मार्केट वैल्यू कितना है, 3.4 ट्रिलियन की। अब मुझे बताइए इंडिया की इन्फ्लेशन कितना है, 6%, ठीक है। तो आपको बता दूं इसी सामान की वैल्यू अगले साल 3.4 प्लस 6%, यानी कि सामान उतना ही है, प्रोडक्शन उतना ही है, सर्विसेज उतना ही है, इसकी वैल्यू कितना होगा पता है, 3.604 ट्रिलियन।
ठीक है, सामान एक रुपये नहीं बनाया एक्स्ट्रा, सर्विसेज एक रुपये एक्स्ट्रा नहीं दिया, लेकिन आपके इकोनॉमी की ग्रोथ दिखेगी सिक्स परसेंट की। तो अगर इंडियन इकोनॉमी हर जगह चलता है, वो आपका कॉस्ट में मॉडल चलते हैं, हर जगह कहाँ चलते हैं, कॉस्ट मॉडल, नॉर्मली कॉस्ट चलते हैं, क्योंकि कॉस्ट से आप रियलिटी पता करते हो, मार्केट प्राइस से धोखा होता है। आप मुझे बताइए, अगर आप इंडिया की इन्फ्लेशन सिक्स परसेंट है और आपकी जीडीपी अगर सिक्स परसेंट इन्फ्लेट कर रहे हैं, मतलब आप सॉरी ग्रो कर रहे, मतलब आपने एक रुपये भी ग्रो नहीं कर रहे हो। समझ में आ गई बात? हाँ, अगर आपकी जीडीपी सेवन परसेंट ग्रो कर रही है, हाँ, अब आपकी थोड़ा सा प्रोडक्शन क्या हो रही है बताइए, बढ़ रही है। तो याद रखना इंडिया की जिस तरीके से आपकी जो जीडीपी मेजर करने की तरीका है, उस तरीका के मुताबिक इन्फ्लेशन से नीचे कभी जीडीपी आपको दिखेगा ही नहीं। समझ में आ गई बात? तो इसको थोड़ा गहराई में जाकर एनालाइज करोगे तो आपको पता चलेगा, ठीक है। चलिए वापस आते हैं हम लोग। तो इसका मतलब ये हो गया, अब मान लीजिए दस परसेंट की ग्रोथ हो गई अगर, तब जाके कितना होगा बताइए, three point four plus ten percent, हाँ तब रियल ग्रोथ है। अगर, क्योंकि इन्फ्लेशन से ज्यादा ग्रो करना आपका, तब रियल ग्रोथ है आपका कि हाँ हम ग्रो कर रहे हैं। तो थ्री पॉइंट कितना जाएगा बताइए, सेवन फोर ट्रिलियन। समझ में आ गई बात? आ, हम लोग अभी बात कर रहे थे किसकी, कन्वर्जन की, है ना। तो मिस्टर यूएसए की अब बात करें तो मिस्टर यू मतलब यूएस की इकोनॉमी क्या है, बहुत बड़ा है, मतलब बहुत ज्यादा सामान प्रोड्यूस करता है, तो सामान तो सारे कंज्यूम करता ही नहीं हुआ भाई, उतना तो उसका कंजम्पशन है ही नहीं, तो क्या करेगा वो बताओ, एक्सपोर्ट करेगा। जब एक्सपोर्ट करेंगे तो ये पार्टी है, स्ट्रॉन्गर पार्टी है, ये हमेशा क्या बोलेगा भाई, देख भाई मैं तो डॉलर में इनवॉइस बनाऊंगा। अब आप मुझे बताइए, इतने बड़े इकोनॉमी, हर एक इकोनॉमी मतलब एक्सपोर्ट के लिए, ये तो एक्सपोर्टर बने ना, ये वाले केस बने, ये वाले केस बना हमारा, इनवॉइस किस करेंसी में, डॉलर करेंसी में। आप बार बार क्या कर रहे हो, बड़े इकोनॉमी हो, 25 ट्रिलियन वाले इकोनॉमी हो, सोच के देखो, तो आपको तो सामान तो एक्सपोर्ट होगा ही होगा। अब एक्सपोर्ट कर रहे हो सामान, <clears throat> आप स्ट्रांग हो, आप सामने वाले को बोलोगे देख भाई <clears throat> इनवॉइस बना डॉलर में, नहीं तो घर जा। क्या करोगे आप, बनाना ही पड़ेगा, ऑप्शन है आपके पास नहीं है। तो मुझे बताइए अब ये डॉलर कितना पॉपुलर हो जाएगा, सोचो आप। हर एक कंट्री वाले को क्या करना पड़ेगा इसको, हर एक कंट्री वाले को डॉलर एक्सेप्ट करने पड़ेंगे। पहले पानी खत्म कर लेता हूँ, यहाँ रखना बहुत रिस्की है। कभी भी लैपटॉप काम करते टाइम बगल में ग्लास में पानी रख के बिल्कुल मत बैठना, क्योंकि मैं इसके लिए बहुत नुकसान भुगत चुका हूँ। गलती से कभी इधर से इधर कुछ हो गया, गए, एक बार अगर वाटर से कुछ हुए डैमेज तो उसके बाद कुछ नहीं हो सकता, खास करके इसके तो कुछ नहीं हो सकता, मदरबोर्ड ही चेंज होता है सीधा, और मदरबोर्ड वारंटी में कवर भी नहीं होती है। अभी मैंने इसको कवर करा रखा है क्योंकि इससे इस पिछले वाले मेरे आइसक्रीम की वजह से चला गया।
पूरे के पूरे आइसक्रीम की वजह से मेरा पूरा इससे पिछले वाले मैकबुक खत्म हो गए। और जब पहुँच रहे वहाँ पे रीस्टार्ट होने लग गया, कहते हैं आपको वन लाख टेन थाउजेंड की मदरबोर्ड आएगी, ठीक है। तो मैंने बोला रहने दो, मैं डेढ़ लाख में नया ही ले लूँगा, एक लाख दस हज़ार लाके पुराना क्यों, दो साल तो यूज़ कर ही लिया था। तो इसलिए अब उसके बाद से जब भी कभी देखते ना बगल में, कहते रहने दो भाई। <laughs> एक वो एक, एक पानी, एक ग्लास वाटर की कॉस्ट कितना है, <laughs> एक लाख रुपए की है ना। तो मैंने बोला कहीं नहीं। तो इसलिए आप लोग भी ध्यान रखना, कभी भी बगल में कभी अगर चाय भी कोई बहुत बार होते हैं ना, हम लोग चाय बगल में रख के पी रहे होते, नो ऐसा मत करो, दूर रखो, या तो पहले हाथ में ही लेके बैठे रहो, ठीक है। वो धीरे धीरे आदत बनती है। तो मेरा आदत हो चुका है, मैं ग्लास को कभी नहीं बगल में रखते। हाँ जी, कहाँ थे? बहुत स्ट्रॉन्गर पार्टी है, हर लोगों को जितने भी पार्टी होंगे ना, मिस्टर यूएसए, मिस्टर चाइना, चलो चाइना तो खुद एक्सपोर्टर थे, है ना, बाकी मिस्टर जितने भी होंगे सबको कौन सी करेंसी एक्सेप्ट करना पड़ेगा, डॉलर। इसीलिए डॉलर जो है ना इतना पॉपुलर है। आज अगर कहते हैं ना कुछ लोग डॉलर इतना पॉपुलर क्यों है, क्योंकि 25 ट्रिलियन की इकोनॉमी है। समझ में आ गया बात? आज आप पहुंचो ना 25 ट्रिलियन पे, आप इंडियन इकोनॉमी को कहाँ पहुंचाओ, आप 25 ट्रिलियन पे पहुंचा के देखो, देखो आप बन जाओगे कौन, अगला यूएसए कहाँ रहोगे आप, आप रहोगे। समझ में आ गई बात? ये जो चाइना जो इतना ज्यादा ग्रो कर रहे थे, सबको लग रहा था कि चाइना कहीं आगे ना निकल जाए। समझ में आ गया बात? क्योंकि ग्रोथ उसका ज्यादा है, हर साल बहुत ज्यादा ग्रो कर रहे थे, इसीलिए सब लोगों ने क्या बोला, भाई इसके सामान मत खरीदो, ठीक है। तो बेचारा क्या हो गया बताओ, अब उनकी एक्सपोर्ट ही नहीं हो रही है, बेचारे परेशान। वही चीज है। तो इन्होंने क्या बोला, कोई बात नहीं, हमारा एक्सपोर्ट नहीं करोगे ना, हम तुम्हारी ही कंट्री में जाके बनाएंगे, टेंशन मत लो, आप छोड़ेंगे नहीं। तो वो कहा करते हैं, अब अलग अलग कंट्री में जाके अपना सामान क्या करते हैं, असेंबल कर लेते हैं। तो वो कहते हैं कि चलो मेड इन अब इंडिया हो गया, खुश हो जाते हैं कुछ लोग। अभी बहुत सारे मोबाइल जो आप आते हैं लिखा होता है मेड इन इंडिया, याद रखना वो सिर्फ असेंबल हो रहा है मेड इन इंडिया, ताकि लोगों को बस एक टैग दिखा दे कहाँ बन रही है, इंडिया में। लेकिन जो सामान की मैन्युफैक्चरिंग अभी भी मैक्सिमम कहाँ से हो रही है, वहीं से होके आ रहे हैं। इवन इसमें भी जो लिखोगे, लिखा हुआ देखोगे ना इसके पीछे, अब तो इसको मजबूरी हो गया है लिखना कि असेंबल्ड इन वहाँ और डिजाइंड इन समथिंग, यहाँ पे लिखा होता है इसके पीछे। अब तो चलो इंडिया में भी आपका असेंबल हो जाएगी, ठीक है, नहीं तो अभी तक जो आ रही थी इसमें लिखा होता था assembled in China, designed in California, इसके पीछे लिखा होता है designed in California, assembled in China. यानी कि जो एप्पल इतने महंगे खरीद रहे हैं वो भी कहाँ से आ रहे हैं आपके पास, चाइना, चाइना से ही आ रहे हैं। लेकिन अब आपका मिल जाएगा assembled in India, designed in California, क्योंकि ये अब यहाँ पे करने लग गए। तो होप आपको जो डॉलर, सॉरी यूएस इतना स्ट्रॉन्गर है और यूएस क्यों इतना पॉपुलर ये करेंसी का, इसका भी रीजन आपको पता चल गया होगा। तो हम यहाँ पे आगे देखो थर्ड करेंसी आ जाता है। थर्ड करेंसी कौन आ गया, ये दोनों के बीच में लड़ाई हो गई, एक चाहता होगा डॉलर में बने, एक चाहता होगा किसमें बने बताओ।
रुपी में। तो यहाँ पे तो डॉलर, डॉलर ही बनता, लेकिन मान लो हम डॉलर ना होके कोई और करेंसी होता तो थर्ड करेंसी आता फिर, है ना। तो मान लीजिए थर्ड करेंसी हो जाता, तो अब उस केस में क्या होगा बताए, दोनों के पास रिस्क है। कैसे भाई, आपके लिए भी फॉरेन करेंसी, आपके लिए भी फॉरेन करेंसी। हमने यहाँ पे पाउंड को थर्ड करेंसी मान लिया है क्योंकि एग्जाम्पल मैंने सेम रखा है। तो देखना पाउंड में जब इनवॉइस बनेगी ना तो ना वो पॉइंट हंड्रेड होगी, ना वो पाउंड वन एट थाउजेंड होगी, वो अपने इक्विवेलेंट टर्म में होगा, क्योंकि परचेजिंग पावर पैरिटी क्या कहता है, इक्विवेलेंट टर्म में सारा क्या रहेगा आपका <coughs> सेम रहेगा। तो बस अब आप इस चीजों को थोड़ा सा लिंक कर लीजिएगा कि आप देखो पाउंड इसको खरीद के देना पड़ेगा और पाउंड ये क्या करेगा बताओ, इसके पास आएंगे ये भी नहीं रख सकता, तो पाउंड इसको क्या करना होगा, बेचना होगा। ये जो बेच रहा होगा ये सस्ता ना हो जाए, क्योंकि लो ना हो जाए इसलिए रिस्क होगा। तो पाउंड सस्ता होने का रिस्क होगा। देखो पाउंड करेंसी डेप्रिसिएट ना हो जाए, ये क्या सोच रहा होगा, मैं तो पाउंड खरीद रहा हूँ, अगर पाउंड खरीदेगा तो रुपी क्वांटिटी ज़्यादा जाएगा, क्योंकि पाउंड जब महंगा होता है तो ये बढ़ता है, और ये बढ़ेगा तो ज़्यादा जाएगा पॉकेट से, तो क्या हो जाएगा बताइए, नुकसान। तो ये इस बात से परेशान होगा कि पाउंड महंगा ना हो जाए, इस बात से परेशान होगा कि पाउंड महंगा ना हो जाए। ये पर्सन जो होगा वो इस बात से परेशान होगा कि पाउंड हमारा सस्ता ना हो जाए। होप यहाँ तक क्लियर है आपका। चलिए, तो ये था आपका ट्रांजेक्शन एक्सपोजर। कंक्लूजन ये होगा कि देखो कोई भी करेंसी जो है ना, कोई भी पार्टी होल्ड नहीं कर सकता। मतलब जब आप मान लीजिए अब आगे जाके कभी भी रिवीजन करना हो तो ये जितने भी पेज हमने अभी डिस्कशन किया है किसी पे नजर डालने की जरूरत नहीं रिवीजन के टाइम पे, आपको बस एक लाइन पे कहाँ पे नजर डालना है बताइए, ये बस नजर डालना। हाँ, लेकिन ये माइंड में एकदम बिल्कुल एबीसीडी जैसे पढ़े हो ना अभी, नींद में भी आपको एबीसीडी याद आ जाता है, वैसे ये चीज जो है ना माइंड में बिल्कुल ब्लड में समा जाना चाहिए जो अभी मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। और ये सब अगर माइंड में रहेगा ना तो एमसीक्यू वाले क्वेश्चंस वगैरह के अंदर ना क्विकली आप डिफाइन कर सकते हो कि कहाँ पे हम कहाँ पे स्टैंड करते हैं। समझ में आ गया बात। कोई भी पार्टी फॉरेन करेंसी होल्ड नहीं करता क्योंकि गवर्नमेंट अलाउ नहीं करता है, ठीक है। एक्सेप्शन है दो case, foreign currency bank account आप ओपन करा लो, बैंक में आप होल्ड कर सकते हो, क्योंकि गवर्नमेंट क्या चाहता है कि हमारे को ये पता हो कि फॉरेन करेंसी की रिजर्व हमारे पास कितना है। अगर बैंक में आपके पास डॉलर करेंसी पड़ा हुआ है तो गवर्नमेंट को पता ही कितना है। आप होल्ड नहीं कर सकते फिजिकली, लेकिन बैंक में आप रख सकते हो। We can hold foreign currency in foreign currency bank account, ठीक है। If question is silent, हम क्या अज्यूम करेंगे, we don't have foreign currency bank account, खत्म। Okay, unless otherwise stated, settlement should be made in invoice currency. क्या मतलब समझ आया? जो सेटलमेंट होगी जिसमें इनवॉइस बनी है ना वही पेमेंट रिसीट होगी, कुछ और करेंसी नहीं हो सकता है। Okay, do not get confuse to identify foreign currency and home currency. मान लीजिए इनवॉइस बना है रूपी करेंसी में, आप ये ढूंढने चले जाते हो कि रूपी फॉरेन करेंसी या होम करेंसी, क्योंकि क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा लैंग्वेज प्रॉब्लम होते हैं। फॉरेक्स की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है रेट में कंफ्यूजन होना और लैंग्वेज को पकड़ना, लैंग्वेज बहुत ज़्यादा ट्विस्ट करता है। समझ में आ गया बात? तो वहाँ क्या होगा, पार्टी को ना क्लियरली लिखता ही नहीं है कौन सी पार्टी है वो।
मिस्टर ए है, मिस्टर मतलब किसको हेज करना है कुछ नहीं बताएगा, सीधा बोल देगा कि invoice currency is rupees one lakh. अब आप खुद डिसाइड कर लो कि मुझे बताओ अगर इनवॉइस वन थाउजेंड वन लाख रुपी है तो मिस्टर इंडिया क्या करेगा यहाँ पे? मिस्टर इंडिया को तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता। If invoice currency is rupees rupee currency which is rupees one lakh amount, तो उसको तो कन्वर्जन कराना ही नहीं है, क्योंकि पेमेंट सेटलमेंट जो होती है इनवॉइस करेंसी में। तो मिस्टर इंडिया को हेज करना है क्या? अभी तो पढ़ा आपने, होम करेंसी को कभी हेज नहीं करते। हेज किसको करते हैं? हेज करने का मतलब हमारे अपने रिस्क को बताना, फॉरेन करेंसी को। तो फॉरेन करेंसी किसके लिए? मिस्टर इंडिया के लिए। तो आपको कुछ बोले या ना बोले, ये क्वेश्चन जो सॉल्व होगी ना वो मिस्टर इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से, सॉरी गलत बोला मैंने, मिस्टर यूएसए के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्यों बताइए? क्योंकि मिस्टर यूएसए को ही रिस्क यहाँ पे हेज करना है। तो ऑब्वियस सी बात है, आपको जो भी थॉट प्रोसेस जनरेट करना है ना किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, <coughs> तब मिस्टर यूएसए के लिए कब रिस्क जनरेट होगा वो आप सोचो अब आप, है ना, कि कौन सी करेंसी महंगा होना, कौन सी करेंसी। लेकिन इसका मतलब ये तो क्लियर हो गया कि जो इनवॉइस करेंसी होगा ना वो हमेशा ही फॉरेन करेंसी होगा। आप बोलोगे क्यों, होम करेंसी भी तो हो सकता है, होम करेंसी के लिए रिस्क ही नहीं है ना। और हम पढ़ क्या रहे, फॉरेन करेंसी का रिस्क मैनेजमेंट। अरे भाई तो रिस्क तो आ जाए तभी तो मैनेज करेंगे। अब जब रिस्क ही नहीं तो मैनेज किस बात का? इसका मतलब ये रुपी करेंसी जो है वो फॉरेन करेंसी ही है। इसलिए मैंने क्या बोला है कि कंफ्यूज मत होइए फॉरेन करेंसी और होम करेंसी को आइडेंटिफाई करने के लिए। Identify invoice currency and conclude that currency is foreign currency, वो है ही फॉरेन करेंसी। आफ्टर that अब वो किसके लिए फॉरेन करेंसी वो देख लो, क्योंकि इनवॉइस करेंसी जो है वो होम करेंसी भी है, लेकिन होम करेंसी जिस पार्टी के लिए है ना उसके लिए कोई रिस्क ही नहीं। ये मैंने बोला है, पहले इनवॉइस करेंसी आइडेंटिफाई करो, that currency is foreign currency conclude कर लो। Now identify the party for whom it is foreign currency and take corrective action for that party only. ठीक है, loss oblique gain currency should be home currency. अब आप सोचो, अभी हमने बोला कि रूपी हमारे लिए क्या है बताइए? नो, होम करेंसी होता तो कुछ करना ही नहीं है। इनवॉइस करेंसी रूपी करेंसी है, इनवॉइस रूपी करेंसी है, तो किसके लिए रिस्क है बताइए? मिस्टर इंडिया के लिए, सॉरी यूएसए के लिए। अरे बार बार इंडिया क्यों आ जा रहे हो? मिस्टर यूएसए के लिए। अब आप मुझे बताइए मिस्टर यूएसए की जो लॉस गेन आएगी वो किस करेंसी में आएगा?
वो कभी भी रूपी करेंसी में लॉस नहीं हो सकता है। क्यों बताइए? Invoice currency rupee, rupee 1 lakh का इनवॉइस है अगर, तो बुक भी किया होगा रुपी 1 लाख के बेसिस पे और रिसीव भी क्या हो रहा होगा उनके पास, रुपी 1 लाख, लेकिन वो रुपी रख नहीं सकता। कन्वर्ट जब कराने जाएगा ना तो रुपी फ्लक्चुएट होगा ना, तो लॉस गेन किस करेंसी में आएगा? डॉलर में। इसका मतलब लॉस गेन करेंसी हमेशा होम करेंसी होता है, इनवॉइस हमेशा फॉरेन करेंसी होता है, और जो अल्टीमेट लॉस गेन आते हैं ना लास्ट में, वो हमेशा होम करेंसी होगा, कभी फॉरेन करेंसी में लॉस गेन हो ही नहीं सकता है। समझ में आ गया? तो एक बेसिक सी चीज थी, ये आपको हमेशा आइडेंटिफाई करके रखना है, ठीक है, कि कभी भी लॉस गेन जो हम कैलकुलेट करते हैं, कोई भी पार्टी फॉरेन करेंसी खरीदने बेचने का लॉस गेन रुपी में आएगा। दिस इज द डॉलर, ये खरीदूंगा बेचूंगा तो भाई इसका लॉस इसी करेंसी में थोड़ा ना होगा, लॉस किस में आएगा बताइए? रुपी करेंसी में। तो हमेशा लॉस गेन होम करेंसी, हमेशा invoice currency is foreign currency, ठीक है। ट्रांसलेशन एक्सपोजर, बैलेंस शीट का value, economic exposure, overall firm का वैल्यू <clears throat> ऑलरेडी हमने बात किया था अभी, क्या बताओ? बिड का मतलब होता है खरीदना, आस्क का मतलब होता है बेचना, दोनों के बीच का डिफरेंस होता है स्प्रेड, है ना। बिड मतलब buying, bid rate is that rate where bank buys currency. मतलब बैंक क्यों बोला हूं मैं, क्योंकि ये बिड रेट हो या आस्क रेट हो, रेट कोट करता है बैंक। आज तक कभी देखा है करेंसी का रेट हम कोट करेंगे? नहीं, रेट कौन कोट करेगा? बैंक। तो बिड और आस्क जो वर्ड यूज होते हैं ना, बाइंग बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से होता है। तो bid rate bank buy a currency, ask rate bank sell a currency, ठीक है। हाँ जी,
सर जो बिड और आस्क रेट है वो बैंक टू बैंक डिफर करता है, वो आरबीआई के थ्रू आता है और वही करता है।
आरबीआई का मिड रेट हमेशा सेम रहेगा पूरे वन डे के लिए, 130 टू 130। आरबीआई ने एक रेट डिसाइड किया, ठीक है। अब आप मुझे बताइए, बैंक वाले जब एक रेट कोट करेगा आपको, तो कहते हैं कि देखो आरबीआई ने कितना रेट दिया है आपको, ये होलसेल रेट ऐसे समझ जाओ 80 का आ गया, तो हम अगर किसी से खरीदे 80 पे तो नुकसान होगा। वो कहते हैं हम आपको खरीदेंगे 79 पे, बैंक वाले। तो बैंक वाले कहते हैं बिड रेट इज कितना बताइए, 79, और आस्क रेट को क्या कर देगा आपको 81। तो इसमें 2 रुपये का क्या रख लिया उसने, स्प्रेड रख लिया, स्प्रेड। आस्क रेट हो गया कितना बताइए, ये था मिड रेट जो कि आरबीआई कोट करते हैं, बैंक वाले एक रेट नीचे कर लेते हैं, एक रेट ऊपर कर लेते हैं, तो ये आपका बिड रेट और ये क्या आ गया बताइए, आस्क रेट। क्लियर यहाँ तक?
मतलब आरबीआई छोटे बैंक को बेचता है और बैंक।
से फिर हम लेते हैं इंटर बैंक
कुछ भी बोलो आप, जैसे इंटरप्रेट कर लो, आप ऐसे समझ जाओ आरबीआई को अगर आज डील करने हैं तो कहते हैं देखो भाई हमारा रेट 80 है।
नहीं मुझे मेरा पोजीशन बताओ मैं कहाँ से
आप कहाँ से सोचोगे, आप कहाँ जाओगे, बैंक में? हाँ, तो ये देखिए, ये था आरबीआई ने रेट कोट किया 80 का, आपके लिए कोई काम का नहीं, भूल जाओ। वो एक रेफरेंस रेट है, वो सिर्फ एक बेस है जो सबको बताता है कि हम यहाँ स्टैंड करते हैं, ठीक है। इस पे डील नहीं होगी कभी, ये डील करने वाले रेट ही नहीं है, ये सिर्फ एक बेंचमार्क है जो सबको एक आइडिया देता है। अब कहते हैं हम गए एसबीआई में, एसबीआई कहते हैं हमारे पास रेट है 79 का और 81 का, क्लियर है? ये मेन है आपका। आरबीआई ने दो रेट कोट कर, सॉरी एसबीआई ने दो रेट कोट कर दिया, दिस इज बिड रेट, क्योंकि आरबीआई सॉरी एसबीआई, एसबीआई कहते हैं कि मैं किसी से डॉलर अगर लूंगा डॉलर, तो मैं जेब से निकालूंगा रुपी कितना बताइए, 79, मतलब मैं 79 पे करूंगा, सस्ता मैं खरीदूंगा तभी तो कम कम पे करेंगे ना। और जब मैं किसी से किसी को डॉलर बेचूंगा तो उनसे मैं 81 लूंगा, तो 81 लूंगा, 79 दूंगा, मतलब दो ट्रांजैक्शन को मिला के दो रुपीज उसका प्रॉफिट है। यानी कि ये जो दुकान खोल के बैठा है ना, ये जो दुकान खोल के बैठा है, for that it is earning two rupee as a profit from exchanging dollar currency. आप एक चीज देखना, मनी एक्सचेंजर जो बैठा होता है उस वो सोचता है कि ज्यादा से जो ज्यादा लोग मेरे पास आए करेंसी कन्वर्ट करने के लिए, क्योंकि वो खरीदता बाई करता है सस्ता, सेल करता है महंगा। ये दुकानदार का रेट होता है, दुकानदार का बाइंग रेट है, आपके लिए सेलिंग रेट है, आपके लिए सेलिंग रेट है ये। चलो एक काम करते हैं, कैलकुलेटर का रेट लेते हैं, थोड़ा सा डॉलर में थोड़ा कम समझ आता है। कैलकुलेटर का रेट 400, 500। ये दुकानदार ने एक रेट कोट करके बैठा हुआ है। दुकानदार क्या कहता है, कैलकुलेटर लेके आओ मैं आपसे खरीदूंगा एट 400 और मैं आपको बेचूंगा 500। मीन्स कैलकुलेटर के दुकानदार क्या कर रहा है यहाँ पे बताइए, 100 रुपीज़ का फायदा कर रहा है। अब आप सोचो, आपके पास कहीं से कैलकुलेटर आया था गिफ्ट में, मान लीजिए मैंने आपको गिफ्ट दिया, 100 कैलकुलेटर गिफ्ट दिया था, <coughs> क्या करोगे आप, बेचोगे? आप किसके पास गए? उस शॉपकीपर के पास, उस स्टेशनरी शॉप के पास गए, आप कैलकुलेटर उनको दे रहे हो, कौन सी रेट अप्लाई होगा? 400। तो आप तो बेचे ना इतने रेट पे, तो ये तो बेचने का रेट हो गया।
मेरे बेचने हमारे भेज नहीं करते।
याद रखना, this rate is bid rate, इसको हम आस्क रेट नहीं बोल सकते। थोड़ा सा इंडस्ट्री में प्रैक्टिस थोड़ा सा अलग तरीके का चल रहा है। जब मैं इंडस्ट्री बोलूँ तो हमारे जैसे और भी कुछ फैकल्टीज वगैरह होंगे, कुछ और भी स्टूडेंट वगैरह होंगे, वो थोड़ा सा ना अलग तरीके से इंटरप्रेट कर रहा होता है। याद रखना, इस रेट को आस्क रेट मत बोलना, ये आस्क रेट नहीं है 400 rupees. 400 rate is always bid rate, क्योंकि सबसे पहली बात रेट आपने कोट किया है क्या? किसने कोट किया है? स्टेशनरी वाले ने। तो जिसने रेट कोट किया है वो उसके नजरिए से ही बिड आस्क बनेंगे। हम क्या बोलते हैं, customer sells, customer sells commodity at bid rate. Rate हमेशा वो बिड ही रहेगा 400, ये 500 हमेशा आस्क ही रहेगा। हम क्या बोलेंगे, customer sells commodity at bid and buy commodity at ask. तो मैं बाई कर रहा हूं आस्क पे, मतलब आस्क रेट बाइंग रेट नहीं हो जाता है। आस्क का मतलब हमेशा होता है सेल। समझ में आ गया बात? This rate is always ask rate, this is bid rate. इसको हमेशा बिड ही बोलेंगे, इसको कभी आस्क मत बोलने लग जाना कि मैं बेच रहा हूं तो ये आस्क बन गया, नहीं, वो बोलना तरीका गलत है। This rate is bid rate, this rate is ask rate always, but customer sells at bid rate, customer buys at ask rate, but shopkeeper, stationery shop, दुकानदार बाई करता है बिड पे, सेल करता है आस्क पे, और इन दोनों के बीच के जो डिफरेंस है, that differential amount is spread, and spread is profit या मार्जिन। मार्जिन वर्ड यूज नहीं करेंगे क्योंकि मार्जिन थोड़ा अलग टर्म्स में यूज करते हैं हम लोग, ठीक है। अभी हम इसको स्प्रेड यूज करेंगे। स्प्रेड, स्प्रेड जो है ये प्रॉफिट है बिजनेसमैन का, बिजनेसमैन का जो कर रहा है वो बैंक का, बिल्कुल सही। यहाँ हमारे रेट कोट करके देंगे बैंक या फॉरेक्स डीलर, तो उसका वो प्रॉफिट होगा। <clears throat> हमेशा हम बोलेंगे आस्क रेट वो रेट है जहां बैंक सेल करता है, स्प्रेड इज डिफरेंस। अब यहाँ क्या होता है, कभी-कभी स्प्रेड ना परसेंटेज में निकाला जाता है, तो बिड रेट को मैं बेस बना के निकालूं या आस्क रेट को बेस बना के, कुछ भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। कभी इंस्टीट्यूट बिड रेट को बेस बना के स्प्रेड परसेंटेज निकाल लेते हैं, कभी आस्क रेट, खास करके सीएमए में यहाँ पे जो होते हैं ना, सीएमए इंस्टीट्यूट ने ये एमसीक्यू में कितने बार ये क्वेश्चन डाल रखा है, है ना। तो एक बार शायद आस्क रेट डाल दिया, ज्यादातर टाइम बिड रेट डालता है। आप मुझे बताइए, सेल पे परसेंटेज प्रॉफिट निकालना लॉजिकल या कॉस्ट पे परसेंटेज प्रॉफिट निकालना लॉजिकल?
कल सेल।
क्यों, किस लॉजिक से? मैं लॉजिकल बात, मैं जो प्रैक्टिस यूज करते वो छोड़ दो। नॉर्मली जो हम कहते हैं कि अच्छा मेरा इतना मार्जिन है, वो इसलिए कहना चाहते हैं क्योंकि हम अगर सौ रुपये में बेच रहे हैं ना तो लोगों को सौ रुपये दिख रहा होता है। हम जब कोई सामान बेच रहे हैं हंड्रेड रुपीज़ पे तो सबको हंड्रेड रुपीज़ दिख रहा होता है, कॉस्ट किसी को दिखता नहीं है, वो सिर्फ एक को पता होता है, किसको, जो खरीद रखा है। इसलिए नॉर्मली हम जब भी कभी बोलते हैं ना तो लोगों को बोलते हैं कि देखो हम बीस परसेंट मार्जिन पे काम करते हैं, तो ये होता है, ये नॉर्मली कॉमन प्रैक्टिस है। लेकिन जब लॉजिक की बात करेंगे तो परसेंटेज की कैलकुलेशन की कोई लॉजिक नहीं होता है। आप बेस बदल दो, परसेंटेज क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। मैं आपको बोलूँ कि मान लीजिए S F M, A F M में आपका ये SFM में आपके जो मार्क्स है ना <clears throat> वो एटी आ गए, ये कितना परसेंट है मैं बोलूँ <clears throat> तो पहले ये पूछना पड़ेगा ना किसके रेस्पेक्ट में पूछ रहे हो आप, पूरे ग्रुप के रेस्पेक्ट में पूछ रहे हो, दोनों ग्रुप के रेस्पेक्ट में पूछ रहे, या सिर्फ एक पेपर के रेस्पेक्ट में पूछ रहे। अब मैं बोलूँ <clears throat> कि it is eighty percent, it is eighty percent in respect to one paper, it is eighty divided by three hundred multiply by hundred, it is twenty six percent in respect to group one, हाँ जिसका तीन पेपर है उसके लिए। अब सीएमए वाले का तो चार पेपर है तो, तो आठ सौ के रेस्पेक्ट में निकालेगा तो आठ सौ के रेस्पेक्ट में वैसे हो जाएगा। फिर eighty divided by four hundred, हाँ eighty divided by four hundred multiply hundred, फिर वो अपने आप को ट्वेंटी परसेंट बोलेगा, है ना। और मान लीजिए बोथ ग्रुप के रेस्पेक्ट में पूछूं तो eighty divided by six hundred C A वालों के लिए, और वो अपना एट हंड्रेड के वजह वो बोलेगा कि थर्टीन परसेंट है हमारा ग्रुप, बोथ ग्रुप के रेस्पेक्ट में। अब मुझे बताइए कौन लॉजिकल है इसमें? एक परसेंटेज की कैलकुलेशन है ये, ठीक है। तो कॉस्ट की परसेंटेज अलग आएगा, सेल की परसेंटेज अलग है। हाँ कॉमनली जो यूज करते हैं लोग किस पे, सेल पे, ये सही है। <clears throat> लेकिन इंस्टीट्यूट यहाँ पे कॉमनली जो कैलकुलेट करते हो किस पे, बिड रेट पे, क्योंकि ये है कि बाइंग रेट एक है सेलिंग रेट, तो कहते हैं बाइंग रेट पे परसेंटेज निकाल लेंगे, एक सेलिंग रेट पे निकालते। इस छोटी सी बात में ज्यादा कंफ्यूज मत होइए आप लोग, ठीक है। ये छोटा सा चीज है, हमेशा बोलता हूँ दोनों दे के आना, अगर पूछ देना दोनों लेके आओ। वैसे ये सिर्फ एमसीक्यू में आता है, ठीक है। अब एमसीक्यू में आएगा तो आपको पहले से पता है, ऐसा तो करेगा नहीं कि वो ये भी दे दे और ये भी दे दे, ऐसा तो नहीं होने वाला है, ठीक है। अब बोलेगा हो जाए तो, तो वहां पे जो दिमाग काम करे कर लो, ठीक है। फिर बिड रेट को बना लो, फिर क्या कर सकते हो। बहुत बार क्या होता है हम लोग जानबूझ के ना अपने आप को परेशान कर रहे होते हैं, हमेशा वही चीज सोचेंगे जो नहीं होने वाला है, है ना। और उससे क्या होता है, एक माइंड में थोड़ा सा निगेटिव थॉट प्रोसेस शुरू होते हैं, और जब अंदर से आपका निगेटिव आना शुरू हुआ तो आपके सबकॉन्शियस माइंड में वो निगेटिव चीज जब एक्टिवेट होगा तो फिर अंदर से कॉन्फिडेंस लूज होता है। कॉन्फिडेंस जो होते हैं ना हमेशा सबकॉन्शियस माइंड से आते हैं। इसलिए आप लोग देखते होंगे बहुत बार डॉक्टर्स वगैरह कहते हैं कि हमेशा सात रात में सोने से पहले जो एक साइकेट्री वगैरह होते हैं, जो खास करके मेंटल जो इलाज करते हैं, उन लोग कहते हैं कि रात के टाइम पे क्या करना चाहिए आपको, अफर्मेशन, पॉजिटिव अफर्मेशन के साथ सो आप, है ना, ताकि बार बार आप अच्छे चीज पॉजिटिव चीज सोच के सोइए, तो उससे क्या होगा, आपकी सबकॉन्शियस माइंड में जो है ना पॉजिटिवली एक्टिवेट हो जाएगा, तो हमेशा आपकी थॉट प्रोसेस क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और इसको थोड़ा देर के लिए आप सोचोगे भी नहीं तो आपको सही महसूस होगा। रिजल्ट आने से पहले हर दिन आपके सपने में रिजल्ट आ रहा होता है। क्यों पता है? क्योंकि आपके दिमाग में थॉट प्रोसेस वही चल रहा होता है, रिजल्ट आ रहे, ये आ रहे, अच्छा हो गया, रैंक आ गए, फेल हो गए। कभी एग्जाम होने वाला होता है, हमेशा थॉट वो सपने आ रहे होते, हम जा रहे थे, लेट हो गए, <laughs> है ना जी, क्या कहते हैं, गाड़ी गा, क्या कहते हैं, ऑटो ही नहीं मिला, मेट्रो लेट हो गए, मैं गलती से लेट हो गया, कैलकुलेटर छूट गया, इस तरीके के सपने आ रहे होते। अभी नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा, वो सिर्फ तब टाइम पे आता है। वो आपको पता है वो सारे किसकी कमाल है, सबकॉन्शियस माइंड की, क्योंकि हम जो चीज़ बार बार माइंड में रिकॉल कर रहे होते हैं ना, वो चीज़ हो जाती है। इसीलिए हमेशा पॉजिटिव अफर्मेशन रखिए। अरे मान लो 120 मार्क्स की पेपर है, <clears throat> 20 मार्क्स बुरा हो रहा है, अरे 30 मार्क्स बुरा हो जाए, 40 मार्क्स बुरा हो जाए, तब भी हम कहाँ स्टैंड करते हैं पता है, 80 मार्क्स पे स्टैंड करते हैं। और अगर आपने सही से 80 मार्क्स सॉल्व कर दिया ना, 80 आएगा, कहीं नहीं जाने वाला है। आपकी अगर कैलकुलेशन वगैरह मिस्टेक नहीं हुआ है ना, 80 के 80 आते हैं। बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल है, बट होता है क्या, वो एग्जाम्पल आप देख नहीं पाते हो, आपको सिर्फ दिखता क्या है वो निगेटिव जो वो चीज़ है ना, क्योंकि निगेटिव ज़्यादा सर्कुलेट होता है। समझ में आ गया बात? पॉजिटिवली को सर्कुलेट होने, पॉजिटिव चीज़ों को सर्कुलेट होने में टाइम लगता है, तो वो सब चीज़ है। हमेशा पॉजिटिव सोचो कि नहीं आएगा, नहीं आता है, आज तक नहीं होता, अब क्यों होगा, और होगा तो ठीक है, एक मार्क्स चला गया मेरा, कुछ भी ऊपर वाले का नाम लेके इसको टिक कर देंगे, इसको टिक कर देंगे, किसी को भी कर दो, तो दोनों आ गया तो क्या करोगे आप? अब तो वहां पे क्या है, ओ एम आर सीट में तो सर्कल कर, एक तो सिलेक्ट करना ही पड़ेगा। यहाँ तो ऐसा कोई लिखने का चॉइस तो है ही नहीं कि भाई लिख दो, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। अब बात समझ रहे हो मेरे का? क्योंकि वो, वो अब एमसी, क्योंकि अब तो अब एमसीक्यू सबको आने वाला है, और हो सकता है छोटा भी एमसीक्यू हो, हो सकता है बड़ा भी एमसीक्यू हो। बड़ा एमसीक्यू में परेशान होने की जरूरत नहीं आपको, क्योंकि सैंपल पेपर आ चुका है, ठीक है। उसमें से 4 दिया है सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यू, उसमें हमने डील भी कर लिया, अभी अमेंडमेंट बैच में मैंने उसको दिखा भी दिया था कैसे क्वेश्चन है, चलो आप लोग को भी मैं कर लूंगा, नहीं तो मैं सोच रहा हूँ उसका अलग से वीडियो बना दूंगा, इसमें क्यों हम बहस करें, है ना। वो अभी 81 एमसीक्यू दिया था छोटे छोटे, एक एक मार्क्स दो दो मार्क्स वाले, जिसमें छोटे से लाइन होंगे, छोटे से एमसीक्यू सेलेक्ट करो। और 4 क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने किया था बड़े वाले सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यू, जिसमें क्या कर लिया, एक बड़ा सा केस दे दिए और उसमें 4 एमसीक्यू डाल दिए, ये क्या होगा, ये क्या होगा, वो क्या होगा। तो ये थोड़ा सा लगता था पहले से कि डिफिकल्ट बनेंगे, वो कोई डिफिकल्ट नहीं बनने वाला, वो और आसान बनने वाला है। इसी में से उठाया है क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन उठाया है। पहले 4 पॉइंट होते थे, अब वो 4 पॉइंट का आपका आंसर निकालना पड़ता था, अब वो क्या कर रहे हैं, आंसर के उसने 4 पॉइंट दे दिया अब कि भाई देखो पहला पॉइंट का 4 पॉइंट है, अब बताओ कौन सी सिलेक्टेड ज्यादा बेटर है।
क्योंकि आपको पहले से पता है कि आप कहाँ स्टैंड करते हो, कितना मार्क्स मिलने वाले कंफर्म है आपका, तो ये तो ज्यादा बेटर है। समझ में आ गया? तो मुझे तो लगता है अगर ऐसे एमसीक्यू, वो बड़े वाले एमसीक्यू, पहले तो लग रहा था कि बड़े एमसीक्यू, बड़े सॉरी बड़े केस डाल के उसके अंदर एमसीक्यू डाले तो थोड़ा सा डिफिकल्ट बनने वाला है, लेकिन जिस तरीके के सैंपल क्वेश्चन दिया है ना उसने, वो पुराने क्वेश्चन को उठाया है, वैल्यू तक नहीं चेंज किया है। तो जब अभी उसको एमसीक्यू बनाने का टाइम ने भी फुर्सत में है, तो अभी इंस्टीट्यूट के पास अगर टाइम नहीं है केस बनाने की, तो एग्जाम में केस बन जाए इसकी क्या गारंटी है? और हो सकता है एक केस बन जाए, एक केस दे दे बड़ा सा नया हो, और बाकी केस क्या रहेगा आपका?
एग्जाम होता है उसमें दो केस आते हैं बाकी सारे छोटे छोटे आते हैं।
अच्छा, दो केस होते हैं बाकी छोटे छोटे होते हैं, ऐसे ही करेगा। थर्टी मार्क्स का एमसीक्यू डालना है उसको, एक केस डाल देगा बड़ा सा फिफ्टीन मार्क्स का, और बाकी छोटे छोटे कर देंगे फिफ्टीन मार्क्स।
दो दो केस होते हैं चार क्वेश्चन।
नहीं नहीं, केस डालेगा एक बड़ा सा, उसके अंदर चार छोटे छोटे पॉइंट डालेंगे, समझ में आ गया? पांच डाल देंगे दो दो मार्क्स के, बट केस कितना रहेगा आपका? एक। तो जैसे हमारा क्वेश्चंस होते हैं, बड़े क्वेश्चन डालेंगे उसके चार पॉइंट है, तो चार पॉइंट मतलब चार आपका एमसीक्यू बन गया एक केस पे, और अब छोटा क्या बनेगा, छोटे छोटे। तो ये आसान बनने वाला है। मुझे तो पहले लग रहा था कि शायद आपको परेशान करेगा, थियरी पेपर में जरूर ये डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि उसमें कौन सी पॉइंट कहाँ से कैसे आ जाएगा दूसरी बात है, लेकिन न्यूमेरिकल पेपर के लिए आपके लिए एक आप समझ के चलना, थर्टी मार्क्स में से ट्वेंटी फाइव तो कहीं नहीं जा रहे, हंड्रेड परसेंट में लिख के दो, कहीं नहीं जा रहे एमसीक्यू। समझ में आ गया? इसका मतलब एग्जाम्पन लाना है ना तो सिक्सटी माइनस ट्वेंटी फाइव कर दो, क्योंकि मैंने पाँच मार्क्स में रख रहा हूँ इसलिए, क्योंकि थियरी अगर डालेगा एमसीक्यू में थियरी मुश्किल बन सकता है भाई। इतने मोटे बुक में से कौन सी लाइन को उठा के डाल दोगे पता नहीं चल पाता है कभी, बहुत बार। तो एमसीक्यू वाले जो डिफिकल्ट वो एमसीक्यू बनेगा ना थियरी वाले, वो डिफिकल्ट बनने वाले। मतलब थर्टी फाइव मार्क्स एक्स्ट्रा ले आओ न्यूमेरिकल पेपर से, आपका क्या हो गया बताइए, न्यूमेरिकल पोर्शन से आपका एग्जाम्पन कंफर्म मैं जो लग रहा है, ठीक है। चलो कोई नहीं, वापस आते हैं। तो वो जब छोटे छोटे एमसीक्यू पूछेगा ना, तो उसमें चॉइस आपके पास ये टिक करने का है, लिखने का ऑप्शन नहीं होगा। तो ये भी आ रहे, ये भी दे दिया, मान लो गलती, आप बहुत निगेटिव सोच रहे हो, निगेटिव डाल दिया मैंने, कोई बात नहीं, ऊपर वाले का नाम लेंगे, <clears throat> किसी को भी टिक कर देंगे, नहीं देगा मार्क्स, कितना चला गया बताओ, दो मार्क्स नहीं मिलेगा तो नहीं मिलेगा, क्या हो गया हमारे को। <clears throat> ये निकाल के दे रखा है। अब आते वन वे कोट, हमने बताया ना जो आरबीआई ने कोट किया था क्या था बताइएगा, वन वे, <clears throat> एक रेट दे देता है वन वे, जिसमें बाइंग रेट और सेलिंग रेट दोनों सेम होता है। समझ में आ गया बात? बाइंग और सेलिंग दोनों सेम ही है। आरबीआई ने बोला कि 81 का रेट है, 80 का रेट है, तो बाइंग भी वही है, सेलिंग भी वही है। समझ में आ गया? ये सिर्फ एक इमेजिनरी होता है, ये, ये सिर्फ नोशनल रेट होता है, इस पर कभी डील नहीं होता है। वन वे रेट जो होता है ना, आपको सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए मिलेगा, रियल लाइफ में कभी भी वन वे कोट यूज नहीं होता है, इसको सिंगल रेट कोट बोलते हैं।
ये रेट टू ए कोड क्या हो गया बताइए, बिड अलग आस्क अलग। कॉमन प्रैक्टिस है। पहले हम लोग क्या लिखते हैं पता है, पहला रेट जो होता है बिड होता है, दूसरा रेट आस्क होता है। समझ में आ गया? यानी कि आपको हमेशा इस तरीके के फॉर्मेट में लिखा हुआ रेट मिलेंगे। अब मैं आपको बता दूं, <laughs> एक बार ना इंस्टीट्यूट ने, एक बार इंस्टीट्यूट ने, अभी भी वो स्टडी मैट में अवेलेबल है, इसकी कहानी बताता हूँ पहले आपको। आईसीआई कहीं पे होगा, I other reference rate, I wrongly quoted this rate. <clears throat> ये देखो, ये अभी के स्टडी मैट में भी ये कोई रेट है, इस तरीके से रेट कोट करके दिया है। देखो ध्यान से, क्या है देखा आपने पहले से,
आस्क रेट पहले
और बिड रेट, ठीक है। मैं आज से तीन, थ्री टू फोर मंथ पहले बोर्ड ऑफ स्टडीज़ में जो अभी डिप्टी डायरेक्टर जो है वो आपका क्या कहते हैं आशीष गुप्ता जी, उनसे मिलने गया था इसी सब चीज़ों को डिस्कशन करने के लिए, ठीक है। <clears throat> खास करके ये जब अभी इससे पिछले बैच में, पिछले अटेम्प्ट में जब आ, वो श्रेया चावला, श्रेया चावला जब वो 85 मार्क्स लेके आए थे, जो हाईएस्ट मार्क्स थे, तो वो हमारे सेंट्रल काउंसिल मेंबर के लड़की है, ठीक है। तो वो पहले फेल हो चुकी थी आसान पेपर में, तब वो राज चावला सर ने मेरे से बोला कि बिटिया को थोड़ा सा गाइड कर दो, तो इस जैसे अभी के बैच चल रहे नहीं एग्जाम ओरिएंटेड, एग्जैक्टली उस टाइम एग्जाम से पहले ऐसे शुरू किया था। तो वो बोलती है कि नहीं सर मैं यहीं आके पढ़ूंगा क्योंकि घर पे पढ़ाई नहीं हो पा रही है, मैंने बहुत पढ़ के देख लिया, हम क्लास में आके पढ़ेंगे। तो पढ़े तो उनको अच्छा मार्क्स आ गए, तो बहुत अच्छे मार्क्स आए तो बहुत खुश, तो बार बार बोलते रहते थे मुझे। तो गए थे एक बार मिलने, तो बोला कि बताओ कैसे हेल्प कर सकता हूँ। बोला कि करेक्शन वगैरह करा दो, बच्चे बहुत परेशान हैं, इतने सारे मिस्टेक्स है, पचास साठ क्वेश्चन में डिस्प्यूट मिलता है। कहते रुको अभी कराता हूँ, ठीक है। तो उसने इमीडिएट उसी टाइम फ़ोन लगाया उनको, आशीष गुप्ता जी को। बोलते हैं हाँ मैंने इनको तो बोला हुआ था पहले भी, मतलब मुझे मेरे को कॉल पहले आ रखा था उनका, और एक बार कभी मिले हुए थे जब इलेक्शन पे ना, लॉकडाउन के बाद इलेक्शन हुई थी आईसीआई का, तो गालिब, गालिब में जब इलेक्शन थी ना तो उस टाइम पे मैं गया था। तो जब मैंने जैसे ही नाम, उस टाइम सब लोग मास्क पहन के जाते थे क्योंकि वो तो कोरोना का टाइम था, लॉकडाउन के जस्ट बाद इलेक्शन हो रही थी, तो मैंने मास्क पहने हुए थे, बोला कि अपना अटेंडेंस लगा रहे थे, वहाँ पर वही बैठे हुए थे, आशीष गुप्ता जी बैठे हुए थे। तो मैं, मैंने बोला नागेंद्र साहब आप SFM पढ़ाते हो ना? बोला हाँ। कहते मास्क उतारो, मास्क उतारा। कहते आपको याद है मैंने एक बार कॉल किया था आपको इंस्टीट्यूट को पढ़ाने के लिए, तो आपने बोला था कि मेरा बैच चल रहा है मॉर्निंग भी और इवनिंग भी, तो नहीं कर पाऊंगा। बोला हाँ हाँ मैंने ही कॉल किया था आपको। बोला अच्छा। तो उस टाइम भी मैंने उनको बोला था बहुत सारे करेक्शन ठीक करा दो, क्योंकि वो उस टाइम से अभी तक वहीं पे है। तो उन्होंने मुझे वो दिए, क्या कहते हैं, कार्ड दिए। मैं उस टाइम नंबर सेव नहीं किया और उसके थ्री टू फोर डेज़ के अंदर ही ना मेरा वॉलेट खो गया था। खास करके हुआ क्या था, मैं जब बैठता हूँ ना ड्राइव करते टाइम तो थोड़ा सा वॉलेट हैवी हो जाते तो मैं खोल के ना सीट पे रख लेता हूँ, वॉलेट को सीट पे रख लेते। उतरे ना तो वो सीट से गिर गया, ठीक है। और बाद में पता चला मुझे, बहुत बार होते है, मोबाइल के साथ भी एक दो बार हो रखा था। तो अब मैं कभी भी जैसे बैठे ना तो सामने नहीं रखता मैं, क्योंकि वो आदत हो जाती थी सामने रखने की, और उतरे तो सीट से क्या हो गया, गिर गया। उसकी नंबर खो गए, उसके बाद मेरे पास नंबर नहीं था। जैसे आशीष कर सॉरी वो उन्होंने कॉल किया ना, राजा राज चावला सर ने उनको, कहते इनको तो मैंने इलेक्शन में दिया था वो विजिटिंग कार्ड, उन्होंने मेरे को कॉल ही नहीं किया। तब मैंने बोला उनको कि मेरे को खो गए और उसके बाद मेरे को नंबर मिला नहीं और इसीलिए मैं आपसे कांटेक्ट नहीं कर पाए, है ना। तो बोला कि खैर नहीं, कोई बात नहीं, आ जाओ। मैंने कहा अगले ही दिन मिलने गए थे, पूरे पाँच घंटे बैठे उनके साथ, सारे क्वेश्चंस वगैरह डिस्कशन किए। ये भी पॉइंट मैंने उनके सामने रखा था कि ये सब तो करेक्शन करा दीजिए। कहते हैं क्यों, ये तो ठीक है ना, ये तो बच्चे को हम जानबूझ के मिस्टेक कराने के लिए कर रहे हैं, इसको नहीं करेंगे करेक्शन। इसका मतलब ये हो गया कि वो पहले से माइंडसेट बना के बैठा हुआ है कि ये सब चीज़ जो है वो लॉजिकली सोचे ना बच्चे अपना। उनका ये कहना था कि बच्चे लॉजिकली सोचे, ये हम, ये हमारा मिस्टेक नहीं है। मैंने क्या लिखा है देखो, ICAI wrongly quoted ask rate first and first rate is, मतलब आस्क रेट को पहले लिख दिया है। कैसे देखो आप, ये रेट बड़ा है कि नहीं है, ये रेट क्या है बताइए, छोटा है। तो मैंने उनको ये बोला कि अभी तक पूरे हिस्ट्री में, आईसीआई की हिस्ट्री में सिर्फ यही एक यहाँ पे ऐसे लिखा हुआ है, नहीं तो हर जगह पे आपको छोटा रेट पहले मिलेगा, बड़ा रेट बाद में मिलेगा। तो उनका क्या कहना है कि नहीं, जब इस तरीके के डिस्प्यूट अगर आ जाए तो बच्चे को लॉजिकली सोचना है कि एक चीज बताओ, लॉजिक क्या कहता है, छोटा रेट पे बैंक खरीदेगा, बड़े रेट पे क्या करेगा वो बेचेगा। अब अगर गलती से उन्होंने इसको मान लिया आज तो उनकी दिक्कत है। तो फिर मैंने बोला कि इसका मतलब ये करेक्शन नहीं होगी, कहते नहीं ये ऐसे ही रहेगा, मतलब इसमें कोई हमारा मिस्टेक नहीं है, हमने जानबूझ के क्या करा हुआ है। तो मतलब फिर आगे के क्वेश्चन में भी डालने वाले, वो कहते वो देख लेंगे मूड कैसा बनता है। यानी कि इसका मतलब क्या हो गया कि एग्जाम में आपके ऐसे क्वेश्चंस आने वाले नहीं आने वाले हैं, वो उनके मूड पर डिपेंड करता है कैसा होने वाला है। यानी कि इसका मतलब ये नजर में है लेकिन ये करेक्शन नहीं होने वाला है, इतना तो क्लियर है, ठीक है।
फॉरवर्ड रेट अगर दिया रहता है वो वो भी
फॉरवर्ड पे भी बाद में बात करेंगे, ठीक है, फॉरवर्ड को थोड़ा देर बाद आते हैं, लेकिन कुछ भी रेट हो जाए, बिड पहले आपको छोटा मिलेगा, आज आपको बाद में मिलेगा, कहीं पे भी, चाहे स्पॉट हो चाहे फॉरवर्ड हो, ठीक है। फॉरवर्ड पे जब आएंगे तब बात करेंगे, अभी हम जहां पे वहीं पे थोड़ा देर रिस्ट्रिक्ट रहे। तो ये देखो मैंने लिख के दिया कि ऐसे नॉर्मली लिखा जाता है, sometimes we may find exchange rate quoted in wrong way. अब इसको रॉन्ग वे बोलो या ना बोलो, इंटेंशनली बोलो, रॉन्ग वे बोलो, इसमें क्या करते हैं, ये रेट कोट करके दे दिया है। देखो आईसीआई स्टडी मैट इलस्ट्रेशन सेवन में, वो जो हमने यहाँ पे आपको रखा है नहीं है, ये जो अभी दिखा रहा था ये इलस्ट्रेशन सेवन है इंस्टीट्यूट का स्टडी मैट के अंदर, ठीक है। वहां पे देखो यही रेट है sixty two point seven two to sixty two point six eight, तो ये देखो sixty two point seven two sixty two point six eight यहाँ पे किया हुआ है। In this case take higher rate as ask rate, इसको आपको क्या करना है, आस्क अज्यूम करना है, और इसको क्या अज्यूम करना है बताइए, बिड। इसका मतलब एग्जाम में जब भी क्वेश्चन रेट, रेट अप्लाई कर रहे होते हो, नजर डालना छोटे बड़े के सीक्वेंस में है या नहीं है, नहीं तो आपको बता दूं अगर इसको गलती से आपने आस्क रेट मान लिया, पूरे क्वेश्चन सॉल्व कर लो, लास्ट में आपको क्या दिखेगा, लड्डू।
आप बोलोगे सब कुछ क्या स्टेप मार्किंग कहाँ गई? इंस्टीट्यूट की स्टेप मार्किंग जो है ना कुछ और है। इंस्टीट्यूट के स्टेप मार्किंग का मतलब होता है कि लास्ट की जो रिजल्ट है ना आपकी करेक्ट होनी चाहिए। आप सब कुछ सही कर लो, प्रोसेस सही कर लो, उसका मार्क्स नहीं है। प्रोसेस के साथ साथ कैलकुलेशन सही होने के साथ साथ लास्ट की रिजल्ट क्या होना चाहिए, सेम। इसका मतलब ये नहीं है कि रिजल्ट आपके एग्जैक्टली सजेस्टेड से मैच होना चाहिए, नो, ऐसा नहीं है। वो बिल्कुल स्ट्रिक्टली मैंने बोला कि इतने सारे जो राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस होता है उसमें मार्क्स कट कर लेते हो। स्ट्रांगली सीधा इन्होंने बोला कि कोई मुझे दिखा दे राउंडिंग ऑफ में मैंने मार्क्स कट किया हुआ है, ठीक है, एक दो को छोड़ के। मैनुअल एरर हर जगह होता है, हमेशा एक्सेप्ट करता है वो कि मैनुअल एरर हो जाते। आप भी आज अगर आंसर शीट चेक कर, आपसे खुद मैनुअल एरर हो जाएगा। हम भी कहते हैं, आज भी मैं टेस्ट पे चेक करता हूँ, हमसे भी हो जाता है, लेकिन वो पाँच सात मार्क्स की मैनुअल एरर होता है, ठीक है। और उसी पाँच सात पॉइंट को लेके क्या कर रहे होते लोग, पूरा का पूरा इशू क्रिएट कर रखा होता है, है ना। तो वो चीज़ है, नहीं तो उसका मानना है कि राउंडिंग ऑफ मार्क्स कट नहीं करते। और इसीलिए आज के डेट पे देखना, रिसेंट सॉल्यूशन के अंदर इंस्टीट्यूट कितना इंप्रूवमेंट किया है, हर क्वेश्चन की दो दो तीन तीन आंसर दे रही। रिसेंट में आप चेक करना, रिसेंट एक दो साल की जो अगर सजेस्टेड देखो, आरटीपी देखो, एमटीपी देखो, हर एक क्वेश्चन के तीन तीन चार चार ऑल्टरनेटिव दे रहे। और वही यही कह रहा था कि इसीलिए देखिए हम इतना इंप्रूव कर रहे हैं कि बच्चे को अब मैं सजेस्टेड में भी क्या कर रहा हूँ, दो दो तीन तीन अल्टरनेटिव से सॉल्यूशन दे रहा हूँ कि आप ये करो तब भी मार्क्स मिलेंगे, ये करो तब भी मिलेंगे, ये करो तब भी मिलो। हाँ, हम स्ट्रिक्ट कहाँ हो जाते हैं, जहां पे लिख के दे देते हैं कि यही करना है। तो आप मुझे बताओ, एक प्रोफेशनल बनने जा रहे हो, आपको क्लाइंट ने बोला कि मुझे ऐसे काम करना है, और फिर भी आप अपना वहां पे दिमाग चलाए जा रहे हो, तो क्लाइंट आपके पास रहने वाला नहीं है। समझ में आ गया बात? तो उनका क्या मानना है कि हम स्ट्रिक्ट तब होते हैं जब हम क्वेश्चन में स्पेसिफाई करते हैं। जब क्वेश्चन में स्पेसिफाई नहीं करते हैं तो हम कभी भी स्ट्रिक्ट नहीं रहते। बट लोगों ने क्या कर रखा है, अब निगेटिविटी पैदा कर रखा है, तो अब क्या करेंगे, हम कुछ नहीं कर सकते। फिर बोलते हैं कि उसमें आप लोगों का भी थोड़ा सा रोल है। बोला नहीं, हमारा रोल नहीं है, हम तो हमेशा कहते हैं कि पाँच दस मार्क्स का स्टैंडर्ड डेविएशन है, उसको इग्नोर करके चलो, मैनुअल एरर हमेशा आता है। हाँ, अब जहां पे बिल्कुल गलत हो आप, तो वहां पे इंप्रूवमेंट की चांसेस बनती है। तो कहते हैं हाँ दिखाओ ना, तो बोला आया हो तो इसीलिए आया हूँ, तो दिखाया, बहुत सारे बताऊंगा जहां जहां क्वेश्चंस वगैरह है उस पर उनका क्या रिप्लाई था, कहाँ पे फीडबैक था। बहुत सारे जगह पे वो कन्विंस हुए, ठीक है, तो हो सकता है आगे वो करेक्शन आपको मिलेंगे भी। बहुत सारे जगह पे वो कन्विंस नहीं हुए तो वो चीज़ आपका करेक्शन नहीं भी होंगे। तो जहाँ पे कन्विंस हो गए, तो जहाँ पे कन्विंस नहीं हुए तो उतना मैं बता सकता हूँ, बाकी करेक्शन होगा नहीं होगा वो सब चीज़ जो है वो आपको कोई नहीं जानता है। समझ में आ गया बात? <clears throat> आइए वापस पिप, एक काम करते हैं, हम लोग तो दस तक पढ़ने जा रहे हैं ना, दस तक पढ़ेंगे ना, फिर ठीक है, तो पाँच सात मिनट का ब्रेक ले लेके पढ़े ना तो ज़्यादा बेटर रहते हैं, थोड़ा सा एटलीस्ट थोड़ा सा रिलैक्सेशन हो जाते हैं। तो फाइव टू सेवन मिनट तो नहीं, दस मिनट हो ही जाते, तो टेन मिनट्स का ब्रेक ले लो।
चलिए एक का भी थोड़ा सा इनका जैसे डाउट था कि लास्ट क्लास में हमने आ, कुछ बात कर रहे थे कि जब गूगल पे सर्च कर रहे थे इस तरीके से यूएसडी आईएनआर, तो वो दिख रहा था 81 के 82 के अराउंड, है ना। तो इनका कहना है हमने तो अभी तक पढ़ा था, आ, थोड़ा बहुत पढ़े होंगे पहले से, तो उनका कहना है कि ये तो वन होता है, वन रुपी का रेट होता है। हाँ, वन रुपी का रेट होता है या नहीं होता है, वो इंटरप्रिटेशन मैंने यहाँ पे करा रखा है, ये पेज नंबर 1.43 पे मिलेंगे आपको। तो उसको डाउट को होल्ड करिए। मैंने <clears throat> उस टाइम भी आपको ये बोला था कि आप बस देख लो कि ऑफिशियली क्या चल रहा है, ठीक है, और तब जाके आप अपने बुक पे चेक करना, क्योंकि हम क्वेश्चन पे जब पहुंचेंगे तब उस बात का डिस्कशन करेंगे। वहाँ पे क्या होगा, थोड़ा सा डिफरेंट चीज़ मिलेगा आपको। इस बातों को लेके भी मैंने ये बात रखा था, ये भी मैंने चीज़ उनके सामने रखा था जब मैं बोर्ड ऑफ स्टडीज़ में गए थे कि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है, क्योंकि आप कभी ले लेते हो, देखो यहाँ पे इस तरीके का क्वेश्चन की सिचुएशन मिलेगी, ऐसे लिखा हुआ है, ये क्या बोलेगा डॉलर वन, देखो वन किसके साथ लगा दिया, इसके साथ। और आपको याद होगा जब मैं गूगल पे सर्च कर रहा था तो इसके साथ वन था, याद आ रहा है कुछ? ये देखो पर डॉलर, यानी कि यहाँ पे डॉलर वन का है, ये तो बड़ी मुश्किल है। ये कह रहा है वन डॉलर का रेट है और ये कह रहा है बताइए ये वन डॉलर का रेट है, ऐसे कैसे हो गया? एक बार आप पहले करेंसी में वन यूज कर रहे हो, एक बार दूसरे करेंसी में वन यूज कर रहे हो। चलो रूपी के साथ है तब तो समझ आता है, अगर मान लीजिए ऐसा कोई करेंसी आ गया जिसका रेट ही हमें ना पता हो तो समझ में आ गया। तो इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है, तो इस चीज़ों को भी मैंने उनके सामने रखा था, बट वो कहते नहीं वो तो देखिए इंटरप्रिटेशन है, वो बच्चे इतना तो अपना कॉमन सेंस लगाएगा ही, यानी कि कौन सी कॉमन सेंस, स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ जो पहला क्लास में पढ़ाया। फिर मैंने ये भी काउंटर क्वेश्चन पूछा उनसे कि आप जिस स्ट्रेंथ की बात कर रहे हो वो स्ट्रेंथ तो टाइम टू टाइम बदल रहा है। चलो डॉलर और रुपी की बात करेंगे तो स्ट्रेंथ में कोई चेंज नहीं है, पिछले 25-30 साल 50 साल, अगर 50 तो पता नहीं, 30 साल तो पता ही होगा, 30-35 साल से तो होगा ही, हमेशा डॉलर क्या है बताइए, स्ट्रॉन्गर और रुपी वीकर है। लेकिन आप जैसे अभी चाइनीज युवान, सॉरी ये, ये सी एच एफ की बात करो, ये आपका स्विस फ्रैंक की, आपको बताओ स्विस फ्रैंक 5 साल पहले पहुंच जाओ, अब डॉलर के नीचे है, और आज स्विस फ्रैंक यूरो के भी ऊपर है, मतलब यूरो से भी ज़्यादा महंगा है। तो मैंने ये चीज़ बोला कि स्ट्रेंथ तो हर दिन बदलता रहता है, और आप तो क्वेश्चन कहाँ से डालते हो, पुराने बुक से उठा कर कॉपी कर लिए, तो उस केस में तो पुराने के बेसिस पे स्ट्रेंथ ले लेगा और आज की स्ट्रेंथ तो कुछ और होगा। तो फिर वो थोड़ा सा थोड़ा सा उनको लगा कि हाँ ये बात तो सही है, क्योंकि पुराने क्वेश्चन भी पिक हो जाता है। तो फिर कहते हैं कोई ना कोई ऐसा करेंसी होता है ना जो हमेशा ही स्ट्रॉन्गर है, जैसे कि पाउंड की बात होती है, पाउंड ज़्यादातर केस में स्ट्रॉन्गर ही है उनके मुताबिक पाउंड।
मतलब पाउंड भी जाके चेक करिए बीस साल पहले पाउंड वीकर था, यूरो स्ट्रॉन्गर था, ठीक है। अभी आपको पाउंड ज़्यादा देखता है, तो फिर थोड़ा सा उन्होंने भी रिसर्च करने की कोशिश किया, ठीक है। कहते नहीं मैं जब से जानता हूँ, मेरे को नॉलेज है, तब से पाउंड क्या है, स्ट्रांग है, ठीक है। बोला आप देखिएगा जब ये जो संगठन बनी है, ठीक है, जो आपकी जो दिख रहे हैं, उसके बाद से पाउंड रिसेंट में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हुई थी, बीस साल पुराना जो हिस्ट्री उसमें थे। तो थोड़ा सा इनकी भी ये बातों को लगी जब मैंने बोला कि स्ट्रेंथ तो चेंज होते रहते हैं, और आपके क्वेश्चन में क्या हो जाता है, स्ट्रेंथ वाइज तो गड़बड़ हो जाता है। बहुत सारे क्वेश्चन दिखाऊंगा ना आपको आगे, तभी तो बोला ना कि धीरे धीरे करते रहो, जितने भी डाउट है सारे आपको क्लियर होंगे। ये इंटरप्रिटेशन मैंने लिखा है और एक लाइन दो लाइन नहीं लिखा है इस कॉन्सेप्ट पे, देखो आप पूरा लिखा हुआ है, देखो आप ये सब कुछ लिखा हुआ है, सब पे डाउट क्लियर होंगे, आप टेंशन मत लीजिए। इवन मैंने एग्जाम्पल का बुक सब लिया हुआ है और इस पर उनका क्या ओपिनियन था, वैसे ये ये ठीक नहीं होने वाला, ये तो क्लियर है। इस पर मैंने बहस किया कि बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता है, तो उनका कहना है कि इतना नॉलेज बच्चों को रखने पड़ेंगे, वो ये अज्यूम करके चलता है। बोला अज्यूम बच्चे नॉलेज रखने के बाद भी शायद वहाँ पे फेल हो जाएगा ड्यू टू करंट स्ट्रेंथ और ओल्डर स्ट्रेंथ, जिन दोनों में क्या है बताइए, गैप है, ठीक है। तो आप करंट स्ट्रेंथ के हिसाब से अगर क्वेश्चन दोगे तब तो कभी कोई दिक्कत ही नहीं होता है, लेकिन आपके क्वेश्चन जो फ्रेम करता है वो तो करंट स्ट्रेंथ के हिसाब से करते ही नहीं है। क्वेश्चन में मिल जाता है dollar one equal to rupee forty five. आप मुझे बताइए कब की क्वेश्चन हो गए, सोचो अब आप, आज तो क्वेश्चन नहीं बनाया है ये, ये क्वेश्चन जो बनाया होगा ना, नहीं जब मैं क्वालिफाई किया था उस टाइम भी फिफ्टी का फिफ्टी टू के अराउंड चल रहा था, ठीक है, यानी कि ये टू थाउजेंड नाइन से भी पहले का होगा, टू थाउजेंड नाइन में फिफ्टी टू के अराउंड चल रहे थे जिस टाइम मैं पढ़ रहा था, ठीक है, यानी कि आपका टू थाउजेंड के अराउंड के कुछ होगा ये रेट। तो बताओ उतना पुराना क्वेश्चन आज क्वेश्चन में डालते हो एग्जाम में, तो शर्म करना चाहिए ना, उनके सामने ऐसे नहीं बोला, ठीक है, मतलब उनका भी तो कोई गलती नहीं ना, वैसे लॉजिकली सोचता है वो, है ना, बंदे बच्चे अच्छे हैं, अभी के जो बंदे हैं वो अच्छे हैं। तो बहुत सारे इंप्रूवमेंट मुझे दिखाया बुक से कि देखो ये मैंने लैंग्वेज चेंज किया, ये मैंने लैंग्वेज चेंज किया, इसीलिए चेंज किया है कि बच्चे के फ़ायदा हो, मतलब हाँ ये सब चीज़ अच्छी है, तो लॉजिकली सोचता है वो, अच्छी बात है। तो इसलिए आप लोगों के लिए ठीक ही अच्छा ही होने वाला है, क्योंकि अभी जो बैठे हुए बोर्ड ऑफ स्टडीज़ में जो है डेप्यूटी डायरेक्टर वो अच्छे सोच के हैं, ठीक है, तो अच्छा होने वाला है आपका, कोई टेंशन मत लो आप। One way quote, two way quote हम लोगों ने देख लिया, बात कर रहे थे पिप की। अब आइए प्राइस इंटरेस्ट पॉइंट, ये जो है ना एक फॉरेक्स मार्केट की कुछ वर्ड है पिप। जैसे आप देखिएगा रुपी का सबसे स्मॉलर यूनिट क्या है हमारे लिए, रुपी का पैसा, कितना पैसा, सबसे स्मॉलर यूनिट, वो यूज नहीं होता बात अलग है, लेकिन आप क्योंकि वो हंड्रेड पार्ट में डिवाइडेड है तो इतना रुपी जो होगा ना उसको हम लोग क्या बोलते हैं बताइए, वन पैसा, है ना। अब यहाँ क्या होता है फॉरेक्स के मार्केट में नॉर्मली फोर डिजिट में एक्सचेंज रेट चलता है, और वो भी 25 पिप के मल्टीपल में। मतलब पिप क्या हो गया देखिए, वैसे बुक आपको ये लिख के देता है कि होलसेल मार्केट में डेसिमल के बाद 4 डिजिट में एक्सचेंज रेट चलता है, और रिटेल के लिए डेसिमल के बाद 2 डिजिट में चलते हैं, लेकिन वो राउंडेड होता है, ठीक है। तो लिखा हुआ मिलता है, रूल जरूर है, फेडई ने बना रखा है रूल, लेकिन वो आपको कभी फॉलो होते हुए नहीं दिखेगा। इसका मतलब क्या हो गया कि एक्सचेंज रेट, जैसे मान लीजिए अगर आपका 80.2583 है, तो कहते हैं अगर एक बैंक दूसरे बैंक के साथ डील करेगा तो ये कितने डिजिट में जाएगा, डेसिमल के बाद 4 डिजिट में एक्सचेंज रेट जाएगा। और जो रिटेल यूज करेंगे उसमें कितने डिजिट जाएगा, 2 डिजिट। लेकिन आपको ये फॉलो होते हुए नहीं दिखेगा। कस्टमर टू कस्टमर में भी 4 डिजिट का एक्सचेंज रेट मिलेगा, बैंक टू बैंक में भी आपको 2 डिजिट के एक्सचेंज रेट मिलेगा आपको डेसिमल के बाद। तो हम क्या करेंगे, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है इसका। कहीं कहीं पे तो कुछ लोग 5 डिजिट भी यूज़ कर लेते हैं, 3 डिजिट भी यूज़ कर लेते हैं, कोई स्टैंडर्ड नहीं है। स्टैंडर्ड सिर्फ 4 डिजिट का है, डेसिमल के बाद 4 डिजिट या डेसिमल के बाद 2 डिजिट, ये स्टैंडर्ड है रूल के मुताबिक। और हमारे क्वेश्चन के अंदर भी मिलेगा डेसिमल के बाद 4 या डेसिमल के बाद 2 डिजिट। ओके, इसका मतलब जब भी हमें क्वेश्चन सॉल्व करना हो तो मैं तो हमेशा कहता हूँ एक्सचेंज रेट को डेसिमल के बाद 4 डिजिट डालने की आदत डाल लो। ओके, अब क्या हुआ, इसका मतलब एक्सचेंज रेट इतना हो जाएगा। अब अगला एक्सचेंज रेट अगर लिखेगा कोई तो मुझे बताइए, इससे बढ़ाना है ऊपर तो एक भी बढ़ेगा तो कहाँ जाएगा बताइए, इतने पे जाएगा। 5 डिजिट में हम कभी एक्सचेंज रेट लिखते ही नहीं, याद रखना। पांचवा डिजिट छठा डिजिट कभी रखना ही नहीं आपको, किसी भी क्वेश्चन के अंदर नहीं रखना है, ठीक है। वो मैं कभी कभी प्रीमियम डिस्काउंट को मैच कराने के लिए रख देता हूँ, बात अलग है। तो अब आप मुझे बताइए, ये जो आपका जितना से जो बढ़ा ही नहीं, स्मॉलेस्ट यूनिट है, अगर कोई एक्सचेंज रेट 4 डिजिट में कोट होगा तो फोर्थ डिजिट में ही तो एक बढ़ेगा या घटेगा ना। तो आप मुझे बताइए सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू बढ़ना इसका कितना बनेगा, इतना ही होगा ना, 0001। और अगर एक्सचेंज रेट हमारा मान लीजिए 2 डिजिट में है तो सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू बढ़ेगा तो कितना बढ़ेगा, 0.01। जब आपका इसमें डिजिट ज़्यादा है ही नहीं तो इसको बढ़ाना है तो 6 को 7 ही करोगे ना। आप ऐसे तो कर नहीं सकते कि आधा बढ़ा देता हूँ, आधा अगर बढ़ाओगे तो क्या होगा बताइए, 6 5 जाएगा फिर ये तो 3 डिजिट में मिस एक्सपैंड हो गया ना। तो आपको 3 डिजिट में अगर नहीं लेके जाना है तो एक्सचेंज रेट का सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट क्या बनेगा, इतना। ये तो हमने किसके लिए बोला है बताइए, रुपी के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब मान लीजिए अगर ये डॉलर का होता तो डॉलर में भी अगर रेट है मान लीजिए 1 पॉइंट सपोज कीजिए 0126 है, तो इसमें स्मॉलेस्ट वैल्यू अगर बढ़ाऊं तो अगला रेट क्या होना चाहिए बताइए, 27 होना चाहिए। तो ये भी कितना है बताइए, अब आप बताइएगा ये कितना पैसा है, पॉइंट जीरो वन पैसे है ये, सोच के देख लो, पॉइंट जीरो वन पैसे है, पॉइंट जीरो वन पैसा है, पैसा के भी, पैसे की भी हंड्रेड वैल्यू है ये, हंड्रेड वन हंड्रेड। ये कितना है बताइए? ये पॉइंट जीरो वन सेंट है, ध्यान नहीं दे रहे कुछ लोग, ये पॉइंट जीरो वन सेंट है, ये पॉइंट जीरो वन पैसे हैं, ये एक पैसे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे भी अगर डॉलर में आता टू डिजिट तो ये बोलते वन सेंट है। इसका मतलब ये जो स्मॉलेस्ट यूनिट है हर करेंसी का अलग अलग नाम से पुकारे जाएंगे, किसी का रैपन होगा, किसी का सेन होगा, किसी का पेनी होगा, किसी का सेंट होगा। लोगों ने क्या करा, हर एक एक्सचेंज रेट के स्मॉलेस्ट यूनिट को पिप बोलना शुरू कर दिया। क्या बोल दिया? पिप। ठीक है, तो ये कितना पिप है बताइए? वन पिप। ये कितना है? वन पिप। बोलोगे लो दोनों वन पिप, हाँ ये भी वन पिप है, वो भी वन पिप है। बोलते कि अगर टू डिजिट में एक्सचेंज रेट है तो वन पिप का मतलब point zero one, four digit में एक्सचेंज रेट है तो वन पिप का मतलब पॉइंट ट्रिपल जीरो वन। ये फॉरेन एक्सचेंज के मार्केट के लैंग्वेज में वो हो गया। इसका मतलब अब मैं अगर एक रेट लिखता हूँ eighty point two five three six और एक रेट में लिखता हूँ एटी पॉइंट टू फाइव मान लीजिए फोर जीरो। अब मुझे बताइए ये महंगा है, ये महंगा हो रहा है, कितना महंगा है बता सकते हो कोई मुझे? वैसे तो आपको क्वांटिफाई करना हो तो आप बोलोगे point zero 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 four बोलोगे, है ना, या फोर पिप बोलो सीधा। तो ये पिप वर्ड आया ही इसीलिए है कि ताकि लोगों को करेंसी महंगा सस्ता जो होता है ना बहुत छोटे पॉइंट से होता है, तो उसको लोगों को बोलचाल में क्या हो जाए, एक एक हेल्प मिल जाए कुछ आइडेंटिफाई करने के लिए, इसीलिए क्या वर्ड का जन्म हुआ है, पिप। यहाँ पे देखो तो यानी कि पिप की अगर बात करें तो प्राइस इंटरेस्ट पॉइंट है ये, यानी कि smallest value of an exchange rate is known as pip. Smallest value of किसी भी एक्सचेंज रेट का। अगर एक्सचेंज रेट टू डिजिट में है तो पॉइंट जीरो वन का मतलब वन पिप है, एक्सचेंज रेट अगर फोर डिजिट में है तो पॉइंट ट्रिपल जीरो वन का मतलब वन पिप है। खत्म हो गया, कुछ है ही नहीं इसमें, ये बस एक बोलने का बोलचाल का टर्म सही है। जैसे यहाँ पे देखो ये रेट इससे कितना ज़्यादा है, पाँच पिप, ये देखो फाइव पिप से क्या यहाँ पे ज़्यादा है। आप मुझे बताइए ये रेट कितना ज़्यादा है बताओ। देखो यहाँ पे पिप की जब बात आती है ना तो ये करेंसी नहीं देखता है, चाहे वो एन हो, चाहे पाउंड हो, चाहे रुपी हो, चाहे डॉलर हो, कुछ भी हो, सब सारे एक्सचेंज रेट के स्मॉलेस्ट वैल्यू को क्या बोलते हैं हम लोग, पिप। तो कितना हो गया बताइए, ये कितना पिप है बताओ, टू पिप। अब दो ही डिजिट का एक्सचेंज रेट है, यहाँ कितना है बताइए, तीन। थ्री पिप से सस्ता है महंगा, डेप्रेशन, क्योंकि देखो रेट सस्ता हो रही है तो डेप्रिसिएट कर रहा है थ्री पिप से। मैं चलता हूँ दो मिनट के लिए अभी मार्केट में, ठीक है। आज कौन सी दिन है, मार्केट ओपन होगी क्या? हाँ जी हो गया होगा। यहाँ देखो चार डिजिट में एक्सचेंज रेट कोटेड है यहाँ पे, देखना डेसिमल के बाद चार डिजिट कोट करते हैं, बैंक जब भी कोट करते हैं कितने डिजिट करते हैं, चार डिजिट। ओके, तो मैं चलता हूँ थोड़ा देर, इसमें ट्रेडिंग हो रही है अभी, है ना। अब देखिएगा सिस्टम क्या होता है इसका, मैं यहाँ पे लिखता हूँ U S D I N R, ठीक है। U S D I N R का कुछ रेट आपको सामने मिल जाएगा जो मार्केट में ट्रेड अभी हो रही होगी, है ना। अब मान लीजिए मार्केट में जो ट्रेड हो रही है उसके मुताबिक ये कुछ हमारा रेट आ गया। देखो यहाँ पे कुछ ट्रेडिंग चल रही है, है ना। आप एक नज़र, ये बोली लगा रखा है, देखो बिड लिखा है यहाँ पे, देखो आस्क लिखा है, यहाँ से भी आपको पता चल जाएगा। बिड बाइंग का रेट, आस्क मतलब सेलिंग का रेट। लेकिन अब ये रेट जो है ना किसी बैंक ने नहीं कोट करा हुआ है, तो जो लोग ट्रेड कर रहा है उसी का बिड आस्क है यहाँ पे। समझ में आ गया बात? क्योंकि यहाँ पे किसी बैंक ने नहीं कोट किया हुआ है, यानी कि दो लोग मिलके यहाँ क्या कर रहे हैं, लड़ रहे हैं। जब लड़ रहे हैं तो वहां पे कह रहे हैं कि बायर कह रहे हैं कि हम इतने में बाई करने के लिए चाह रहे हैं, सेलर कह रहे हैं मैं इतने में बेचने के लिए तैयार हूँ। तो सेलर अपना बोली लगा के बैठा हुआ है, बायर अपना बोली लगा के बैठा हुआ है, बस ये नीलामी चल रहा है, डॉलर की नीलामी चल रहा है, सब कुछ हो सकता है, ठीक है। अब ऐसा सोचो बिल्डिंग का नीलामी हो रहा होता है तो वहां पे क्या होता है देखना, ऑक्शन जब हो रहे होते हैं बायर्स बहुत सारे होते हैं, सेलर वन होता है, इसलिए बायर में बोली लगते हुए दिखता है आपको, अलग अलग रेट बताता है। और सबसे किस बायर को दिया जाता है वो सामान, जो महंगा बोली लगाता है। यहाँ देखो बहुत सारे बायर्स है, देख रहे हैं ये बहुत सारे बायर्स है, देखो इतने सारे क्वांटिटी पे बैठे हुए बायर्स है। देखना सबसे पहला नंबर पे कौन बैठा हुआ है, देखना जो सबसे महंगा खरीदना चाह रहा है, दिख रहा है, सोच के देखो। और देखना दो बायर के बीच में जो रेट में गैप है 25 पिप की, देखो ध्यान से, ये 1250 का बोली लगा रहा है और ये 1275 का बोली लगा रहा है। अभी मैं बदलूंगा, बोली बदल चुका होगा, ये रियल टाइम अभी ट्रेडिंग चल रही है। बट ये एनएससी की वेबसाइट के साथ क्या दिक्कत है, ये आपको रियल टाइम फ्लक्चुएट होते हुए दिखता नहीं, आपको रिफ्रेश करना पड़ता है पेज को। बट यही जाओगे आप दूसरे थर्ड पार्टी की वेबसाइट पे तो क्या होता रहेगा आपको, ये रियल टाइम फ्लक्चुएट होते हुए दिखेगा आपको, ठीक है। तो अभी जैसे देखिए यहाँ पे दिख रहा है मार्केट में क्या है, रूल है कि 25 पिप के बीच में ना कोई बोली ही नहीं डाल सकते। समझ में आ गया बात? कुछ नहीं समझ आया? मान लीजिए मैं जाता हूँ मार्केट में और मैं चाहता हूँ इससे थोड़ा महंगा खरीदना जाऊँ मैं, तो क्या हो जाएगा पता है, 83.1275 का जो रेट चल रहा है ना, तो मुझे दो पिप महंगा खरीदना चाह रहा हूँ तो मेरा नंबर पहले आ जाएगा। भाई दो पिप भी अगर बोली मैंने ज़्यादा डाल दिया खरीदने के लिए तो मेरा नंबर पहले आना चाहिए ना, मैं इनसे महंगा खरीदने को तैयार हूँ तो मेरा नंबर इससे ऊपर आएगा। अभी देखो बायर की बोली देखना, जैसे जैसे महंगा खरीद रहा है ना, सस्ता खरीदने वाले के नंबर बाद में आ रहे। देखो आप ये देखो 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 ध्यान से, ये देखो ये 25 पिप सस्ता खरीद रहा है, उनसे 25 पिप सस्ता है ये। देखो आप खरीदने वाले की बोली है ये, ये देखो बोली लगा, ये भी मिला नहीं है, सो सब लाइन में लगे हुए हैं खरीदने के लिए। देखो सबका आपको कितने कितने डाउन दिख रहा है बताए ना, 25 पिप का।
कंफ्यूजन है क्या? चेहरे पे क्यों बारह बज रहे हैं? हाँ जी महापुरुष आप बताओ, सही है? ये पच्चीस पिप का गैप दिख रहा है, ट्वेल्व हंड्रेड का पच्चीस पिप नीचे करो, इलेवन सेवेंटी फाइव नहीं बनेगा। ये ऐसा क्यों हो रहा है? इस बीच में क्यों नहीं किसी का बोली दिख रहा है? क्योंकि मार्केट ने रूल लगा रखा है कि पच्चीस पिप के टिक साइज चलते हैं, इसको टिक साइज बोलते हैं। आप इसके बीच में बोली डालोगे ना, बोली रिजेक्ट हो जाएगा, वो कहते जाएगा नहीं आपका। अगर ऐसे होगा तो बहुत सारे प्राइस आ जाएंगे। तो यहाँ पे रूल क्या चलता है मार्केट के अंदर, ट्वेंटी फाइव पिप का रूल चलता है, वो आपको टिक साइज बदलने ही पड़ेंगे। इसका मतलब मेरे को अगर इससे महंगा बोली डालना पड़ेगा तो मैं क्या करूंगा पता है, वन थ्री डालना पड़ेगा। और देखना सेलर ने भी बोली डाल रखा है, देखो सेलर डाल रखा है वन थ्री पे, क्योंकि देखो बेचने वाले की जो सबसे सस्ता बेचता है ना वो सबसे टॉप नंबर पे होता है। आप देखना बेचने वाले का सबसे सस्ता, ये उससे ज्यादा महंगा, ये उससे ज्यादा महंगा, ये उससे ज्यादा महंगा, देख रहे हो आप धीरे धीरे क्या हो रहा है। और हर के गैप में देखना कितने का गैप है, ट्वेंटी फाइव पिप की। और यही रीजन है कि क्वेश्चन में भी आपको ट्वेंटी फाइव पिप की राउंडिंग अप बहुत ज्यादा आता है क्वेश्चन के अंदर। वो क्वेश्चन में क्या बोलेगा, round off the exchange rate in multiple of point zero zero two five. अब हम राउंड ऑफ नहीं करते गलती से, अब बच्चे वहां पे एक ओपिनियन क्रिएट करते हैं, हमारे को राउंडिंग ऑफ का मार्क्स काट लिया, आपको बोला था ना राउंड ऑफ करो, अब आप कैसे इग्नोर कर दिए? बोले हुए चीजों की इग्नोर करोगे तो मार्क्स जीरो मिलता है, ये श्योर है, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है। अगर मिल गई आपको तो आपके वो लक, आप अच्छे कर्म किए थे इसीलिए राउंड इग्नोर करके भी वैल्यू इग्नोर करके आपको मार्क्स मिल गया, अदरवाइज नहीं मिलेगा। अगर राउंडिंग ऑफ बोला है करो, राउंडिंग ऑफ नहीं किया आपने तो मार्क्स सीधा जीरो हो जाता है, उसमें कोई चांस कुछ भी इधर उधर की कोई वो बनता ही नहीं है आपका, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, इसीलिए राउंडिंग ऑफ की कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा आता है। इवन मैं आपको बता दूं कि फेडई ने भी ये सब चीज़ों पे डिस्कशन करा हुआ है राउंडिंग ऑफ के लिए, ठीक है। तो चलिए, और अब देखो जैसे अभी याद है ना टू फाइव सेवन फाइव और इधर कितना है वन थ्री। सबसे सस्ता बेचने वाले का भी प्राइस ज़्यादा होता है खरीदने वाले से, इसलिए सब नंबर में लगे हुए हैं। अब देखना अगर मान लीजिए इनको ज़्यादा जल्दी है बायर को, उनको खरीदना है, वो क्या करेगा पता है, रेट को बढ़ा देगा, ये पच्चीस पिप बढ़ाएगा, एक दो पिप बढ़ाएगा तो रेट ऑर्डर जाएगा ही नहीं, ऑर्डर रिजेक्ट हो जाएगा उनका। पच्चीस पिप बढ़ाएंगे, ट्वेंटी फाइव पिप, जैसे ट्वेंटी फाइव पिप बढ़ाया रेट इनके साथ मैच हो गई, फिर इनकी जो क्वांटिटी है यहाँ से बिक जाएगा और इधर खरीदने वाले का मिल जाएगा। अब ऐसा नहीं है कि इस क्वांटिटी में वन पर्सन है, there are so many sellers in this thirty three point zero one quantity. और आपको बता दूं इसमें भी एक क्वांटिटी का मतलब कुछ और है, यहाँ पे एक डॉलर नहीं है, वन क्वांटिटी का मतलब कुछ और है, उस पर हम अभी बहस नहीं करेंगे। देखो आज की अगर हिस्ट्री चेक करोगे ना मार्केट में ये ट्रेडिंग नौ बजे ओपन हुई थी, नाइन ओ क्लॉक पे। नाइन ओ क्लॉक में जब स्टार्ट हुई थी तो एट थ्री वन जीरो जीरो पे ट्रेड होना शुरू हुई थी स्टार्टिंग आज की। अभी तक ये हाईएस्ट जा चुका है वन सिक्स टू फाइव तक। अभी जितना देर ट्रेडिंग हुई है अप्रॉक्सीमेटली थर्टी मिनट्स की ट्रेडिंग है अभी, क्योंकि करेंसी की ट्रेडिंग नाइन ओ क्लॉक पे शुरू हो जाती है, बाकी मार्केट की ट्रेडिंग आपको नाइन फिफ्टीन पे होती है। वैसे मार्केट तो नौ बजे ओपन हो जाती है, उससे पे थोड़ा थोड़ा सा मैं आपको डिस्कशन करा दूंगा जहाँ जहाँ जरूरत पड़ेंगे वहाँ पे, ठीक है। तो ये देखो हाईएस्ट गया है थर्टी मिनट्स में कितना, वन सिक्स टू फाइव का, और लोवेस्ट वही है जहाँ पे स्टार्ट हुई थी, है ना। और अभी की जो एलटीपी है ना लास्ट, इसको बोलते हैं एलटीपी। लास्ट मतलब सबसे लास्ट में जो दो लोगों की जो बोली मैच हुई है, दैट इज एट वन टू सेवन फाइव। देख रहे हैं आप, बेस्ट बायर और बेस्ट सेलर उसी के आसपास बैठा हुआ था one three one two seven five पे, तो लास्ट में उतने पे बोली मैच हो रखी है, ये लास्ट। अभी मैं इसको बदलूं, रिफ्रेश करूँ तो सारे अमाउंट यहाँ के क्या हो चुका होगा, चेंज हो चुका होगा, चेंज हो चुका होगा। ये देखिए कैसे, मैं इसको थोड़ा देर के लिए रिफ्रेश कर देता हूँ। यहाँ पे कुछ रिफ्रेश की बटन आ रही होगी, ये थोड़ा दिक्कत है इसके साथ रिफ्रेश बटन में। ये, ये जो ये है ना, ये, ये आइकन्स लास्ट में इसी में जाके छुप जाता है। तो मैं एक काम करता हूँ, ऊपर से ही कर देता हूँ रिफ्रेश, छोड़ो। फिर मुझे ऊपर से रिफ्रेश करूँगा तो दोबारा फिर मुझे यहाँ पे आने पड़ेंगे, सिलेक्ट करना पड़ेगा और मैं यहाँ पे जाऊँगा। ये देखो अब सारे सिचुएशन बदल चुके हैं, नहीं बदले अभी भी, अभी भी उसी के आसपास है, लेकिन क्वांटिटी बदल चुका है, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग, ये थ्री थाउजेंड समथिंग क्वांटिटी था, अब कितने क्वांटिटी बचे हुए बताइए, ओनली सिक्स हंड्रेड, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग, ये लोग अपना बोली बदल के इतने पे बेचने को तैयार है, यानी कि इनको ज़्यादा जल्दी ही बेचने वाले का, यानी कि मार्केट गिरने वाले। अब देखना ये जो आपको अभी दिख रहा है ना, ये जो ट्रेडिंग दिख रहा है, इसमें आज कह रहा है कि पिछले दिन के कंपैरिजन में मार्केट में आज पचास पिप का प्राइस में डाउन साइड है, नहीं पचास पिप का नहीं, आ, हाँ पचास पिप का point zero zero five zero आज डाउन है। आप देखना आज जब वन पॉइंट फाइव वन थर्टी के अराउंड जब आरबीआई अपना आ, वो रेट लेके आएगा, क्या कहते हैं, आ, जो रेफरेंस रेट कोट करेंगे वन थर्टी के अराउंड, तो देखना पिछले दिन के कंपैरिजन में आज का रेट आपको क्या दिखेगा, पाँच दस पिप का आपको कम दिखेगा। पचास, ये फिफ्टी पिप दिख रहा है ना, हो सकता है फिफ्टी पिप ही आपको कम दिख जाए। समझ में आ गई बात। अब यहाँ पे कुछ लोग रहते हैं कि सर ये तो एटी थ्री है, लेकिन जो आरबीआई की रेफरेंस रेट थी ना, ये तो कितना है बताइए, एटी थ्री। ये होम पेज पे ही था हमारा रेफरेंस रेट वगैरह, तो होम पेज पे गया, फिर से रेफरेंस रेट दिखा रहा हूँ यहाँ पे। ये रेफरेंस रेट जो है आपका, अरे भाई साहब ज़्यादा नौटंकी मत कर, जल्दी जल्दी आ जा। होम पेज पे मैंने रेफरेंस रेट डाला है ना, ये देखो कितने के अराउंड आपको दिख रहा है, एटी थ्री पॉइंट वन फोर। यहाँ के रेट अलग है और वहाँ जो ट्रेड हो रही थी क्या हो रही थी बताइए, अलग रेट है, क्योंकि दोनों की सेगमेंट अलग है। अब वो सब में क्या डिफरेंस है, जब डेरिवेटिव पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे लिंक करूंगा, अभी उससे ज़्यादा दलदल में मत फंसो आप। बस मैंने आपको ये बताया किस तरीके से राउंडिंग ऑफ का रूल चलता है।
तो आइए एक एक करके ख़त्म करें इसको। हाँ, ये पिप की कहानी थी। One bank deals with another bank using exchange rate up to four decimal after four digit after decimal. ये सब जो बोला नहीं यहाँ पे लिखा हुआ है, रीड करते रहिएगा। हाँ, लेकिन however institute ignores it in question. Question के अंदर इस बातों को ध्यान मत रखना कि हम कस्टमर के साथ डील करें या हम बैंक के साथ डील करें, कुछ भी नहीं। राउंडिंग ऑफ की बात हो रही है, कितने में राउंडिंग ऑफ कर रहे थे हम लोग बताइए? 25 पिप में राउंडिंग ऑफ कर रहे थे। तो मुझे बताना अगर कभी मुझे ये वैल्यू आ जाता है 83.25, चलो वन के साथ चल रहा था ना, 83.12, मान लो मेरे को 82 का रेट आ गया, यहाँ पे मैंने कुछ कैलकुलेशन किया और मेरा रेट आ जाता है 83.1282। आप मुझे बताएंगे कि इसको मेरे को अगर 25 पिप के मल्टीपल में राउंडिंग ऑफ करना है तो मैं कितना रेट लिखूँ इसको आगे? क्योंकि देखो अगर 25 पिप के मल्टीपल चल रहा है तो या तो इसके नीचे का रेट होगा, इसके नीचे का रेट क्या होगा बताइए, 75, या इसके ऊपर का रेट होगा तो वन टू, हाँ वन थ्री जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसके ऊपर या इसके नीचे, इसके अलावा कुछ भी नहीं मिलेगा आपको, है ना। तो मुझे बताना <clears throat> ये रेट इसमें राउंडिंग ऑफ होगा या इसमें राउंडिंग ऑफ होगा? 75 में होगा। क्यों? ध्यान से देखना, इसके इसका डिस्टेंस ढूंढो और इसका यहां से यहां का डिस्टेंस ढूंढना, ठीक है। आप देख रहे हो यहां से यहां पहुंचने के लिए कितना चाहिए होगा? सिर्फ 7 पिप चाहिए होगा, सिर्फ 7 पिप का गैप है यहां से यहां तक, और इसमें कितने पिप का गैप है बताओ, ध्यान से देखना, 18 पिप का गैप है। राउंडिंग ऑफ का रूल ये कहता है कि नियरेस्ट वैल्यू पे रखना। आप मुझे बताइए इसके लिए नियरेस्ट कौन है? ये है, क्योंकि सिर्फ 7 पिप का गैप है। आप मुझे बताइएगा कहां से कहां तक की गैप जो होगा इसमें जाएगा, यहां पे कितना तक अगर हो तो इसके अंदर जाएगा, कोई बता सकते हैं इसके लिए यहां पे कितना तक होना चाहिए? कहां तक?
पॉइंट फाइव से नीचे।
87.5 नहीं होगा यहाँ पे, क्योंकि 5वें डिजिट पे नहीं जा सकते आप, है ना। इसका मतलब ऐसे समझो आप, टोटल जो डिफरेंस होता है ना 25 पिप के, एक रेट और दूसरे रेट के बीच में जो गैप कितने का होता है 25 पिप का। मिड में रखोगे तो कितना पिप हो जाएगा बताइए? 12.5 पिप। लेकिन 12.5 पिप में कभी रेट जाएगा ही नहीं, क्योंकि 4 डिजिट में है। 12.5 लिखने का मतलब है 5 डिजिट में आपको एक्सपेंड करना पड़ेगा। ये नहीं समझ आ रहा है, रिपीट करता हूँ। अब अगर मैं 12.5 पिप यहाँ पे बढ़ाना चाहूँ, चलो इसको 12.5 पिप बढ़ाना इसको, इसका मतलब इसमें 12.5 पिप का मतलब होता है point zero zero zero, zero नहीं आएगा, वन टू फाइव, इसका मतलब है 12.5 पिप। देखो आप ध्यान से, अगर इसका मतलब ये हो गया कि 12.5 पिप अगर किसी को लिखना है तो आपको हर हाल में एक्सचेंज रेट को 5 डिजिट पे एक्सपैंड करना ही पड़ेगा, अदरवाइज फ्रैक्शन में आप लिख ही नहीं पाओगे पिप को। सही बोल रहा हूँ?
बट हम तो एक्सचेंज रेट कितने डिजिट पे, फोर डिजिट पे रखते हैं, इसका मतलब ट्वेल्व हो गया, थर्टीन होगा, है ना। तो आप मुझे बताइए ट्वेल्व का गैप है या थर्टीन का गैप है, तो अपने आप छोटा बड़ा हो ही जाएगा आपका। देखो या तो ट्वेल्व की गैप होगी या थर्टीन की गैप होगी, एक तरफ ट्वेल्व का गैप होगा, एक तरफ थर्टीन का गैप होगा, तभी ट्वेंटी फाइव गैप हो सकता है, है ना। तो मान लीजिए मैं कह रहा हूं कि point zero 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 है और अगला है point zero zero two five. अब इस बीच में जितने भी रेट होगी ना, उसमें से पॉइंट वन टू पिप तक को गया होगा वो इसमें राउंडिंग ऑफ होगा। मतलब समथिंग समथिंग ये लिखना है, समथिंग समथिंग ये लिखना है, यही दो रेट हो सकता है। बट हुआ क्या, मैंने कुछ कैलकुलेशन किया, मेरे पास रेट आ गया समथिंग समथिंग जीरो जीरो वन टू, ठीक है, या आ गया समथिंग समथिंग point zero zero one three. आप मुझे बताइए इस रेट को राउंडिंग ऑफ करना है, मैं नीचे की तरफ राउंडिंग ऑफ करूंगा तो यहाँ जाएगा, ऊपर की तरफ राउंडिंग ऑफ करूंगा यहाँ जाएगा। मुझे बताइए कहाँ राउंडिंग ऑफ करूँ ये पॉइंट वन टू को? नीचे की तरफ। यही मैंने यहाँ पे लिखा है, देखो पॉइंट जीरो जीरो वन टू तक की जो राउंडिंग ऑफ होगी ना इस वैल्यू में होगा। वो आपको ये समझ आएगा, मैंने जो लिखा है यहाँ जो प्रेजेंट करने की कोशिश किया है वो आपको समझ आएगा कि जीरो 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 से लेके जीरो जीरो वन टू तक की जो राउंडिंग ऑफ होगी ना वो इस रेट में राउंडिंग ऑफ होगी, और जैसे ही वन थ्री जाएगा ना तो अब ये नज़दीक पड़ जाएगा अब आपका। कैसे राउंड नज़दीक होगा देखो, पॉइंट जीरो जीरो वन थ्री से कहाँ तक जाना है आपको, पॉइंट जीरो जीरो टू फाइव तक। नज़दीक कौन है आपके लिए? ये नज़दीक है, ये दूर है आपके लिए। देखो आप ध्यान से, ये आपका थर्टीन पिप के दूरी पे है, ये ट्वेल्व पिप के दूरी पे है। तो आप राउंडिंग ऑफ नज़दीक वैल्यू पे राउंडिंग ऑफ करोगे तो कहाँ राउंडिंग ऑफ करोगे, इस पे। तो होप ये राउंडिंग ऑफ का रूल समझ में आ गए। हमेशा क्या देखेंगे हम, जहाँ स्टैंड करते हैं ना उसके नज़दीक में कौन सी ट्वेंटी फाइव पिप है वहाँ पे जाके राउंडिंग ऑफ करेंगे। याद रखना इंस्टीट्यूट ने जो क्वेश्चन सॉल्व किए बहुत सारे क्वेश्चंस के अंदर राउंडिंग ऑफ में मिस्टेक किया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग उस मिस्टेक को प्रीफर नहीं कर सकते, क्योंकि देखो मिस्टेक याद रखने का मतलब है क्वेश्चन याद रखो ना। फिर तो आप इस क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट ने मिस्टेक किया है, इस क्वेश्चन में मिस्टेक नहीं किया है। अब कॉन्सेप्ट तो याद रखो ही रखो, अब इंस्टीट्यूट के क्वेश्चन भी याद रखो कि इस क्वेश्चन में मिस्टेक किया है तो हम भी मिस्टेक करके आएंगे। क्योंकि दिक्कत क्या है आजकल ना, आजकल हो चुकी है सोशल मीडिया की ज़माना हो गया, यूट्यूब की ज़माना हो गया, ठीक है। कुछ बच्चों को, कुछ लोगों को ये लगता है कि भाई हम मेंटर हैं, हम गाइडेंस देते हैं तो कुछ भी गाइडेंस दे देंगे, है ना। तो पढ़ाएंगे लॉ, पढ़ाएंगे ऑडिट, पढ़ाएंगे टैक्सेशन और ज्ञान बांटेंगे SFM का, AFM का। अरे आप अपने पेपर का ज्ञान बांटो ना, AFM का ज्ञान हम लोगों के लिए छोड़ दो ना आप। समझ में आ गई बात? तो ये दिक्कत क्या हो जाती है, अब बच्चे को भी लगता है कि अरे हाँ हमारे को SFM का भी गाइडेंस दे दिया, वो गाइडेंस शायद आपके लिए मिसलीडिंग होगा, समझ में आ गई बात। और वो आके कैसे गाइड करेंगे पता है, अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक कि देखो मैंने ना 85 मार्क्स लाया था, मैंने ना 95 लाख लाया था SFM में, है ना। तो देखो उस टाइम की ज़माने की बात कुछ अलग थी, अभी सिचुएशन बहुत बदल चुकी है। हमारे टाइम पे हमें नहीं पता होता था कि हमने जो लिखा है हमने क्या लिखा है, क्योंकि हमारे टाइम पे सर्टिफाइड कॉपी नहीं आती थी। समझ में आ गई बात। अभी की सिचुएशन अलग है, पहले के एग्जामिनर की सोच अलग होते थे, अभी की सोच अलग है। तो इसीलिए उस टाइम के सोच को लेके आज अगर आप ओपिनियन दे रहे हो तो बहुत अलग सिचुएशन आ जाता है। वो कहते हैं कुछ भी हो जाए हमें इंस्टीट्यूट की ही सॉल्यूशन प्रीफर करना है। पहले इंस्टीट्यूट की सॉल्यूशन में उतना कचरा नहीं था जितना आज है। समझ में आ गया। तो जब आपके पहले कचरा था नहीं तो हम कहते थे इंस्टीट्यूट के मुताबिक चल ले तो क्या होगा, ठीक है। आज अगर आप इंस्टीट्यूट के मुताबिक चलना चाहोगे ना, पागल हो जाओगे, उससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता है। इसीलिए इसका मतलब ये हो गए कि हमें अप्रोप्रिएट रहना है। समझ में आ गया बात। अब जैसे मुझे बताओ, अब जैसे मैं ही सुनता हूँ कभी कभी बच्चे बोल देते सर हमारे तो इस टीचर ने बोला है कि देखो इंस्टीट्यूट कुछ भी करे, आप अपने टीचर की मत मानो, किसका मानो, इंस्टीट्यूट की मानो। भाई तुम टैक्स पढ़ा रहे हो, टैक्स पे रहो ना। मेरा ये कहना है आप टैक्स पढ़ा रहे हो तो टैक्स तक सीमित रहो ना। SFM में आके आप ये ज्ञान बांट रहे हो कि इंस्टीट्यूट अगर जो करता है वही करो तो मार्क्स मिलेंगे, नहीं तो नहीं मिलेंगे। तो मैं उन्हीं टीचर से, मेरे को कभी मौका मिलता, मैं तो कभी इस सब चीज़ों में पढ़ना नहीं चाहता, मेरे को अभी भेजा था बच्चों, तभी मैंने ये चीज़ मेरे माइंड में, अदरवाइज माइंड में भी नहीं रहता। एक क्वेश्चन है ऐसा, जब इंस्टीट्यूट ने क्या करा है, उस क्वेश्चन में कुछ वॉल्टर मॉडल पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है, आप लोग भी पढ़े होंगे बचपन में, नहीं पढ़े तो पढ़ेंगे आगे। उसका फॉर्मूला ये होता है DPS plus EPS minus DPS multiply by something divided by something, चलो समथिंग लिख ही देता हूँ, ये होता है आर डिवाइडेड बाई के ई और डिवाइडेड बाई होता है के। ये कुछ फॉर्मूला होते हैं जो आप लोग पढ़ोगे आगे। इंस्टीट्यूट ने क्या किया है, एक क्वेश्चन के अंदर यहाँ पे रखा है पाँच रुपये और यहाँ पे रखा है एक रुपये अस्सी पैसे। मैं उन टीचर से पूछता हूँ जो ज्ञान बांटते दूसरे पेपर का, बताना इंस्टीट्यूट का मैं कैसे याद रख लूंगा भाई। एक ही क्वेश्चन में एक ही पॉइंट पे यहाँ पे डीपीएस फाइव है तो यहाँ पे डीपीएस वन पॉइंट एट कैसे हो गया? और अब आप मैं बता दूं ये मिस्टेक कब हुई है इंस्टीट्यूट से, ये 2014 में हुई है, ठीक है। आप पास कब कर चुके हो, 2008 में, 2007 में। उस टाइम ये मिस्टेक था नहीं, तो आपके लिए तो ये ओपिनियन ठीक था। क्या करना चाहिए बताओ, इंस्टीट्यूट के मुताबिक चलो। भाई आज सिचुएशन बदल चुके हैं, आप इस चीजों को मानो ना। बस क्या करते हो यहाँ पे आके मिसगाइड करते रहते हो कि इंस्टीट्यूट जो करते हो वही करो। हाँ हम भी कहते हैं करो। आप मुझे बताइए टैक्स वाले को ज्यादा खुशी होगी SFM में या AFM में ज्यादा मार्क्स आए तब, या हमारे को ज्यादा खुशी होगी आपके ज्यादा ज्यादा मार्क्स आए? हमें ज्यादा खुशी होगी। समझ आए? एक चीज याद रखना, पेरेंट्स और टीचर हमेशा आपके हर एक फी को छोड़ दिया जाए, क्योंकि वो मानते हैं कि हम टाइम देते हैं तो उसके लिए थोड़ा सा रेमुनरेशन आनी चाहिए, फी वाले पार्ट को छोड़ दे, उसके बाद आपके कभी बुरा नहीं चाहता है। समझ में आ गया? कुछ लोग ये कहते हैं अच्छा इतना ही बुरा चा, अच्छा चाहते हो तो फी क्यों लेते हो आप? भाई हम यहाँ टाइम नहीं लगाते, कहीं और लगाते, कहीं से तो अर्न करते। समझ में आ गया? हाँ, नाजायज नहीं होना चाहिए। मेरा ये हमेशा मानना रहता है कि जितना एफर्ट लगाते उसके मुताबिक रहना चाहिए, ठीक है। कितना नाजायज फी है वो आप दूसरे कोर्स में जाके चेक करो ना, आइडिया लग जाएगा आपको। एक घंटे पढ़ाते, आधे घंटे पढ़ाते, लाख लाख रुपए लेते, उसके कंपैरिजन में तो यहाँ की फ़ी क्या है आपका, बहुत कम है। आप थोड़ा सा कभी सोचिएगा, ठीक है, तब आपको रियलाइज हो जाएगा कि नहीं उतना नहीं है। अभी तो हमारे एक बच्चे के साथ डिस्प्यूट हो गए, अच्छे खासा डिस्प्यूट हुई है, इतना डिस्प्यूट कि आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हो। किस बात से पता है? क्योंकि हमने टेस्ट में फ़ी रख दिया इस बार। ये जो मिशन एटी प्लस हमने कुछ स्टार्ट किया है उसमें मैंने बोला है कि one thousand nine ninety nine का फ़ी है, ठीक है, और अगर वन थाउजेंड रिफंडेबल है, तो उसको इस बात से दिक्कत है कि आज तक तो आप नहीं लेते थे, इस बार क्यों ले रहे हो? समझ में आ गया? मतलब आज तक इसलिए नहीं लेते थे कि पाँच ही टेस्ट कराता था, पाँच टेस्ट में एफर्ट क्या लगते थे हमारे को कम, और हम अपने बच्चों के लिए फ्री कर दिया। इस बार मूड किया कि नहीं हफ्ते हफ्ते लेते हैं, ठीक है, और थोड़ा सा मैं आपको देखूँ भी, मैं थोड़ा सा रिवीजन करने के लिए भी वीकली आओ दो दो बार, तो उन सब चीज़ों में मुझे लगा कि टीम बनाने पड़ेंगे। पहले क्या था, एक के टीम से काम चल जाते थे, एक लोग चेक करते थे हो जाते थे। अब मुझे लगता है एक से नहीं होने वाला है, क्योंकि वीकली टेस्ट लेना है, वीकली क्वेश्चन, क्वेश्चन तो मैं बनाता हूँ लेकिन टेस्ट तो चेक कराते हैं किसी और से, बाद में रिव्यू कर लेते। तो मुझे लगा इतना डिस्प्यूट हो गया, आप इमेजिन नहीं कर सकते कितना बड़ा डिस्प्यूट हो गया इसकी वजह से। समझ में आ गई बात? तो अब आप मुझे बताइए, मैंने इतना फ़ी रख दिया तो उनको अब इसका मतलब ये हो गया कि आज तक मैं फ़ी नहीं लिया तो उनका राइट बन गई, फ़ी नहीं है। और उनको इस बात से तकलीफ कि मैंने बुक्स जो है ना, बुक्स जो है वो बुक्स फ्री में मुझे नहीं दिया। तो आप एक चीज़ बताओ, बुक्स अगर मैंने अपडेट किया, प्रिंटिंग कॉस्ट नहीं आता, एक काम करो ना, आप खुद प्रिंट कराने जाओ ना, आइडिया लग जाएगा आपको। तो कभी भी होते हैं ना, फेयरली सोचना चाहिए इंसान को। फेयर हमेशा रहोगे ना, कभी तकलीफ नहीं होगा। जैसे आप अनफेयरली सोचोगे ना, आपको क्या हो जाएगा, तकलीफ हो जाएगा। तो आप मुझे बताइए, मैं आपके फेवर में चाहता हूँ, हमेशा चाहता हूँ कि आपके अच्छे मार्क्स आए, तो मैं क्यों बोलूँगा कि इंस्टीट्यूट के आंसर को डिफर करो? ये दिल से आप पहले अपने आप को पूछना हमेशा टीचर के। और ऐसा तो होगा नहीं कोई भी टीचर के स्टडी मैट नहीं देखता होगा, इंस्टीट्यूट की सॉल्यूशन नहीं देखते होंगे। समझ में आ गया? हाँ, लेकिन मैं क्या करता हूँ, आपको डिस्क्लेमर हर जगह लिखवाता हूँ। बहुत बार ऐसा होता है कि याद रह जाता है कि ये मिस्टेक है इंस्टीट्यूट का, तो हम कहते हैं अगर याद है तो कोई बात नहीं, आप भी करके आ जाओ, लेकिन याद नहीं तो क्या करेंगे? तो इसीलिए आप लोग को जब भी कोई बोलते हैं ना कि मैं आपको दे दूंगा रेफरेंस, ये एग्जैक्टली ये मैं सॉल्यूशन दिखा दूंगा आपको, 2024 की क्वेश्चन है कैसे आ रखा है, और भी बहुत सारे ऐसे हैं, ये तो एक एग्जाम्पल था हमारे लिए, ठीक है। एक बार इंस्टीट्यूट ने कुछ आया तो सजेस्टेड में बोला कि रिस्क फ्री रेट को बढ़ाया जब इन्फ्लेशन की प्रीमियम थी, तो वो भी वो भी क्वेश्चन बात किए 2015 के आसपास के, ठीक है। रिस्क फ्री रेट बढ़ाया, फिर उसके बाद फिर इंस्टीट्यूट ने सॉल्यूशन, मतलब इन्फ्लेशन की प्रीमियम डालना है। अभी हमने बताया था ना आपको कि इन्फ्लेशन ज़्यादा होता है तो रिस्क फ्री रेट क्या होता है बताइए, ज़्यादा होता है। क्वेश्चन में बोला है ना इन्फ्लेशन का प्रीमियम दो परसेंट होना चाहिए इन्फ्लेशन का, तो इंस्टीट्यूट ने क्या किया, ओरिजिनल सजेस्टेड में रिस्क फ्री रेट को दो परसेंट बढ़ा दिए।
ठीक है। फिर कुछ लोगों को लगा कि ये गलत है, तो अगले बार फिर क्वेश्चन को मॉडिफाई किया एक साल बाद, और रिस्क फ्री रेट को भी दो परसेंट से बढ़ा दिया, और क्या किया पता है, मार्केट के रेट को भी दो परसेंट से बढ़ा दिया। एक सेकंड ओपिनियन आ गए, फिर थर्ड ओपिनियन फिर से आए कुछ अलग तरीके से। थर्ड ओपिनियन अभी आपको समझ नहीं आएगा, और अभी रिसेंट ओपिनियन आया है नवंबर तेईस में, जो अभी जिनसे मैं मिल के आया था उन्होंने ही चेंज किया इस ओपिनियन में। अब वो कहता है नहीं, मार्केट रेट नहीं बढ़नी चाहिए, ठीक है, क्योंकि इन्फ्लेशन की प्रीमियम किस में एडजस्ट होनी चाहिए, सिर्फ रिस्क फ्री में। मैंने ये क्वेश्चन पूछा था उनसे, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि मैंने बोला एक चीज़ बताओ, इन्फ्लेशन की प्रीमियम, इन्फ्लेशन का प्रीमियम जाता है रिस्क फ्री रेट में, जो अभी बोला ना इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो रिस्क फ्री रेट बढ़ेगा, मतलब ट्रेजरी बिल का रेट बढ़ेगा, वो आपको पढ़ाना है, मुझे पढ़ाऊंगा अभी जस्ट इसके आगे एक टॉपिक आएंगे। तो मैंने बोला ये होना चाहिए, आपने बाद में खुद की ओपिनियन बदल के दो दो सॉल्यूशन दे दिए, अब आप दो नहीं तीन तीन सॉल्यूशन आ गए। तो उनका क्या मानना था कि ये नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए, ये होना चाहिए। अब मैं टैक्स वाले टीचर से पूछता हूँ, आपने तो ये प्रॉब्लम झेला ही नहीं, मैंने खुद भी नहीं झेला था, कब बताओ, मैं जब क्वालिफाई किया कोई प्रॉब्लम नहीं था इतना, दो चार डिस्प्यूट होते थे कोई दिक्कत ही नहीं है। भाई अभी इतना डिस्प्यूट आ चुके हैं कि आपको ये नहीं पता। आप टैक्स पढ़ाते हो टैक्स पे रहो, लॉ पढ़ाते हो लॉ पे ही रहो, SFM की कमेंट मत करने आ जाओ। और क्योंकि इससे बच्चे मिसगाइड हो रही है। मिसगाइड क्या होता है कि मुझे तो इंस्टीट्यूट की सॉल्यूशन फॉलो करनी, कैसे करोगे? इंस्टीट्यूट ने एक बार बोला कि रिस्क फ्री बढ़ाऊंगा, अगले बार बोल दिया रिस्क फ्री भी बढ़ाऊंगा, मार्केट के रेट भी बढ़ाऊंगा। और अभी आशीष गुप्ता जी जो अभी डेप्यूटी डायरेक्टर, वो उसका मानना है कि नहीं रिस्क फ्री बढ़ना चाहिए। तो नवंबर तेईस में फिर से एक क्वेश्चन डाला एमटीपी में, उन्होंने फ्रेम किया कुछ लैंग्वेज को बदल के, और उस टाइम क्या किया बताइए, सिर्फ रिस्क फ्री को बढ़ाया। अब जो बच्चे उसमें एडजस्टमेंट की वो जो अपीयर हुए थे अभी एमटीपी में नवंबर तेईस जो अभी बीते हुए एग्जाम में, बच्चे ने जिसको भी बढ़ा के आया था उसको मार्क्स नहीं दिया, इंस्टीट्यूट नहीं किया था, मार्क्स उनको अब नहीं मिले। अब बच्चे परेशान, हमने तो इंस्टीट्यूट का फॉलो किया था। अब आशीष गुप्ता जी का मानना यह है कि रिस्क फ्री बढ़ना चाहिए। अब हो गई ना डिस्प्यूट। अब बताओ टैक्स वैल्यू कैसे पता होगा? पता होगा कभी वो चीज़? आप टैक्स पढ़ाते हो, हाँ टैक्स की मुझे अगर मैं आज कमेंट करूँ टैक्स पे तो मैं गलत हूँ फिर, क्योंकि हमारे टाइम पे टैक्स की ट्रीटमेंट और आज की ट्रीटमेंट बदल चुके होंगे, मैं कभी कमेंट नहीं करता। समझ में आ गई बात? इसलिए हमेशा कहता हूँ अप्रोप्रिएट रहो, माइंड ब्रॉडर रखो, ठीक है। दस मार्क्स की मार्जिन लेके चलो, दस मार्क्स कम मार्क्स आ सकते हैं, दस मार्क्स ज़्यादा भी आ सकते हैं, बस पॉजिटिव रह के सोचो। SFM की ज्ञान दूसरे टीचर से मत लेने चले जाओ आप। समझ में आ गई बात? सिर्फ SFM, हाँ जो SFM पढ़ाते हैं वो हर चीज़ रिसर्च करता है, उनको पता है। आज कोई भी टीचर SFM के होंगे ना, अगर आज वो ये बोल दे कि ऐसे जैसे कहते वैसे ही करो, तो खुद फंस जाएगा वो, पढ़ाते टाइम खुद फंस जाएगा, क्योंकि खुद नहीं कर पाएगा। कैसे करेगा बताओ, ये कैसे करेगा? फाइव करे, वन पॉइंट एट करे, करेगा वो? तो SFM वाले आज नहीं बोलता है, पहले हम लोग भी बोलते थे। आज जो भी ज्ञान कहते हैं ना कि इंस्टीट्यूट के जैसे ही करो, मैं आपको बता देता हूँ वो SFM पढ़ाने वाले नहीं है वो, क्योंकि वो पहले कुछ और होते थे, पुराने जमाने की बात आज करने लग जाते हो, गलत हो गई। समझ में आ गई बात? हाँ जी।
तो ये था किसकी कहानी? हाँ जी, इधर आइए। अब बात करें interpretation of two A code की। इसको देख के फिर हम आज क्लास खत्म करेंगे। जिनको ऑफिस जाना है ना, थोड़ा सा आज बहाना बना लेना, पंद्रह मिनट मुझे को दे दीजिए, आज दस बजे ही छोड़ूंगा, अगले दिन से थोड़ा पहले छोड़ दूंगा, ठीक है? क्योंकि आज अभी छोड़ूंगा तो फिर ये डिस्कशन जो होगा, वैसे इस पर रिवीजन करेंगे हम अगले क्लास में, अगले क्लास में इस पूरे को डिस्कशन करेंगे, क्योंकि देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है? इतना इंपॉर्टेंट है कि इसको थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। और यहाँ पे एक और भी चीज़ बता दूँ, जैसे कुछ लोग अगर पहले से पढ़े हैं, जैसे उनका, जैसे मुझे थोड़ा सा लगा कि आप शायद कुछ कुछ पढ़े थे पहले से, यहाँ पे आपके माइंड में कुछ और होगा टू ए कोड को अप्लाई करने के लिए, या और भी आप में से कुछ को होगा, तो उस चीज़ों को आपको इग्नोर करना पड़ेगा, ठीक है? क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है बिडास को सिलेक्शन के अंदर, है ना? सबकी अपने अपने रूल है। अगर आपने पहले पढ़े होंगे, किसी और रजिस्टर से पढ़ लिए होंगे, जैसे भी पढ़े होंगे, तो आपने अलग तरीके से सोच रखे होंगे, आपके माइंड में अलग चीज़ सेट होगा, मैं आपको अलग तरीके से सेट करूँगा, तो आपको पहले क्या लगेगा कि ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा है, मुझे होता है इस पेज पे मुझे कुछ लिखना है ना, तो पहले सबको इरेज करना पड़ेगा तब मैं लिख सकता हूँ। लेकिन अगर ब्लैंक पेज हो, यहाँ पे लिखना है तो बहुत आसान है। यहाँ पे लिखना है, मुझे सबसे पहले क्या करना पड़ेगा बताओ? इरेज करूँगा, देन स्पेस खाली करूँगा, देन लिखूंगा। अगर आपको पहले जानते हो तो मतलब दिमाग में कुछ लिखा हुआ है। अब मैं कोई चीज़ डालूंगा तो पहले सामने वाले चीज़ों को क्या करना पड़ेगा, इरेज करना होगा, जो कि थोड़ा मुश्किल काम है, नहीं करना पाते, कुछ लोग करना भी नहीं चाहते, ठीक है? लेकिन कर लोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, मेरा ओपिनियन है। बाकी अगर आपको लगता है नहीं बिडास के सिलेक्शन में मुझे कभी मिस्टेक नहीं होता है, तो फिर आप अपने हिसाब से चल सकते हो, फिर मेरे बोले हुए बातों को क्या कर सकते हो आप, इग्नोर करो, कान बंद ही कर लो, फिर ज़्यादा बेटर है। क्योंकि यहाँ पे मैं देखता हूँ ना इंडस्ट्री में थोड़ा अलग तरीके से चलता है, कौन सही कौन गलत हम ये नहीं कह सकते, सब अपने अपने हिसाब से सही होते हैं, पढ़ने का तरीका थोड़ा क्या होता है आपका अलग होता है। अब देखो क्या है रेट यहाँ पे, dollar one equal to rupee eighty और एटी फाइव है। सपोज कीजिए मैंने बहुत ज़्यादा स्प्रेड डाल दिया, वैसे इतना बड़ा स्प्रेड होता नहीं है, ठीक है, मैंने थोड़ा ज़्यादा बड़ा स्प्रेड डाल दिया है, ये एक रेट दे दिया मैंने, ये किस करेंसी का रेट है जल्दी बताना, ये क्या खरीदने बेचने का है, डॉलर खरीदने बेचने का है। अब मैं अगले बार कहता हूँ rupee one equal to dollar one point zero one two five और one point zero three zero, zero one three zero. आप मुझे बताइए इसमें क्या ट्रेड हो रहा है? पहले बातों को समझ जाना, यहीं से कंफ्यूजन शुरू होता है। यहाँ डॉलर ट्रेड हो रही है, यहाँ रूपी ट्रेड हो रहा है, क्योंकि रूपी ट्रेड करने के लिए डॉलर पेमेंट होगी, याद रखना। रूपी ट्रेड कर रहे हैं हम लोग तो रूपी खरीदने बेचने के लिए डॉलर में पेमेंट या रिसीट होगी, डॉलर खरीदने बेचने के लिए रूपी पेमेंट या रिसीट होगी। आप मुझे बताना, ये भी बैंक का रेट है, ये भी बैंक का रेट है, ठीक है। आप यहाँ पे इस वाले रेट के अंदर क्या बोल रहे हो? बैंक ये बोल रहा है, ये सारे रेट बैंक का है, है ना। बैंक क्या बोल रहा होगा बता सकते हो मुझे कोई? बैंक बोल रहा होगा कि मैं रूपी बाई करूंगा और पे करूंगा क्या बताइए, डॉलर 1.0125। कोई दिक्कत है किसी को? क्योंकि जब कोई सामान खरीदा जाता है तो पेमेंट होती है।
सही बोल रहा हूँ? अब आप मुझे बताइए, यहाँ पे आ जाते हैं, ये क्या कह रहा है, ये किसका रेट है? ये किसी बैंक का होगा, खास करके यूएस वाले बैंक का रेट होता है ये। आप मुझे बताइए यूएस वाले बैंक क्या कह रहा होगा कि रूपी, रूपी की ही बात हो रही है, वो कह रहा है, बैंक कह रहा है यूएस वाले बैंक कि देखो भाई, क्योंकि ये रेट आपको इंडिया में नहीं मिल सकता है, ये रेट इंडिया में मिलेगा ही नहीं, क्योंकि इंडिया में कभी रूपी ट्रेड नहीं होता है। समझ में आ गया बात? और ये कभी आपको यूएस में नहीं मिलेगा ये रेट। ये रेट आपको जब भी मिलेगा इंडिया में मिलेगा, ये रेट जब भी मिलेगा यूएस में मिलेगा। और जब क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होते हैं ना, तो वो तो कहीं का भी रेट दे सकता है आपको, कभी इंडिया का दे देगा, कभी मान लीजिए एनएसई से रेट उठाएगा, कभी न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज से रेट उठाएगा, कभी दूसरे मार्केट से रेट उठाएगा, जहां से भी रेट उठाएगा तो क्या होगा बताइए? जहां से भी रेट उठाए तो फिर हमें तो उसी हिसाब से सोचना पड़ेगा ना। तो अब आप मुझे बताइए, मैं बैंक की अगर बात करूं तो यहाँ पे क्या होगा देखना, रूपी सेल, सेल होगा ना। अच्छा, रूपी हम सेल कर रहे हैं, तो जब कोई सामान बेचते हैं तो क्या होता है बताइए? अमाउंट रिसीव होता है। सेल करने से कुछ रिसीव करोगे, कितना रिसीव करोगे? डॉलर। क्या बताइए? 013। देखा ध्यान से, पेमेंट हो रही है कम, रिसीव हो रही है ज़्यादा, फायदा है बैंक का। और याद रखना यूएस के बैंक डॉलर में ही फायदा करेगा। देखो फायदा किस में, यहाँ पे डॉलर में। ये किसका फायदा है? बैंक का। भाई जो बिजनेस कर रहा है बिजनेसमैन का बेनिफिट होगा ना। ओके, इसमें अगर बात करें तो यहाँ की बैंक क्या कह रहा होगा? यहाँ की बैंक कह रहा है कि देखो मैं बाई करूंगा, क्या बाई करूंगा? डॉलर, भूलना मत। और डॉलर बाई के लिए पेमेंट क्या करेगा? पेमेंट करेंगे रूपी। कितना रूपी बताइए? 80। और यहाँ देखो क्या करेगा, डॉलर को सेल करेगा और उसके लिए रिसीव करेगा, क्या रिसीव करेगा बताइए? 85। देखो ये बैंक भी कमा रहे हैं, लेकिन this banks benefit is in rupee. जब प्राइस रूपी में है तो हमने बोला था ना आपको ये प्राइस होता है, ये प्राइस, ये होम करेंसी नॉर्मली होते हैं हर कंट्री का, और लॉस गेन हमेशा होम कंट्री होते हैं। भाई ये यूएस इंडियन बैंक है तो इंडियन बैंक की प्राइस है ये, ये हमेशा इंडियन बैंक किस करेंसी में कमाएगा? रूपी में। यूएस की बैंक है, यूएस बैंक हमेशा किसमें कमाएगा बताइए? डॉलर में। अब आपके साथ क्या होता है, आपके पास या तो डॉलर रिसीवेबल होता है या आपके पास डॉलर पेएबल होता है, दो ही चीज़ हो सकता है। एक काम करिए, डॉलर में रिसीवेबल करता हूँ, ध्यान से रखना। मैंने क्या कर दिया, आपके जेब में सपोज कीजिए डॉलर रिसीव होने वाला है, तो अब आप इस बैंक में जाओगे या इस बैंक में जाओगे वो तो हमारे चॉइस पे डिपेंड करता है। आपको एप्पल खरीदना है तो आपने बगल वाले मार्केट में जाओगे या दूर वाले मार्केट में जाओगे, ये आप पे डिपेंड करता है, हाँ या ना?
जैसे मैं जाता हूँ सब्जी मैं खरीदता हूँ, मैंने पहले बोला था, मैं जाते हुए रास्ते में हमारे को एक सब्जी मार्केट पड़ती है तो मैं वहाँ जाता हूँ, वहाँ से सब्जी लेके अपने घर पे जाते हैं, ठीक है। मैं अपने एरिया वाले मार्केट में सब्जी नहीं खरीदते, डबल चीज़ है। एक तो वहाँ पे बासी होते हैं, रेट टू टाइम्स होते हैं, वन टाइम नहीं टू टाइम्स, ठीक है, क्योंकि और एरिया ही वैसा ही है, कोई वहाँ पे है ही नहीं, एक छोटा सा मार्केट है, वहाँ पे दस लोग बैठे हुए, बस दस भी ज़्यादा बोल दिया मैंने, पाँच लोग बैठे हुए अपना, तो वो इसका रेट होता है टू टाइम्स। एक तो बासी होगा और टू टाइम्स रेट होगा, और मैं यहाँ से लेके जाता हूँ ताज़ा होता है, रेट फिफ्टी परसेंट होता है। तो ये मेरे चॉइस पे है ना। लेकिन कभी कभी क्या होता है, अब इस मार्केट से जाने के लिए मुझे थोड़ा सा वहाँ नीचे उतरना होता है, पाँच सौ मीटर नीचे, हाईवे से पाँच सौ मीटर नीचे जाना पड़ता है। अब कभी कभी क्या, पाँच सौ मीटर नहीं, ज़्यादा बोल दिया, पाँच सौ मीटर, सौ मीटर, ठीक है, बस उतरते हैं पहुँच जाते हैं। लेकिन होता है कभी कभी क्या कि गाड़ी लगाने की जब जगह नहीं होती है तो फिर थोड़ा सा टाइम लग जाता है, तो फिर वापस आ जाता है, फिर मुझ दिन रुकता नहीं फिर वहाँ पे, ठीक है, क्योंकि एक प्लेस है वहीं पे गाड़ी लगाते हैं। अब आज वहाँ पे दूसरे लोगों ने गाड़ी लगा रखा है, दो गाड़ी लगाने की जगह है, हमेशा खाली रहता है। आज देख लिया दो गाड़ी लगा हुआ है, मैं आज रुकूंगा नहीं वहाँ पे, ठीक है, फिर मैं वापस आ जाता हूँ। तो मुझे वहाँ पे कितने मिनट्स की टाइम वेस्ट हो गई, फिर भी दस मिनट वेस्ट हो ही जाता है। जाऊँगा रिटर्न लूँगा, तो आज मेरे को जल्दी है, शाम को जब जाता हूँ तो सब्जी लेते हुए जाता हूँ, आज मेरे को जल्दी है, मैं अपने ही मार्केट में ले लूँगा। अब आज क्या करूँगा, वहाँ पे जाते हैं, घर के बगल में ले लिया, निकल गए, दो मिनट भी नहीं लगते। इसका मतलब मुझे सब्जी कहाँ खरीदना है वो मैं डिसाइड करूँगा। मेरे को कभी कभी मजबूरी होते हैं तो मैं क्या करता हूँ, आज लेट भी हो रही है तो भी मैं नहीं रुकूंगा कि मुझे पता है वहाँ पाँच सात मिनट एक्स्ट्रा लगेगा, और मैं अपने मार्केट में ले रहा हूँ, मतलब घर के बगल सामने लगा रखा है, ऐसे समझो ना, वहाँ रोका, लिया, दो मिनट में घर पहुँच गए। तो यहाँ पे दस मिनट एक्स्ट्रा है, वहाँ दो मिनट, यानी कि यहाँ पे मुझे फिफ्टी परसेंट सेव करने के लिए, ताज़ा सब्जी खरीदने के लिए मुझे दस मिनट एक्स्ट्रा लगाना पड़ता है। अपने एरिया में लेने के लिए टाइम सेविंग है हमारे लिए। तो मैं कहाँ पे लूँ बताओ, मेरा मूड करेगा, मेरे सिचुएशन बताएगा। मेरे पास दो चॉइस है, मैं इस मार्केट में जाऊँ, इस मार्केट में जाऊँ, मेरे पास चॉइस है, मूड डिपेंड करता है कहाँ जाऊँ मैं। याद रखना सिचुएशन दोनों में अलग अलग है। यहाँ दिक्कत क्या हो जाता है, हर बच्चे क्या करने लग जाते, एक ही रास्ते से गुजरते हर बार, दूसरे रास्ते को देखना ही नहीं चाहते। क्या हुआ इसका मतलब क्या हुआ, देखो आपके पास डॉलर आ रही है ना, इंडस्ट्री में एक रूल बना के बैठा हुआ है, क्या पता है आपके जेब में डॉलर आएंगे ना तो हम यही रेट यूज करेंगे, कौन सी वाले, पहले वाले। यही से दिक्कत शुरू हो जाती है। अरे रास्ते दूसरा देख लो ना, कभी कभी इस रास्ते में मजबूरी आ जाएगा, आप फंसोगे। आप स्टार्टिंग में कंफर्टेबल होने के लिए ना एक रास्ते को यूज करना शुरू कर लेते हो। वो क्या सोचेगा पता है, मेरे को डॉलर आ रहा है, मैं डॉलर क्या करूंगा बताओ, आप यहाँ पे हो, आप यहाँ पे हो, मैं दोनों चीजों को लिंक करते हुए चल रहा हूँ। जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे होंगे वो सोचेंगे कि हमारे लिए काम का नहीं है, लेकिन जो पहले से पढ़ा हुआ है कुछ दिमाग में है, क्योंकि खास करके एग्जाम ओरिएंटेड बैच है तो उसमें होते बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिसके माइंड में पहले से होते और नॉर्मली होते फिफ्टी परसेंट ज़्यादा के दिमाग में कुछ ना कुछ होते। उनको दिमाग में से जब से इरेज नहीं करेगा तब तक पता ही नहीं चलेगा। उनकी आदत क्या होती है, नॉर्मली जो इंडस्ट्री की आदत होती है, डॉलर रिसीवेबल है आपके पास, आप क्या करोगे, डॉलर बेचने जाओगे तो कहते हैं देखो डॉलर का रेट लो आप, हम बेचने जाएंगे, हम बेचते हैं बिड पे, अभी बताया था ना मैंने आपको, हम बेचते हैं, हम बेचते हैं मतलब ये क्या करेगा, जिसका रेट है वो खरीदेगा, तो हम बेचेंगे मतलब सामने वाले खरीदेगा, बैंक खरीदेगा, तो हमारे लिए ये रेट अप्लाई होगा और वो कंफर्टेबल रहता है। देखो कितना आसान है, हमारे पास डॉलर आ रही है तो हम डॉलर बेचेंगे इस रेट पे, ठीक है, तो हो गया काम खत्म। कहीं मुश्किल मुसीबत है नहीं है। अब क्वेश्चन में क्या होता है, ये रेट आ जाता है और जब ये रेट आएगा तो क्या सोचेगा फिर पता है, अरे इस रेट को इसमें कन्वर्ट कर लेंगे आप, उसके लिए टाइम लगता है, ये कन्वर्ट करने जा रहे हो ना उसमें टाइम लगता है, चलो दस सेकेंड ही सही, दस सेकेंड तो कम हो गया क्योंकि कैलकुलेशन भी करना पड़ेगा आपको, पंद्रह सेकेंड लग जाएगा, चलो बीस सेकेंड भी लग सकता है। आप ट्वेंटी सेकेंड एक्स्ट्रा क्यों लगा रहे हो? बोलोगे सर ट्वेंटी सेकेंड ही तो बात है, मिस्टेक भी तो नहीं होंगे। वो तब पता चलेगा ट्वेंटी सेकेंड में मिस्टेक होता है या नहीं होता है, वो जब आप पहुंचोगे कुछ ऐसा एक्सचेंज रेट मिलेंगे ना तब कन्वर्ट करते रहो। और उन सारे बच्चों से ये क्वेश्चन नहीं संभलते, ये आफ्टर ड्यू डेट वाले, ये कहते कोई बात नहीं, एक्सेप्शन इसको नहीं पढ़ना है हमें। मैं आपको बता दूं ये क्वेश्चन पढ़ के जाने वाले मुश्किल से 25% स्टूडेंट होते, 75% के दिमाग में पहले से होती है क्वेश्चन मेरे को सॉल्व नहीं करना है। देख रहे हो रेट की कितना लाइन लगी, इंस्टीट्यूट ने कितने बार मिस्टेक करा हुआ है इसमें, इवन इस बार भी ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, और इस क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट ने खुद मिस्टेक करा हुआ था, नहीं सॉल्व ही नहीं हुआ। देखो बिल्कुल बिल्कुल कह रहे फंस गए, तो स्वाभाविक सी बात है कि है ही ऐसे ही क्वेश्चन है। तो ये सब जब बाद में आते हैं तो प्रॉब्लम फेस करते हो, क्योंकि अभी से वो रा-, आसान रास्ते को निपटते हैं। मान लीजिए मैंने आपको पहला एग्जाम्पल सब्जी का क्यों दिया, इसीलिए दिया कि देखो हमें, मुझे पता है कि ये मेरे लिए ज़्यादा कंफर्टेबल है, लेकिन मैं फिर भी दूसरा रास्ता देख के रखता हूँ। आप देखना, आप अपने गली में चार रास्ता होता है, एक रास्ते में भंडारा हो रहा हो तो दूसरे रास्ते को यूज़ कर लेते क्योंकि वो गली बंद ही कर देते। जिस रास्ते में भंडारा हो रहा होगा ना, आप बोल नहीं सकते कि यहाँ कैसे कर रहे हो, समझे? आप ये नहीं कह सकते मैं किधर से जाऊँ, वो कहते किसी और रास्ते से चले जाओ। हो सकता है वो रास्ते घूम के आपको जाने में वहीं पे घर पे तक पहुंचने में हो सकता है पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा हो जाए, आपको खर्चा हो जाए, तब भी कुछ बोल नहीं सकते, बोल के देखना वहाँ क्या हो जाएगा, ठीक है। और आप भी सोचते हो चलो श्रद्धा की बात है, भक्ति की बात है, है ना, हाँ, लेकिन किसी की शादी उदी हो रहा हो तब तो सुना भी देते हो आप फिर, है ना जी। तो ये चीज़ है। तो आप मान लो अगर आपको रास्ता नहीं देखा तो क्या करोगे अब आप बैठे रहो, जब भंडारा खत्म होगा तब जाना फिर अपने घर पे। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ आप रास्ता देख के रखो। अब मुझे बताइए, ये जो पार्ट दिखाया था आप लोग टेंशन मत लो, मैं आपको बता दूं ये जो क्वेश्चन अभी दिखाया था ना, हमारे स्टूडेंट जो होते हैं ना नॉर्मली मोर देन 80% स्टूडेंट इस पार्ट को आराम से सॉल्व कर पाते हैं, कर लेते हैं, ठीक है।
और इसका रीजन है क्योंकि हम लोग डायग्राम के थ्रू जाते हैं। अगर डायग्राम नहीं बनाते तो मेरे से याद नहीं बनेगा। एक बार में मैं एग्जैक्टली आंसर तक पहुंच जाऊँ, शायद मेरे को भी गड़बड़ जाए, क्योंकि मेरे को आदत ही नहीं बिना डायग्राम जाने की। जो भी डायग्राम कह रहा हूँ ना, डायग्राम डालता हूँ, डायग्राम पे रेट डालूंगा, अरे इतना सारा रेट है, कहाँ मिस्टेक हो जाए पता ही नहीं चलेगा। समझ में आ गया बात? तो हम डायग्राम प्रॉपर बनाते हैं, डायग्राम में हमारे को लग जाते हैं पाँच मिनट, कोई बात नहीं, वही हमारा आंसर है। डायग्राम बनी उसके बाद दो मिनट में आंसर रेडी रहता है। डायग्राम नहीं बनी दस मिनट भी लगा लो, पता नहीं चलेगा कहाँ क्या हो रहा है। तो इसीलिए हमेशा कहता हूँ कि एक प्रॉपर वे में पढ़िए, आपको ये रेट ही अप्लाई करना है, मैं इस रेट के थ्रू नहीं जाऊंगा। समझ में आ गई बात? तो आप मुझे बताओ, डॉलर क्या कर रहे हो आप? बेच रहे हो ना, डॉलर बेच रहे हो। इस गए मार्केट में गया, अब इस मार्केट में डॉलर बेचे ही नहीं जा रहे। ये रेट मैंने खत्म कर लिया, एक रेट आपका खत्म हो गया, अब मैं इस रेट को डील करने की जरूरत नहीं, तो बहुत आसान था, हो गया खत्म। कैसे देखो आप, आप हो, आप डॉलर लेके जा रहे हो बैंक के पास, ठीक है, बैंक के पास अगर डॉलर लेके जा रहे हो तो आपने डॉलर दिया बैंक को, बैंक आपको क्या पे करेगा बताइए? रूपी। हमेशा कम पेमेंट करेगा रूपी आपको। बैंक हमेशा देता कम है, लेता ज्यादा है। आपको रूपी पे कर रहा है। देखो इसमें दो अमाउंट है रूपी का, 80 और 85। हमें सिलेक्शन करना है कि 80 का रेट अप्लाई होगा, 85 का रेट अप्लाई होगा। आप मुझे बताइए बैंक आप इसमें से क्या पेमेंट करना चाहेगा, क्योंकि पेमेंट कर रहे हैं रूपी आपको, तो जब बैंक रूपी पेमेंट करेगा तो बैंक हमेशा फायदा करता है, वो कम पेमेंट करता है, ज्यादा रिसीव करता है। एक लाइन से याद रखना, बैंक पेमेंट करता है कम, रिसीव करता है ज्यादा। बैंक खरीदता है सस्ता, बेचता है महंगा, तभी तो हो गया ना, बेचा मतलब रिसीव किया महंगा, ज्यादा रिसीव किया। क्योंकि जब भी जो सामान खरीदते बेचते हैं ना, क्वांटिटी अदर क्वांटिटी चीजों का होता है। एप्पल महंगा खरीदते हो ना तो जेब से रुपी जा रहा होता है ज्यादा, यही भूल जाते हैं हम। एप्पल खरीद रहे हैं, महंगा खरीद रहे हो, जेब से रुपी ज्यादा जा रही है। समझ में आ गई बात? ओके, तो हमें क्या ध्यान रखना है कि ये क्या देंगे, तो यहाँ पे रेट अप्लाई कौन से होगा, 80, यानी कि ये काम खत्म हो चुका है। इस रेट के थ्रू तो मैंने एक लाइन में बता दिया, मुझे इस रूट के थ्रू बताना है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अब इस रेट के थ्रू जाए तो कैसे होगा, देखो अब यहाँ पे ये सामने आपके जेब में है रूपी, आप सॉरी गलत बोला मैंने, आपके बस एक दो मिनट लगेंगे और कुछ नहीं है। आपके जेब में क्या बताइए, डॉलर, आप गए बैंक को डॉलर देने, तो बैंक आपको क्या देगा बताइए, रूपी। अब वहां देखो इस रेट के अंदर डॉलर खरीदी, सॉरी रूपी खरीद बेच रहा है, वो डॉलर खरीदी बेच नहीं रहा है, यानी पेमेंट के जो अमाउंट है ना, ज्यादा कम जो होता वो रूपी के होते, यहाँ तो ज्यादा कम रूपी की है ही नहीं, ज्यादा कम किसकी है बताओ, डॉलर की। तो कोई बात नहीं, इसी को आप डॉलर की ही ज्यादा कम में इंटरप्रेट कर लो। बैंक क्या कर रहा है बताइए, रिसीव कर रहा है, जो क्वांटिटी आपके जेब में है ना उसी की ज्यादा कम बढ़ा रहा है। वैसे होना चाहिए था इसका लो क्वांटिटी क्योंकि पेमेंट कर रहा है, लेकिन इसमें ज्यादा बड़ा छोटा दिया ही नहीं रुपी के लिए। देखो ध्यान से, आपको बैंक कहता है कम पेमेंट करूंगा, ये इसके पास कम अमाउंट यानी कि लो अमाउंट है ही नहीं रुपी का, रुपी का तो एक ही अमाउंट है, कितना बताओ, रुपी, इसके लिए तो ज्यादा कम है ही नहीं, आप डिसाइड ही नहीं कर पाओगे। इसका मतलब अब आपको क्या करना पड़ेगा बताओ, इसकी लो एंड हाई अमाउंट है ना, इसी से हम लोग डिसाइड करेंगे। अब आप मुझे बताइए, जो अमाउंट पहले छोटा सिलेक्शन कर रहे थे ना आप क्वांटिटी, अब आपको यहाँ पे बड़ा सिलेक्शन करना पड़ेगा। बताओ कैसे? क्योंकि बैंक रिसीव कर रहा है ये एक अमाउंट। बैंक हमेशा क्या चाहेगा बताइए? ज्यादा मैं रिसीव करूं, डॉलर मेरे को ज्यादा चाहिए, ये ज्यादा वाले अमाउंट होगी इनके लिए। समझ में आ गया? तो यहाँ पे जो रेट जाएगी ना वो ये रेट जाएगी। इसका मतलब रेट की अगर बेस करेंसी बदल दिया जाए तो जो बिड अप्लाई हो रही थी वो आपका क्या अप्लाई होगा बताइए? आस्क। अब यहाँ पे देखिए, जब कन्वर्जन करोगे तो कन्वर्जन में थोड़ा सा दिक्कत आएगा। क्या दिक्कत आएगा देखना, हमारे को डॉलर हजार आ रही थी, डॉलर हजार देना है, लेकिन हमने ये रेट अप्लाई किया। रेट कैसे देखो आप, rupee one equal to dollar कितना था बताइए, one point sorry zero point zero one three. अब मैं क्या करूंगा पता है, मेरे पास डॉलर की क्वांटिटी अवेलेबल है, तो मैं क्या करने जा रहा हूँ बताइए, dollar one equal to rupee, पहले करूंगा इसको रेसिप्रोकल one point zero one three है ना, और तब जाके फिर डॉलर का थाउजेंड रखेंगे और फिर जाके रूपी अमाउंट निकालेंगे। सिलेक्शन पकड़ में आई क्या? बस एक लाइन। हम इस रेट से भी सिलेक्शन कर सकते हैं, इस रेट से भी सिलेक्शन कर सकते हैं। अगर ये रेट गिवन है क्वेश्चन के अंदर तो आस्क रेट अप्लाई होगा, ये रेट गिवन है क्वेश्चन में तो बिड रेट अप्लाई होगा। इसका मतलब अगर बेस करेंसी बदल दिया जाए तो बिड की जगह क्या अप्लाई हो जाता है, आस्क। और आपको बता दूं इक्विवेलेंट अमाउंट में नहीं चेंज आने वाला है। समझ में आ गया बात? अगर ये रेट दोनों सेम हो तो हाँ, अगर दो रेट में दो अलग अलग मार्केट में अलग अलग रेट है तब तो फिर क्वांटिटी बदलेगा ही बदलेगा। फिर हम किसको सिलेक्शन करेंगे, जहां हमारे को अल्टीमेटली जेब में ज्यादा पैसे आना चाहिए। अब यहाँ चेक करते कितना आ रहा है, एक बार चेक करना। यहाँ आ रहा होगा आपका one thousand divided by point zero one three, यहाँ आ रहा है जेब में सेवेंटी सिक्स थाउजेंड समथिंग ना, seventy six thousand nine hundred twenty three. आप मुझे बताइए यहाँ पे जेब में आ रहा है seventy six thousand nine hundred twenty three और उसमें कितना आ रहा था बताइए, एटी थाउजेंड। इसमें रिसीव करते एटी थाउजेंड अगर बैंक वन को यूज करते तो, और इस बैंक को यूज करोगे तो जेब में आएगा seventy six thousand nine hundred twenty three. कौन बढ़िया है आपके लिए बताओ? अगर मान लीजिए आपके पास चॉइस था, एक है आपके पास वो मेरे वाले सब्जी मार्केट और एक है गांव घर के सब्जी बगल वाले मार्केट, तो मैं कौन किसको यूज करता? इसको यूज करता ना, क्योंकि इसमें हमारे को अमाउंट ज्यादा आ रही है। बट कभी कभी मजबूरी होगा तो इससे भी कर सकते हैं। इसका मतलब क्या हो गया, बिड और आस्क जब सिलेक्शन करनी है ना तो रेट का बहुत बड़ा रोल है कि रेट किसको कोट करके दे रहा है, डॉलर को कोट किया है या रूपी को कोट किया है। और यहीं पे जाके हम लोग कंफ्यूजन करते हैं, बार बार सोचते हैं कि बिड रेट अप्लाई होगा, नहीं होगा। बिड रेट तब अप्लाई होगा जब डॉलर का रेट हो। अगर उल्टा रेट होगा ना तो उल्टा सोचना पड़ेगा, फिर आपको ये सोचना पड़ेगा कि ये बैंक ज्यादा लेना चाहेगा तो बैंक के लिए डॉलर क्वांटिटी ज्यादा है तो ज्यादा ये वाले रेट उठाएगा उस केस में। ठीक है, एक बार आप रीड करने की कोशिश कीजिएगा, ये बहुत ज़्यादा अच्छे खासे नंबर ऑफ पेज में डिटेल यहाँ पर डिस्कशन है। अगर आपको लगेगा कि ये रीड नहीं करने में दिक्कत हो रही तो आप सीधा एग्जाम्पल सॉल्व कर लेना। यहाँ पे चार एग्जाम्पल दे रखा है, एग्जाम्पल वन, एग्जाम्पल टू, ठीक है, एग्जाम्पल थ्री और एग्जाम्पल फोर। चार एग्जाम्पल को मैं क्या बोलूँगा आपको कि आप लोग ट्राई करके देखो आज, बस नजर डालना, जब सॉल्व कर रहे होंगे ना तो पहले यहाँ पे एक कुछ चीज डाल लेना, जैसे ये ना इसको कवर कर देना, एक ब्लैंक पेज यहाँ पे रख लेना ताकि माइंड सेट ना हो जाए क्या लिखा हुआ है, ठीक है। और चार को दिल से समझने की कोशिश करना। अगर ये चार एग्जाम्पल में एक भी मिस्टेक एक बार भी नहीं किया ना आपने, तो किसी का दम नहीं कि आपके रेट करेक्शन सॉरी सिलेक्शन में क्या हो गया, मिस्टेक हो जाए। लेकिन याद रखना, एक बार अगर आपने रेट सिलेक्शन करेक्ट कर लिए तो बस अब आपको जो प्रॉब्लम रह जाता है सिर्फ हेजिंग की, क्योंकि सबसे बड़ी मुसीबत बच्चों के साथ यही है, मिस्टेक्स यहाँ बहुत ज़्यादा करता है। लगता लग क्या रहा होता है अंदर से पता है कि हम सही कर रहे हैं, लेकिन वो कहाँ मिस्टेक कर जाता है पता है नहीं। और एक सिलेक्शन अगर मिस्टेक हो गई ना तो आप इमेजिन करो जीरो लड्डू, क्योंकि सिलेक्शन मिस्टेक, चेन में सारे कैलकुलेशन मिस्टेक, सारे काम कर लो आप, लास्ट में मार्क्स क्या मिलने वाला है, जीरो। यानी कि इतना रिस्की पॉइंट है ये। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास परसों, क्योंकि कल तो वैसे ही नहीं कर सकते, तो कल छुट्टी रखते हैं, परसों पढ़ेंगे हम लोग। फिर परसों से आप लोग का क्लास रेगुलर हो जाएंगे, फिर उसमें हम कुछ नहीं करेंगे, ठीक है।